अध्याए एक सर्वोच भगवान सभी के समान है इस अध्याए में महाराज परीक्षित के एक प्रश्न के उत्तर में शुकदेव गोस्वामी ने अपने निश्कर्ष दिये हैं कि कैसे भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व, हालां की परमात्मा, मित्र और सभी के रख्षक, न इन गुनों से संक्रमित होने के कारण शत्रुता और मित्रता, मोह और वैरागय जैसे द्वैत उत्पन होते हैं, हालां की भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के लिए ऐसे कोई द्वैत नहीं है, अनंत काल भी प्रभू की गतिविधियों को नियंत्रित नहीं कर सकता, अनं सर्वोच भगवान द्वारा मारे गए सभी राक्षस तुरंत मोफ्ट परीक्षित महाराज द्वारा उठाया गया दूसरा प्रश्निया है कि शिशुपाल, हालां की बच्पन से ही कृष्ण के प्रती शत्रु थे और हमेशा कृष्ण की निंडा करते थे, उन्होंने एकता अपने पुणय कर्मों के कारण, जय और विजय भगवान के शत्रु बनने के लिए सेह्मत हो गए और उसमान सिकता में मारे जाने पर उन्होंने एकता में मोक्ष प्राप्त किया। इस प्रकार यदि कोई इर्श्या में भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के बारे में मेरे प्रिय ब्राह्मन, भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व, विश्णू, सभी के शुप्चिन तक होने के कारण, सभी के समान और अत्यंत प्रिय हैं। फिर, वह इंद्र के लिए एक आम आदमी की तरह पक्षपाती कैसे हो गया और इस तरह इंद्र के दुश्मनों को मार डाला। सभी के समान व्यक्ति किसी के प्रती पक्षपाती और दूसरों के प्रती शत्रुता पून कैसे हो सकता है। पार्ट दो, भगवान विश्मु स्वयम, भगवान के सरवोच व्यक्तित्वर, सभी सुखों के भंडार हैं। अतर देवताओं का पक्ष लेने से उन्हें क्या लाब होगा, वह इस तरह से कौन सा हित पूरा करेगा। चुन की भगवान दिव्य हैं, उन्हें पार्ट तीन, है बहुत भागेशाली और विद्वान ब्राहमन, चाहे नारायन पक्षपाती हों या निश्पक्ष, यह बहुत संदेह का विशय बन गया है। प्रिपया मेरे संदेह को सकारात्मक प्रमान के साथ दूर करें की नारायन हमेशा तटस्ट और सभी के बराबर हैं। पार्ट चार माइनस पांच महान रिशी शुगदेव गोस्वामी ने कहा, मेरे प्रिया राजा, आपने मेरे सामने एक उत्कृष्ट प्रश्न रखा है। पार्ट चार भगवान हरी की गतिविदियों से संबंधित विशेयों का वर्नन करना शुरू करता हूं। पार्ट चैप भगवान विश्नु हमेशा भौतिक गुनों से परे होते हैं और इसलिए उन्हें निर्गुन या गुनों के बिना कहा जाता है। क्योंकि वह जन्मा है, उसके पास आसकती और घ्रिना के अधीन होने के लिए भौतिक शरीर नहीं है। यदिपी भगवान हमेशा भौतिक अस्तित्व से उपर होते हैं, अपनी आध्यात्मिक शक्ती के माध्यम से वे एक सामान्य मनुष्य की तरह प्रकट हुए और उन्होंने कर्तब्यों और दाइत्वों को स्वीकार करते हुए, जाहिर तोर पर एक बधा आत्मा की तरह काम क पार्ट साथ, मेरे प्रियराजा परीक्षित, भौतिक गुन, सत्व गुन, रजो गुन और तमो गुन सभी भौतिक संसार के हैं और भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व को स्पर्ष भी नहीं करते हैं, ये तीनों गुन एक साथ घटने बढ़ने से कार्य नहीं कर सकते, पा राक्षस फलते फूलते हैं, सत्व गुन, रजो गुन और तमो गुन की प्रतिक्रियाओं को बढ़ावा देते हुए, भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व हर किसी के दिल में मौजूद हैं, पार्ट नौ, भगवान का सर्वव्यापी व्यक्तित्व प्रतेग जीवित प्र एक विचारशीर व्यक्ति यह समझ सकता है कि उसके कारियों को देखकर सर्वोच भगवान द्वारा किसी व्यक्ति पर कितनी कृपा की जाती है, पार्ट दस जब भगवान विभिन प्रकार के शरीर बनाते हैं, प्रतेग जीव को उसके चरित्र और फलदाई कारियों के अन जो गुन और विनाश के लिए तमो गुन का उप्योग करते हैं, पार्ट 11 है महान राजा, भौतिक और आध्यात्मिक उर्जाओं के नियंत्रक भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व, जो निश्चित रूप से पूरे ब्रमान के निर्माता है, भौतिक उर्जा और जीव को स सर्वोच भगवान नियंत्रक हैं, वे देवताओं का पक्ष लेते हैं, जो अधिकतर सत्व गुन में स्थित होते हैं, तब तमो गुन से प्रभावित दैतियों का नाश होता है, सर्वोच भगवान अलग अलग तरीकों से कार्य करने के लिए समयकारक को प्रेरित करते हैं, लेकिन बे कभी पक्षपाती नहीं होते हैं बलकि उनकी गतिविधियां गौरफशाली हैं और इसलिए उन्हें उरुष्रवा कहा जाता है पार्ट 13 पूर्ग में हे राजा, जब महाराज युदिश्टिर राजसुए यग्य कर रहे थे महान रिशी नारद ने उनकी पूछ ताज का जवाब देते हुए एतिहासिक तत्यों का पार्ट किया जिसमें दिखाया गया था कि कैसे राक्षसों का वद करते हुए भी भगवान हमेशा निश्पक्ष होते हैं इस संबंध में उन्होंने एक ज्वलन तो दारन दिया पार्ट 14-15 हे राजा राजस्य यग्य में महाराज पांडू के पुत्र महाराज युदिश्टिर ने व्यक्तिगत रूप से शिशुपाल को सर्वोच भगवान कृष्ण के शरीर में विलीन होते देखा था इसलिए आश्चर्य से चकित होकर उन्होंने महान रिशी नारत से इसका कारण पूछा जो वहाँ बैठे थे जब उन्होंने पूछ ताज की तो उपस्तित सभी रिशियों ने भी उन्हें अपना प्रशन पूछते हुए सुना पाठ सोलह महाराज युदिष्ठिर ने पूछा यह बहुत ही अदभुत है कि राक्षस शिशुपाल अत्यंत इर्शालू होते हुए भी भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के शरीर में विलीन हो गए यह सायुज्य मुप्ति महान पालौकिक लोगों के लिए भी प्राप्ट करना असंभव है फिर यहोवा के शत्रू ने उसे कैसे प्राप्ट किया पाठ सत्रह है महान संथ हम सभी प्रभू की इस दया का कारण जानने के लिए उत्सुख हैं मैंने सुना है कि पहले वेन नाम के एक राजा ने परम पुरुशोत्तम भगवान की निंदा की थी और परिनामस्वरूप सभी ब्राहमनों ने उन्हें नरक में जाने के लिए बाद्ध किया था शिशुपाल को भी नरक में भेज देना चाहिए था फिर वह भगवान के अस्तित्व में कैसे विलीन हो गया पार्ट अथारा बच्पन से ही जब वह चीक से बोल भी नहीं सकता था दमगोश का सबसे पापी कुत्र शिशुपाल भगवान की निंदा करने लगा और वहम रित्यू तक श्री कृष्ण से इर्शा करता रहा इसी तरह उनके भाई दंत्वक्र ने वही आदते जारी रखी पार्ट उन्नीस यदिपी इन दो पुरुशों शिशुपाल और दंत्वक्र ने बार-बार भगवान भगवान विश्णू कृष्ण सर्वोच ब्राहमन की निंदा की वेकाफी स्वस्थ है वास्तव में उनकी जीब पर सफेद कोर का हमला नहीं हुआ था और नहीं वे नार्किय जीवन के सबसे अंधेरेक शेत्र में प्रवेश कर पाए थे हम निश्चित रूप से इससे सबसे ज्यादा हैरान है पार बीस कई श्रेश व्यक्तियों की उपस्थिती में शिशुपाल और दंतवक्र के लिए क्रिश्ण के शरीर में बहुत आसानी से प्रवेश करना कैसे संभव था जिनके स्वभाव को प्राप्ट करना कठिन है पार 21 निहसंदेह यह मामला बहुत ही अद्भुत है वास्तव में मेरी बुद्धी ब्रष्ट हो गई है जैसे मौमबत्ती की लो तेज हवा से विक्षुप्ध हो जाती है हे नारद मुनी तुम सब कुछ जानते हो क्रिपया मुझे इस अद्भुत घटना का कारण बताएं पार 22 श्री शुपदेव गोस्वामी ने कहा महाराज युदिष्टिर के अनुरोध को सुनकर सबसे शक्तिशाली आध्यात्मिक गुरू नारद मुनी जो सब कुछ जानते थे बहुत प्रसंद हुए इस प्रकार उन्होंने यग्य में भाग लेने वाले सभी लोगों की उपस्तिती में उत्तर दिया पार 23 महान रिशी श्री नारद जी ने कहा हे राजा निंडा और स्तुती तारना और सम्मान अग्यान के कारण अनुभव किये जाते हैं बद्ध जीब का शरीर बाहरी उर्जा के माध्यम से भौतिक दुनिया में कष्ट के लिए भगवान द्वारा योजना बनाई गई है पार 24 मेरे प्रिय राजा बद्ध आत्मा जीबन की शारीरिक अबधारना में होने के कारण अपने शरीर को अपना मानता है और शरीर के संबंद में सब कुछ अपना मानता है क्योंकि उसके पास जीबन की यह गलत धारना है वो प्रशंसा और तारना जैसे द्वैत के अधीन है पार 25 जीबन की शारीरिक अबधारना के कारण बधात्मा सोचती है कि जब शरीर का नाश होता है तो जीब का विनाश होता है भगवान विश्नु भगवान के सर्वोच व्यक्तित्वत सर्वोच नियंत्रक्त सभी जीबन के परमात्मा है क्योंकि उनके पास कोई भौतिक शरीर नहीं है इसलिए उनके पास मैं और मेरा की कोई जूटी धारणा नहीं है इसलिए यह सोचना गलत है कि निंदा करने या प्रार्थना करने पर उन्हें सुख्या पीड़ा का अनुभव होता है यह उसके लिए असंभव है इस प्रकार उसका ना कोई शत्रू है और नहीं कोई मित्र, जब वे राक्षसों को तारना देते हैं तो यह उनके भले के लिए होता है, और जब वे भक्तों की प्रार्थनाओं को स्वीकार करते हैं तो यह उनके भले के लिए होता है, वहना तो प्रार्थनाओं से और नहीं निंदा से प्रभावित होता है। पार्च 26 इसलिए शत्रुता से या भक्ती से भई से सनेह से या वासना से इन सभी या इन में से किसी एक द्वारा यदि कोई बध आत्मा किसी ना किसी तरह से अपना मन भगवान पर केंड़ित करता है तो परिनाम वही होता है क्योंकि अपनी आनन्दम स्थिती के कारण कभी भी शत्रुता या मित्रता से प्रभावित नहीं होते हैं। पार्च 27 नारद मुनी ने आगे कहा भक्ती सेवा के द्वारा कोई भी भगवान के सरवोच व्यक्तित्व के विचार में इतना गहन अव्शोशन प्राप्त नहीं कर सकता जितना की कोई उनके प्रती शत्रुता के माध्यम से कर सकता है। ऐसा मेरा मत है। ग्रंत 28-29 एक मधुमक्खी द्वारा दीवार के एक छेद में बंद एक घास का कीरा हमेशा डर और दुश्मनी में मधुमक्खी के बारे में सोचता है और बाद में ऐसी याद के कारण इसी तरह अगर बध आत्माएं किसी ना किसी तरह क्रिश्न के बारे में सोचती हैं जो सच्छिदानन विग्रा हैं तो वे अपने पापों से मुक्त हो जाएंगे। चाहे उन्हें अपना पूज्य भगवान समझे या शत्रु उनके बारे में लगातार सोचने से वे अपने भगती सेवा के कारण हो सकता है। अब मैं समझाता हूँ कि कैसे कोई केवल क्रिश्न पर अपना ध्यान केंद्रित करके उनकी क्रिपा प्राप्त करता है। वर्नित पांच अलग अलग प्रक्रियाओं में से एक के द्वारा कोई घर लोट सकता है वापस भगवान के पास। राजा वेन जैसे नास्तिक हालां कि इन पांच तरीकों में से किसी में भी क्रिश्न के रूप के बारे में सोचने में असमर्थ होने के कारण मोक्ष के सहयोगी थे लेकिन ब्राहमनों द्वारा शापित होने के कारण वे वैकुंट से इस भौतिक दुनिया में गिर गए। इसलिए एक क्रिपया बताएं की कैसे भगवान के व्यक्तित्व के सहयोगीयों को सामान्य व्यक्तियों की तरह भौतिक शरीर में उतरने का श्राप मिला था। देखा तो इन दोनों द्वारपालों ने उन्हें सामान्य बच्चे समझकर प्रवेश करने से मना कर दिया। पार्थ 38 इस प्रकार द्वारपालों द्वारा रोके गए जय और विजय, सानंदन और अन्यमहान रिशियों ने बहुत प्रोधित होकर उन्हें शाब दिया। तुम दो मूर्ख द्वारपाल, उन्होंने कहा, काम और अग्यान के भौतिक गुनों से उत्तेजित होकर आप मधूद वीप के चरंग कमलों की शरंड में रहने के लिए आयोग्या हैं, जो इस तरह के गुनों से मुक्त हैं। आपके लिए बहतर होगा कि आप तुरंद भौतिक दुनिया में जाएं और सबसे पापी असुरों के परिवार में अपना जन्म लें। अपने कर शिप छोटा था। दैत्य और दानव राक्षिसी प्रजाती उनका बहुत सम्मान करते थे। पार्ट तैंतालीस भगवान सभी जीवों के परमात्मा, शांत, शांतिपूर्ण और सभी के समान हैं। चून की महान भक्त प्रहलाद भगवान की शक्ती से सुरक्षित थे। हिरन्यक शिपू विभिन तरीकों से ऐसा करने के प्रयास के बावजूद उसे मारने में असमर्थ था। पार्ट चौवालीस तत पश्चात वही जय और विजय जो भगवान विश्नु के दो द्वार पाल थे, ने रावन और कुम्बकर्ण के रूप में जन्व लिया, जो केशीनी के गर्व में वीरवासे उत्पन हुए थे। वे ब्रमान के सभी लोगों के लिए अत्यंत सुनना आपके लिए बहतर होगा। पार्ट चियालीस अपने तीसरे जन्व में वही जय और विजय क्षत्रिय परिवार में आपके चचेरे भाई आपकी चाची के पुत्र के रूप में प्रकट हुए। क्योंकि भगवान कृष्ण ने उन्हें अपनी डिस्क से मारा है, उ भगवान की शरन में वापस आ गए, घर लोट कर वापस भगवान के पास। पार्ट अर्टालीस महाराज युदिष्टिर ने पूछा, हें मेरे भगवान, नारद मुनी, हिरन्यक शिपू और उनके प्यारे पुत्र प्रहलाद महाराज के बीच इतनी दुश्मनी क्यों थी प्रहलाद महाराज भगवान क्रिश्न के इतने महान भक्त कैसे बने, कृपया मुझे यह समझाएं, अध्याए दो हिरन्यक शिपू, राक्षसों के राजा जैसा की इस अध्याए में वर्नित है, हिरन्याश के विनाश के बाद, हिरन्यक शिप के पुत्र और उनके भाई हि हिरन्यक शिपू ने सामान्य रूप से लोगों की धार में गतिविधियों को कम करने की कोशिश करके बहुत ही पापपूर्ण प्रतिक्रिया व्यक्त की, हालां कि उन्होंने अपने भतीजों को उनकी पीडा को कम करने के लिए एक इतिहास के बारे में निर्देश दिया, ज उन्होंने सभी राक्षिसों और राक्षिसों को उत्तेजित करना शुरू कर दिया और शांतिपूर्ण संतों और प्रित्वी के अन्य निवासियों के कर्मकांडों को बाधित करना शुरू कर दिया, यग्या, यग्या के प्रदर्शन के अभाव में देवता प्रित्वी प मरना गौरफ शाली है अपनी विबिन फलदाई गतिविद्यों के अनुसार जीविस भौतिक दुनिया में एक साथ आते हैं और फिर से प्रकृति के नियमों से अलग हो जाते हैं हालां कि हमें हमेशा यह जानना चाहिए कि आत्मा जो शरीर से अलग है शाश्वत, अपरिवर्तनिय, शुधत, सर्वव्यापी और हर चीज से अवगत है भौतिक उर्जा से बंधे होने पर आत्मा अलग-अलग संगती के अनुसार जीवन की उच्छे या निम्न प्रजातियों में जन्म लेती है और इस तरह विभिन प्रकार के शरीर प्राप्त करती है जिसमें पीडित या आनन्द लेना होता है भौतिक अस्तित्व की स्थितियों से किसी का दुहक सुख और संकर्ट का कारण है कोई अन्य कारण नहीं है और कर्म के सथी कारियों को देख कर दुखी नहीं होना चाहिए हिरन्यक शिपू ने तब एक राजा सुयग्य के बारे में एक एतिहासि घटना बताई जो उस नारा नामक देश में रहता था जब राजा मारा गया तो उसकी राणियों ने दुहक से अभिबूत होकर निर्देश प्राप्त किये जिसे हिरन्यक शिपू ने अपने भतीजों को उध्रित किया हिरन्यक शिपू ने अपनी पत्नी के लिए विलाप करते हुए एक शिकारी के तीर से छेदे गए कुली पक्षी के बारे में बताया जिसे भी उसी शिकारी ने गोली मार दी थी हिरन्यक शिपू ने इन कहानियों को सुना कर अपने भतीजों और अन्य रिष्टेदारों को शांत किया और उन्हें विलाप से मुप्त किया इस प्रकार हिरन्यक्षिपू की माँ और भाभी दिती और रूनभानू को शांत किया गया उन्होंने अपने मन को आध्यात्मिक समझ में लगा दिया पार एक श्री नारद मुनी ने कहा मेरे प्रिया राजा युधिष्ठिर जब भगवान विश्णू वराह के रूप में वराह ने हिरन्याश को मार डाला हिरन्यकर शिपका भाई हिरन्यक्षिपू अत्यंत क्रोधित हुआ और विलाप करने लगा पार दो क्रोध से भरकर और अपने होटों को कारते हुए हिरन्यक्षिपू ने क्रोध से जल्ती आँखों से आकाश की ओर देखा जिससे सारा आकाश दुआधार हो गया इस प्रकार उन्होंने बोलना शुरू किया पार तीन अपने भयानक दांत भयनकर नजर और वहें दिखाते हुए देखने में भयानक उसने अपना हतियार एक त्रिशूल उठाया और इस तरह अपने सहयोगियों 81 राक्षिसों से बात करना शुरू कर दिया पार चार माइनस पांच हे दानव और दैत्यप हे द्विमिर्धा, प्रयक्ष, सामभर और शताबाहू, हे हाईग्रीब, नमुची, पाका और इल्वाला, हे विप्रिचित, पुलोमन, शकुन और अन्यराक्षिस, आप सभी कृपया मेरी बाद ध्यान से सुने और फिर बिना देर किये मेरे वचनों के अनुसार कार्य करें पाठ 6, मेरे तुच्छ शत्रु देवताओं ने मिलकर मेरे परमप्रिय और आग्याकारी शुबचिन तक मेरे भाई हिरन्यकक्ष को मार डाला यदिपी सर्वोचव भगवान, विष्णू, हम दोनों के लिए हमेशा समान हैं, अर्थात, देवता और राक्षिस, इस बार देवताओं द्वारा भक्ति पूर्वग पूजा की जा रही है, उन्होंने उनका पक्ष लिया है और हिरन्याश को मारने में उनकी मदद की है यदिपी बे सर्वोचव भ्यक्ति हैं, अब माया से प्रभावित होकर, उन्होंने अपने भक्तों, देवताओं को प्रसंद करने के लिए एक वराह का रूप धारन किया है, जैसे एक वेचैन बच्चा किसी की ओर जुकता है इसलिए मैं अपने त्रिशूर द्वारा भगवान विश्नु के सिर को उनकी सून्ट से अलग कर दूँगा, और उनके शरीर से प्रचुर रक्त से मैं अपने भाई हिरन्यकिश को प्रसंद करूँगा, जो रक्त चूसने के बहुत शौकीन थे इस प्रकार मैं भी शांत हो जाऊंगा पार्थ 9, जब किसी पेड़ की जड़कर जाती है और पेड़ नीचे गिर जाता है तो उसकी शाखाएं और टहनिया अपने आप सूप जाती है इसी तरह, जब मैंने इस राजने एक विश्नु को मार दिया है, तो देवता, जिनके लिए भगवान विश्नु जीवन और आत्मा है, अपने जीवन का स्रोत खो देंगे और मर जाएंगे पार्ट दस, जब कि मैं भगवान विश्नु को मारने के व्यवसाय में लगा हुआ हूँ, नीचे पृत्वी ग्रह पर जाता हूँ, जो ब्राह्मन वादी संस्कृती और एक शत्रिय सरकार के कारण फलफूर रहा है ये लोग तपस्या, बलिदान, वैदिक अध्यन, नियामक व्रत और दान में सनलगन होते हैं इस प्रकार लगे हुए सभी लोगों को नश्ट कर दें पार्ट ग्यारा, ब्राह्मन वादी संस्कृती का मूर सिध्धान्द भगवान विश्नु को संतुष्ट करना है, जो बली और कर्मकान समारोहों के अवतार हैं भगवान विश्णू सभी धार्मिक सिध्धान्तों के अव्तार हैं और वे सभी देवताओं, महान पिताओं और सामान्य रूप से लोगों के आश्रे हैं जब ब्राहमन मारे जाएंगे, तो प्षत्रियों को यग्य करने के लिए प्रोथसाहित करने वाला कोई नहीं होगा, और इस प्रकार यग्य से प्रसंद न होने पर देवताओं की स्वतहम रित्यू हो जाएगी पार्ट बारा, जहां कहीं भी गायों और ब्राहमनों के लिए अच्छी सुरक्षा हो और जहां भी वर्नाश्रम सिध्धान्तों के अनुसार वेदों का अध्यन किया जाता है, वहां तुरंद जाएं उन स्थानों में आग लगा दो और वहां के व्रिक्षों को जवसे काट दो, जो जीवन का स्रोत है पार्ट तेरह इस प्रकार राक्षसों ने विनाशकारी गतिविद्यों के शौकीन होने के कारण हिरन्यक्षिपू के निर्देशों को बड़े सम्मान के साथ अपने सिर पर ले लिया और उन्हें प्रनाम किया उनके निर्देशों के अनुसार वे सभी जीवित प्राणियों के खिलाफ निर्देशित इर्शापूर्म गतिविद्यों में लगे हुए थे पाठ 14 राक्षसों ने शहरों, गावों, चरागाहों, गोशालाओं, उध्यानों, क्रिशीक शेत्रों और प्राकृतिक जंगलों में आग लगा दी उन्होंने संतों के आश्मों, मूलेवान धातों का उत्पादन करने वाली महत्वपूर्म खदानों, क्रिशी बिदों के आवासिये क्वाटरों, पहारी गावों और गौरकशिकों के गावों, चरवाहों को जला दिया उन्होंने सरकारी राजधानियों को भी जला दिया पार्ट पंद्रह कुछ राक्षसों ने खुदाई के उपकरन ले लिये और पुलों सुरक्षात्मग दिवारों और शहरों के द्वार को पुलों को तोर दिया कुछ ने कुलहारी ली और उन महत्वपूर्ण पेड़ों को काटना शुरू कर दिया जिनसे आम्प कतहल और भोजन के अन्यस्रोत पैदा होते थे कुछ राक्षसों ने फायर ब्रांड ले लिया और नाग्रिकों के आवासिये क्वाटरों में आग लगा दी पाट सोलह इस प्रकार हिरन्यक्षिपू के अन्याईयों द्वारा की गई अप्राकृतिक घटनाओं से बार बार परेशान होकर सभी लोगों को वैदिक संस्कृती की गतिविदियों को रोकना पड़ा यग्यका फल न पाकर देवता भी व्याकुल हो थे उन्होंने अपने निवास स्थान को स्वर्गिय ग्रहों में छोड़ दिया और राक्षसो द्वारा देखे नहीं गए आप अदाओं को देखने के लिए प्रित्वी ग्रह पर भटकना शुरू कर दिया पार्ट 17, हिरनियक शिपू ने अपने भाई की मृत्यू के लिए अनुष्ठान करने के बाद अत्यांथ दुखी होकर अपने भतीजों को शांत करने का प्रयास किया पार्ट 18-19, हे राजा, हिरनियक शिपू अत्यंत क्रोधित था, लेकिन चूंकी वह एक महान राजनीति ग्य था, वो जानता था कि समय और परिस्तिती के अनुसार कैसे कार्य करना है नीचे शब्दों से उन्होंने अपने भतीजों को शांत करना शुरू कर दिया, जिनके नाम शकुनी, सामभर, रिती, भूतसंतापन, विक कलानाब, महानब, हरिशमारू और उतकच थे उन्होंने उनकी मा, उनकी भावी, रूनभानू और साथ ही अपनी मा दिती को भी सांत्वना दी उसने उन सभी से इस प्रकार बात की पार्ट 20, हिरनिक शिकू ने कहा, मेरी प्यारी मा, भावी और भती जों, आपको महान नायक की मृत्यू के लिए शोक नहीं करना चाहिए, क्योंकि शत्रू के सामने नायक की मृत्यू गौरफशाली और वांचनिय है पार्ट 21, मेरी प्यारी मा, एक रेस्त्राई या जगह में थंडा पानी पीने के लिए कई यात्रियों को एक साथ लाया जाता है और पानी पीने के बाद वे अपने अपने गंतव्य के लिए जारी रहते हैं इसी तरह जीव एक परिवार में एक साथ जूर जाते हैं और बाद में अपने स्वयम के कारियों के परिनामस्वरूप वे अपने गंतव्य के लिए अलग हो जाते हैं पार्ट बाइस आत्मा जीव की कोई मृत्यू नहीं है क्योंकि वह शाश्वत और अटूट है भौतिक सिंदूशन से मुप्थ होकर वह भौतिक या आध्यात्मिक दुनिया में कहीं भी जा सकता है वह पूरी तरह से जागरूख है और भौतिक शरीर से पूरी तरह से अलग है लेकिन अपनी थोड़ी सी स्वतंत्रता के दुरूपयोख से गुमरा होने के कारण वह भौतिक उरजा द्वारा बनाए गए सूक्षम और स्थूर शरीर को स्वीकार करने के लिए बाध्य है और इस तरह तथाकतित भौतिक सुक और संकट के अधीन हो जाता है डौट इसलिए किसी को भी आत्मा के शरीर से चले जाने पर शोप नहीं करना चाहिए पार्ट तेईस पानी की गती के कारण नदी के किनारे के पेड़ पानी पर प्रतिबिम्बित होने पर हिलने लगते हैं इ जीव शूप्षम और स्थूर शरीर के सभी विभिन चरनों से मुप्ध होते हुए भी सोचता है कि वह एक से बदल गया है दूसरे के लिए शर्थ ग्रंथ 25-26 अपनी हत्प्रव अवस्था में जीव शरीर और मन को आत्मा मान कर कुछ लोगों को अपना परिजन और दूसरों को बाहरी मानता है इसी व्रांती के कारण उसे कष्ट होता है वास्तव में इस तरह के मंगरंद भौतिक विचारों का संचे भौतिक संसार में द दाक्त मूर्खता और चिंता ऐसे भौतिक विचारों के कारण है इस प्रकार हम कभी-कभी उचित समझ में आ जाते हैं और कभी-कभी जीवन की गलत धारना में पर जाते हैं पार्ट 27 इस संबंध में एक पुराने इतिहास से एक उदारन दिया जाता है इसमें यमराज और एक मृत व्यक्ति के दोस्तों के बीच एक प्रवचन शामिल है कृपया इसे ध्यान से सुनें पार्ट 28 इस उसनारा नामक राज्य में स्विध्य नामक एक प्रसिद राजा था जब राजा अपने शत्रूओ द्वारा युद्ध में मारा गया तो उसके परिजन शव के चा उनका दिल दुश्मन के बानों से चिट गया था जब वो मरा तो उसने अपना कोशल दिखाना चाहा था और इस तरह उसने अपने होटों को काट लिया था और उसके दांत उसी स्थिती में बने रहे उनका सुन्दर कमल जैसा चेहरा अपकाला हो गया था और युद्ध के मै मैदान से धूर से ढखा हुआ था उसकी तलवार और अन्य हथियारों से उसकी बाहें काट कर तोड़ दी गई जब उनरा के राजा की रानियों ने अपने पती को उस स्थिती में लेटा हुआ देखा तो वे रोने लगी है प्रभू अब जब आप मारे गए हैं तो हम भी मा पती के चरंग कमलों पर गिर गए उनके बाल अस्थ बियस्थ हो गए उनके आभूशन जड़ गए और एक तरह से दूसरों के दिलों में सहानुबूती पैदा हो गई रानिया अपने पती की मृत्यू पर विलाप करने लगी पार्ट तैंतीस हे प्रभू अब आप हमारी द दोस्त है तुम्हारे बिना हमारा वजूद कैसे होगा हे वीर आप जहां भी जा रहे हैं क्रिपया हमें बहां निर्देशित करें ताकि हम आपके नक्षे कदम पर चल सकें और आपकी सेवा में फिर से सनलगन हो सकें चलिए आपके साथ चलते हैं पार्ट पैंटीस शरीर को बिलाब कर रही थी तब यम्राज के निवास से भी उनकी जोरदार चीखें सुनाई दी एक लड़के का शव मानकर यम्राज व्यक्तिगत रूप से शव के रिष्टेदारों के पास गए और उन्हें इस प्रकार सलाह दी पार्ट सेंटीस श्री यम्राज ने कहा काश यह कि इन व्यक्तियों जो मुझसे बड़े हैं को पूरा अनुभव है कि सैकरों और हजारों जीवों ने जन्म लिया और मर गए इस प्रकार उन्हें समझना चाहिए कि वे भी मरने के लिए उप्यूक्त हैं फिर भी वे ब्रमित हैं बदा आत्मा अग्यात स्थान से आती है और बुजूर्ग महिलाओं में जीवन की भावना हमसे अधिक नहीं है वास्तव में हम सबसे भागेशाली हैं क्योंकि यदिपी हम बच्चे हैं और बहुतिक जीवन में संधर्ष करने के लिए छोड़ दिया गया है पिता और माता द्वारा असुरक्षित और यदिपी हम नहीं गए हैं इस प्रकार हमारा द्रिल विश्वास है कि माता के गर्ग में भी हमें सुरक्षा प्रदान करने वाले पूर्ण पुरुशोत्तम भगवान हर जगह हमारी रक्षा करेंगे पार्ट उन्तालीस लड़के ने स्त्रियों को संबोधित किया है दुर्बल स्त्रियो केवल भगवान के परम व्यक्तित्व की इच्छा से जो कभी कम नहीं होता है पूरी दुनिया को बनाया बनाय रखा और फिर से नश्ट कर दिया जाता है यह वैदिक ज्यान का निरनाय है यह भौतिक रचना जिसमें गतिमान और गतिहीन है बिलकुल उनके खेल के समान है सर दूसरों द्वारा नहीं देखा जाता है इस प्रकार जो व्यक्ति इसे खो देता है वह उसे वापस प्राप्त कर लेता है दूसरी ओर यदी भगवान सुरक्षा नहीं देते हैं तो घर में बहुत सुरक्षट रूप से खा गया धन भी नश्ट हो जाता है यदि पास कोई रक्षक नहीं है और वो जंगल में हैं, तो वो जीवित रहता है, जब कि घर पर रिष्टेदारों और अन्य लोगों द्वारा अच्छी तरह से संरक्षित व्यक्ति कभी-कभी मर जाता है, कोई भी उसकी रक्षा करने में सक्षम नहीं होता है। पार्ट 41 प्रतेग बध आत्मा को उसके कार्य के अनुसार एक अलग प्रकार का शरीर प्राप्थ होता है, और जब सगाई समाप्थ हो जाती है तो शरीर समाप्थ हो जाता है। यदिपी आत्मा जीवन के विभिन रूपों में सूक्षम और स्थूल बहुतिक शरीरों में स्थित है, वो उन से बंधा नहीं है, क्योंकि उसे हमेशा प्रकट शरीर से पूरी तरह से अलग समझा जाता है। शरीर के इस निर्मान और विघटन से आत्मा का कोई लेना देना नहीं है। विलाप करते हैं, अभी भी आपके सामने पड़ा है और कहीं नहीं गया है। फिर तुम्हारे विलाप का कारण क्या है? पहले उसने तुम्हारी बात सुनी और तुम्हें उत्तर दिया, लेकि अब उसे न पाकर तुम विलाप कर रहे हो। यह विरोधभासी व्यवहार है, क्योंकि आपने वास्तव में उस व्यक्ति को शरीर के भीतर कभी नहीं देखा है जिसने आपको सुना और उत्तर दिया। तुम्हारे विलाप की कोई आवश्यक्ता नहीं है, क्योंकि जो शरीर तुमने सदा देखा है वह यहीं पड़ा पार्ट पैंतालीस शरीर में सबसे महत्वपूर्ण पदार्थ प्रांड वायू है, लेकिन वह भी न शोता है और नहीं वक्ता। प्रांड वायू से भी परे आत्मा भी कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि परमात्मा वास्तव में व्यक्तिगत आत्मा के सहयोग से निर्देशक ह शरीर की गतिविद्यों का संचालन करने वाली परमात्मा शरीर और जीवित शक्ती से अलग है। शरीर से आच्छादित है, तब तक वो अपने फलदाई कारियों के परिनामों के लिए बाध्य है। इस आवरन के कारण आत्मा भौतिक उर्जा के साथ जुड़ा हुआ है और तदनुसार, जीवन के बाद भौतिक परिस्थितियों और उलट फेरों को लगातार भुगत न परिनामी तथाकतित सुख और संकट को देखना और बात करना व्यर्थ है जैसे कि वे तथ्यात्मक हों। जब मन दिन में भटकता है और पुरुष अपने आपको अत्यंत महत्वपूर्ण समझने लगता है या जब वह रात में सपने देखता है और एक सुंदर महिला को ने साथ आनंदित देखता है तो यह केवल जूटे सपने हैं। इसी प्रकार भौतिक इंद्रियों के कारण होने वाले सुख दुहक को व्यर्थ समझना चाहिए। पार्ट उन्चास्ट जिन्हें आत्मसाक्षातकार का पूरा ग्यान है जो अच्छी तरह जानते हैं कि आत् पक्षियों को भोजन का लालच देकर जाल फैला कर पकर लेता था। वह ऐसे रहता था मानों मृत्यू द्वारा नियुक पक्षियों के हत्यारे के रूप में। पार 51 जंगल में गूंते हुए शिकारी ने कुलिग पक्षियों के एक जोड़े को देखा। दोनों में से पक्षियों के लिए विलाब करने लगी। भग्यपूर्ण बच्चे पक्षि अपनी मां से विमुक भूसले में इंतजार कर रहे हैं कि वो उन्हें खिलाए। वे अभी भी बहुत छोटे हैं और अभी तक अपने पंक नहीं उगाए हैं। मैं उनका रखरखाव कैसे कर पाऊंगा। पाठ शपपन अपनी पतनी की मृत्यू के कारण कुलिग पक्षी उसकी आँखों में आंसु लेकर विलाब करने लगा। इस बीच परिपक्ष समय के निर्देशों का पालन करते हुए शिकारी जो बहुत साफधानी से दूरी में छिपा हुआ था ने अपना तीर छोड़ा जिसने कुलिग पक्षी के शरीर को छेद दिया और उसे मार डाला। इस प्रकार यमराज ने एक छोटे लड़के के वेश में सभी रानियों से कहा तुम सब इतने मूर्ख हो कि तुम विलाब करते हो लेकिन अपनी मृत्यों को नहीं देखते। बे समझ सकते थे कि सब कुछ सामगरी अस्थाई है, अस्तित्व में नहीं है। पार्ट 69 सुयग्य के सभी मूर्ख रिष्टेदारों को निर्देश देने के बाद यमराज एक लड़के के रूप में उनकी द्रिष्टी से गायब हो गए। तब राजा सुयग्य के रिष्टेदारों ने कर्मकांडों का अंतिम संसकार किया। इसलिए आप में से किसी को भी शरीर के नुकसान के लिए दुखी नहीं होना चाहिए। चाहे आप अपने हो या दूसरों के केवल अध्यान में ही कोई शारीरिक भेद करता है यह सोचकर की मैं कौन हूँ। अन्य कौन है, मेरा क्या है, दूसरों के लिए क्या है, पाठ 61 श्री नारद मुनी ने आगे कहा। हिरन्यक्षिपू और हिरन्यकर्शिप की माता दिती ने हिरन्यक्षिपू के निर्देशों को अपनी बहु, रूनभानू, हिरन्याश की पत्नी के साथ सुना। वह तब अपने बेटे की मृत्यू पर अपना दुख गूल गई और इस तरह जीवन के वास्तविक दर्शन को समझने में अपना दिमाग और ध्यान लगाया। इस प्रकार वह पूरे ब्रमान का पूर्ण शासक बनना चाहता था, इस इच्छा के साथ उन्होंने मंदार परवत की घाटी में प्रवेश किया और एक गंभीर प्रकार की तपस्या और ध्यान का अभ्यास करना शुरू कर दिया। हिरन्यक्षिपू को इस तपस्या में लगे देखकर देवता अपने अपने घरों को लोग गए लेकिन जब हिरन्यक्षिपू इस प्रकार लगे हुए थे तो उनके सिर से एक प्रकार की आग भढ़क उठी जिससे पूरे ब्रमान्ड और उसके निवासियों, पक्षियों, जब सभी उच्चर और निम्म ग्रह रहने के लिए बहुत गर्म हो गए तो देवताओं ने परेशान होकर उच्चर ग्रहों में अपना निवास छोड़ दिया और भगवान ब्रमा को देखने के लिए प्रार्थनाकी की वहिस अनावशिक गर्मी को कम कर दें। देवताओं ने भगवान ब्रमा हिरन्यक्षिपू की अमर होने की महत्वा कांप्षा उनके जीवन की छोटी अब्धी को पार करते हुए और सभी ग्रह प्रनालियों यहां तक ध्रुवलोग के स्वामी होने के लिए प्रकट किया। प्रनाम करते हैं और प्रार्थना करते हैं। जब भगवान ब्रम्हा ने उन्हें आशीरवाद देने के लिए सहमती व्यक्त की तो उन्होंने प्रार्थना की कि किसी भी जीवत प्रानी द्वारा नहीं मारा जाएं। मुनी ने महाराज युदिष्ठिर से कहा आसुरी राजा हिरन्यक्षिपू अजेयर और बुरापे और शरीर के घटने से मुप्त होना चाहता था। वह शिमा और लगिमा जैसी सभी योग सिद्धियों को प्राप्त करना चाहता था अमर होना चाहता था और ब्रमलोग सहित पूरे ब्रमान का एक मात्र राजा बनना चाहता था। पार्थ दो, मंदार पहाडी की घाटी में हिरन्यक्षिपू ने अपने पैर की उंग्लियों के साथ जमीन पर खड़े होकर अपनी बाहों को उपर की ओर रखते हुए और आकाश की ओर देखते हुए अपनी तपस्या करना शुरू कर दिया। हिरन्यक्षिपू की कथोर तपस्या के कारण उसके सिर से आग निकली और यह आग और उसका धुआ पूरे आकाश में फैल गया, उपरी और निचले ग्रहों को घेर लिया, जो सभी बेहत गर्म हो गए। पार्ट पांच उसकी घोर तपस्या की शक्ती के कारण सभी नदियां और महासागर उत्तेजित हो गए, विश्व की सतह उसके पहारों और वीपों के साथ कापने लगी और तारे और ग्रह गिर गए। सभी दिशाय जलूठी, पार्ट शे, हिरन्यक शिपू की कर्थोर तपस्या से जुलसे और अत्यंत व्याकुल, सभी देवता अपने निवास स्थान को छोड़कर भगवान ब्रमा के ग्रह पर चले गए, जहां उन्होंने निर्माता को इस प्रकार सूचित किया, हैं देवत पार्ट शे, हिरन्यक शिपू ने सबसे गंभीर प्रकार की तपस्या की है, यदिपी उसकी योजना आपके लिए अग्यात नहीं है, क्रिपया सुने क्यूंकि हम उसके इरादे प्रस्तुत करते हैं, पार्ट नौ माइनस दस इस ब्रमान के भीतर सरवोच व्यक्ति, भगव भगवान ब्रम्हा ने घोर तपस्या, रहस्यवादी शक्ती और समाधी के प्रभाव से अपना उच्छपद प्राप्त किया है, नतीज़तन ब्रमान की रचना करने के बाद वह उसके भीतर सबसे अधिक पूजनिय देवता बन गया है, चूनकि मैं सनातन हूँ और समय नामों को उलर दूँगा, मैं इस दुनिया के भीतर सभी स्थापित प्रथाओं को उलर दूँगा, सहस्राबदी के अंत में ध्रुबलोग को भी परास्ट कर दिया जाएगा, इसलिए इसका क्या उप्योग है, मैं ब्रम्हा की स्थिती में रहना पसंद करूँगा, हे भगवान ब्रम्हा, इस ब्रमान के भीतर आपकी स्थिती निश्चित रूप से सभी के लिए सभसे शुब है, खास कर गायों और ब्राहमनों के लिए, ब्राहमनवादी संस्कृती और गायों की रक्षा का महिमामंदन किया जा सकता है, और इस प्रकार सभी प्रकार के भगवान ब्रम्हा, भरिगू, दक्ष और अन्यमहान रिशियों के साथ तुरंत उस स्थान के लिए शुरू हो गए जहां हिरन्यक्षिपू अपनी तपस्या और तपस्या कर रहा था। एक बादल से धके सूरज के समान, आश्चर्य से चकित, भगवान ब्रम्हा मुस्कुराने लगे और फिर उन्हें इस प्रकार संबोधित किया। पाथ 17, भगवान ब्रम्हा ने कहा, हे कश्यप मुनी के पुत्र क्रिपया उठो, क्रिपया उठो, आप सभी का सौभाग्य, आपकी सहनशक्ती को देखकर मुझे बहुत आश्चर्य हुआ है। तमाम तरह के कीड़ों और चीटियों द्वारा खाए और काटे जाने के बावजुद आप अपने जीवन की हवा को अपनी हड़ियों के भीतर प्रवाहित कर रहे हैं। निश्चे ही ये हदभुत है। पा वस्या के साथ वर किया है जो महान संतों के लिए भी असंभव था और इस प्रकार मुझे निश्चित रूप से जीत लिया गया है आपसे। पार्ट 21 हे श्रेश्ट असुरों इस कारण मैं अब तुम्हारी इच्छा के अनुसार तुम्हें सर्व वर देने के लिए तैयार ह का हूँ जो इनसानों की तरह नहीं मरते इसलिए यदिपी आप मृत्यू के अधीन हैं मेरे साथ आपके श्रोता व्यर्प नहीं जाएंगे पार्ट 22 श्री नारध मुनी ने जारी रखा हिरन्यक्षिपू से इन शब्दों को बोलने के बाद भगवान ब्रम्हा जो इस ब्र भगवान ब्रम्हा के जलपोत से पानी के साथ शिर्का गया हिरन्यक्षिपू उठे एक पूर्ण शरीर के साथ इतने मजबूत अंगों से संपन थे कि वे एक वज्व की हर्ताल को सहन कर सकते थे भौतिक बल और पिगले हुए सोने की तरह एक शारीरिक चमक के साथ वह पर अपना सिर रख कर गिर गया और प्रभू के प्रती अपना दायत्व व्यक्त करने लगा पाट पचीस तब भूमी से उठकर ब्रम्हा जी को अपने सम्मुब देखकर दैतियों का मस्तख हर्शित हो उठा उसकी आखों में आसु के साथ उसका पूरा शरीर काप रहा था वो भगवान ब्रम्हा को संतुष्ट करने के लिए हाथ जोड़कर और लखराती आवाज के साथ विनम्र मनोदशा में प्रार्थना करने लगा। प्रकृति के उन गुनों के आश्रे हैं सत्व गुन, रजो गुन और तमो गुन। पार्थ 28 मैं इस ब्रहमान के भीतर मूल व्यक्तित्वप भगवान ब्रम्हा को प्रनाम करता हूं जो ग्यानी हैं और जो इस ब्रहमान ये अभिव्यक्ति को बनाने में अपने दिमाग और वास्तविक गुद्धी को लागू कर सकते हैं उनकी गतिविद्यों के कारण ही ब्रहमान के भीतर सब कुछ दिखाई देता है इसलिए वो सभी अभिव्यक्तियों का कारण है पार्थ 29 आपका आधिपत्य इस भौतिक संसार के जीवन का मूल होने के नाते गतिमान और स्थि दिखाई के नियंथरक हैं पाठ 30 मेरे प्रिया प्रभू वेदों के रूप में अपने रूप से और सपही यागिजिक ग्राहमन की गतिविद्यों Bluetooth से संबंदित भ्यान Blake裡 clone को अगनि सोम के नेतित्व में ठेय वास्तव में आप यागिजिक ग्राहमन को गरने के लिए प्र सर्वोचा आत्मा, सभी जीवों की परमात्मा होने के नाते आप अनादी, अंतहीन और सर्वग्य हैं, समय और स्थान की सीमाओं से परे हैं। पार्ट 31 है मेरे प्रभू, जो कुछ भी होता है, उसे देखकर आपका प्रभुता सदा जागता रहता है। शाश्वत समय के रूप में आप अपने अलग-अलग हिस्सों, जैसे क्षंट, सेकंड, मिनट और घंटे के माध्यम से सभी जीवों के लिए जीवन की अब्धी को कम करते हैं। फिर भी आप अपरिवर्तित हैं, एक स्थान पर परमात्मा, साक्षी और सर्वोच भगवान, जन्महीन, सर्वव्यापी नियंत्रक के रूप में आराम कर रहे हैं, जो सभी जीवों के लिए जीवन का कारण है। परमात्मा, सबसे पुराने भगवान के व्यक्तित्व हैं। परमात्मा, सबस्रित उर्जा है, जिसे सीमान्थ शक्ति कहा जाता है, जिसमें सभी जीव शामिल हैं। पर्ट 35, हे मेरे प्रबू, हे श्रेश्ठ हतम दाता, यदि आप क्रिपया मुझे वह वर्दान देंगे जो मैं चाहता हूँ, तो क्रिपया मुझे आपके द्वारा बनाए गए किसी भी जीव से मृत्यू नहीं मिलने दें। 35, मुझे यह वर्दान दो की मैं न तो किसी निवास के भीतर या किसी निवास के बाहर, दिन के समय या रात में, नहीं जमीन पर या आकाश में मरूं। मुझे दे दो की मेरी मृत्यू तुम्हारे द्वारा बनाए गए लोगों के अलावा किसी और के द्वारा नहो, नहीं किसी हत्यार से, नहीं किसी इंसान या जानवर द्वारा ग्रंट 37-38 मुझे अनुदान दे की मुझे किसी भी जीव, जीवित या निर्जीव से मृत्यू नहीं मिलती है मुझे आगे भी अनुदान दे की मुझे किसी भी देवता या राक्षिस या निचले ग्रहों के किसी भी महान सांप द्वारा नहीं मारा जाए चूनकी युद्ध के मैदान में आपको कोई नहीं मार सकता इसलिए आपका कोई प्रतियोगी नहीं है अता मुझे यह वर्दान दो की मेरा भी कोई प्रतिद्वंदी नहो मुझे सभी जीवों और अधिष्ठाता देवताओं पर एक मातर आधिपत्य दें और मुझे उस पद से प्राप्त सभी महिमा दें इसके अलावा मुझे लंबी तपस्या और योग के अभ्यास से प्राप्त सभी रहसेवादी शक्तियां प्रदान करें क्योंकि ये किसी भी समय नश्ट नहीं हो सकती है चौथा अध्याए हिरन्यकशिपू ने ब्रमान को आतनकित किया ये अध्याए पूरी तरह से वर्नन करता है कि कैसे हिरन्यकशिपू ने भगवान ब्रमा से शक्ति प्राप्त की और इस ब्रमान के सभी जीवों को परिशान करके इसका दुरुपयोग किया गोर तपस्या से हिरन्यक शिप ने ब्रम्हा को संतुष्ट किया और मन्चाहा वर्दान प्राप्त किया इन वर्दानों को प्राप्त करने के बाद उनका शरीर जो लगबग पूरी तरह से भस्म हो चुका था पूरी सुन्दर्ता और सोने की तरह चमक के साथ पुनर जीवित हो गया था फिर भी वो भगवान विश्णू से इर्शा करता रहा वह यह नहीं बूल पाया कि भगवान विश्णू ने अपने भाई को मार डाला था हिरन्यक्षिपू ने दस दिशाओं और तीनों लोकों में सभी पर विजय प्राप्त की और सभी जीवों, दोनों देवताओं और असुरों को अपने नियंत्रण में ले लिया इंद्र के निवास सहित जिसे उन्होंने बाहर कर दिया था सभी स्थानों का स्वामी बन कर वे बड़े विलासिता में जीवन का आनंद लेने लगे और इस प्रकार पागल हो गए भगवान बिष्णू, भगवान ब्रम्हा और भगवान शिव को छोड़ कर सभी देवता उसके नियंतरन में आ गए और उनकी सेवा करने लगे लेकिन अपनी सारी भौतिक शक्ती के बावजूद बे असंतुष्थ है क्योंकि उन्हें हमेशा बैदिक नियमों का उलंगन करने पर गर्व था सभी ब्राहमन उसे असंतुष्थ है और उन्होंने उसे द्रिल संकल्प के साथ शाब दिया अंतता देवताओं और रिशियों द्वारा प्रतिनिधित्व ब्रमान के भीतर सभी जीवों ने हिरन्यक्षिपू के शासन से राहत के लिए सर्वोच भगवान से प्रार्थना की भगवान विश्णु ने देवताओं को सूचित किया कि हिरन्यक्षिपू द्वारा बनाई गई भयानक परिस्थितियों से वे और अन्य जीव बच जाएंगे चूंकी हिरन्यक्षिपू सभी देवताओं, वेदों के अनुयाई, गायों, ब्राह्मनों और धार्मिक्ट संत व्यक्तियों का उत्पीड़क था और चूंकी वह सरवोच भगवान से इरश्या करता था वह स्वाभाविक रूप से बहुत जल्द ही मारा जाएगा हिरन्यक्षिप का अंतिमकार्य अपने ही पुत्र प्रहलाद को पीरा देना होगा, जो एक महाभगवत, एक श्रेश्ट वैशनब था, तो उसका जीवन समाप्थ हो जाएगा जब देवताओं को इस प्रकार भगवान के परम व्यक्तित्व द्वारा आश्वस्त किया गया, तो हर कोई संतुष्ट था, यह जानकर कि हिरन्यक्षिपू द्वारा उन पर किये गए दुखों का अंत हो जाएगा अंत में, नारद मुनी हिरन्यक्षिपू के पुत्र परहलाद महाराज की विशेष्टाओं का वर्णन करते हैं, और वर्लन करते हैं कि कैसे उनके पिता आपने ही योग्यपुत्र से इश्या करते थे इस प्रकार यह अध्याय समाप्थ होता है पार्ट एक नारद मुनी ने आगे कहा भगवान ब्रम्हा हिरन्यक्षिपू की तपस्या से बहुत संतुष्थ है जिन्हें करना मुश्किल था इसलिए जब आशीरवाद के लिए अनुरोद किया गया तो उन्होंने वास्तव में उन्हें प्रादान किया हालांकि उन्हें शायद ही कभी प्राप्त किया जा सकता था पार्ट दो भगवान ब्रम्हा ने कहा हे हिरन्यक्षिपू आपने जो वर्दान मांगे हैं वे अधिकांच पुरुशों के लिए प्राप्त करना मुश्किल है फिर भी, हे मेरे बेटे, मैं आपको उन्हें अनुदान दूंगा हालांकि वे आमतोर पर उपलब्ध नहीं होते हैं पार्थ 3 तब भगवान ब्रम्हा जो अचुक आशीरवाद प्रदान करते हैं राक्षसों के सरवश्रेष्ट हिरन्यक्षिपू द्वारा पूजा की जा रही है और महान रिशियों और संत व्यक्तियों द्वारा प्रशंसा की जा रही है पार्थ 4 राक्षस हिरन्यक्षिपू इस प्रकार भगवान ब्रम्हा द्वारा आशीरवाद दिया गया था और एक चमकदार सुनहरे शरीर को प्राप्त करने के बाद अपने भाई की मृत्यू को याद करता रहा और इसलिए भगवान विष्णू से इर्शा करता था पार्थ 5-7 हिरन्यक्षिपू पूरे ब्रमान का विजेता बन गया वास्तव में उस महान राक्षस ने तीनों लोकों उप्री, मध्य और निचले में सभी ग्रहों पर विजय प्राप्त की जिसमें मानव के ग्रह, गंधर, गरुन, महान नाग, सिधर, चारन और विद्याधर, महान संथ, यम्राज शामिल थे मनु, यक्ष, राक्षस, पिटक और उनके स्वामी और भूतों और भूतों के स्वामी उसने अन्य सभी ग्रहों के शासकों को पराजित किया जहां जीव हैं और उन्हें अपने नियंतरन में लाया सभी के निवासों को जीत कर उन्होंने उनकी शक्ती और प्रभाव को जबत कर लिया पार्ट आठ, हिरन्यक शिपू, जिसके पास सभी ऐश्वर्यत है, अपने प्रसिद नंदन उद्यान के साथ स्वर्ग में निवास करने लगे, जिसका आनन देवताओं द्वारा लिया जाता है वास्तब में, वह स्वर्ग के राजा इंदर के सबसे भव्य महल में रहता था महल का निर्मान सीधे देवता वस्तुकार विश्वकरमा द्वारा किया गया था और इसे इतनी खूपसूरती से बनाया गया था मानों पूरे ब्रमान की भागे की देवी वहां निवास करती हों। पार्ट नौ माइनस बारा, राजा इंद्र के निवास की सीडियां मूंगे से बनी थी, फर्ष अमूल्य पन्ने से अलंकृत था, दीवारे क्रिस्टल की थी, और वैदिर्य पत्थर के स्टंब थे। अद्बुट छत्रियों को खूबसूरती से सजाया गया था, सीटों को मानएक से सजाया गया था, और रेशम के बिस्तर, फोम के रूप में सफेद, मोतियों से सजाय गए थे। महल की महिलाएं जो सुन्दर दांतों और सबसे अद्भुत सुन्दर चेहरों से धन्य थी महल में इधर उधर चली गई उनके टकने की घंटिया मधूर रूप से टिम्टिमा रही थी और रतनों में अपने स्वयम के सुन्दर प्रतिबिम्द देखे हाला की देवताओं को बहुत अधिक उत्पीरित होने के कारण हिरन्यक शिपू के चरणों में जुकना पड़ा और उन्हें प्रनाम करना पड़ा जिन्होंने देवताओं को बहुत कथोर और बिना किसी कारण के दन दिया था इस प्रकार हिरन्यक शिपू महल में रहता था और सभी पर कठोर शासन करता था पार्ट तेरह हैं मेरे प्रियराजा हिरन्यक शिपू हमेशा तेज महक वाले शराब और शराब के नशे में रहता था और इसलिए उसकी तामबे की आँखें हमेशा लुरकती रहती थी फिर भी क्योंकि उन्होंने रहसे मयं योग में शक्तिशाली रूप से महान तपस्या की थी हालांकि बे ग्रिनित थे तीन प्रमुक देवताओं भगवान ग्रमहा, भगवान शिव और भगवान विश्नु ने व्यक्तिगत रूप से उन्हें अपने हाथों से विविन प्रस्तुतियां लाकर उन्हें प्रसंद करने के लिए उनकी पूजा की। हिरन्यक्षिपू ने देवताओं को चड़ावे के हिस्से की पेशकश करने के बजाए उन्हें स्वयम स्वीकार कर लिया। हिरन्यक्षिपू के उप्योग के लिए विविन प्रकार के रतनों और रतनों की आपूरती की। ये महासागर खारे पानी, गन्ने का रस्ट शराब घी, दूद, दही और मीठे पानी के सागर थे। पार्ट अथारा, पहारों के बीच की घाटियां हिरन्यक्षिपू के लिए आनंद के खेत्र बन गई, जिनके प्रभाव से सभी पेडों और पौदों ने सभी मौसमों में फल और फूर पैदा किये। पानी डालने, सुखाने और जलाने के गुन, जो ब्रमान के तीन विभागिय प्रमुकों, इंद्र, वायू और अग्नी के सभी गुन हैं, सभी देवताओं की सहायता के बिना अकेले हिरन्यक्षिपू द्वारा निर्देशित थे। पार्ट उन्नीस्ट सभी दिशाओं में नियंतरं करने की शक्ती प्राप्त करने के बावजूद और यथा संभव सभी प्रकार की प्रिय इंद्रियत्रिप्ती का आनन लेने के बावजूद, हिरन्यक्षिपू असंतुष्थ था क्योंकि वो अपनी इंद्रियों को नियंतर पार्ट एक्कीस, हिरन्यक्षिपू द्वारा उन्हें दिये गए कथोर दंड के कारण विभिन ग्रहों के शासकों सहित हरकोई अत्यंत व्यथित था। भैभीत और परेशान किसी अन्य आश्रे को पाने में असमर्थ उन्होंने अंत में भगवान के परम व्यक्तित्वक विश्नु के सामने आत्मसमर्पन कर दिया। ग्रंद 22-23 आए हम उस दिशा में अपना सम्मान पूर्वक प्रनाम करें जहां भगवान के सर्वोचर व्यक्तित्वस्थित हैं, जहां जीवन के त्यार के क्रम में शुधा आत्माएं, महान संत व्यक्ति जाते हैं और जहां से जाने के बाद वे कभी वापस नहीं आते हैं नींद के बिना अपने मन को पूरी तरह से नियंत्रित करते हुए और केवल अपनी सांस पर रहते हुए, विभिन ग्रहों के प्रमुप देवताओं ने इस ध्यान के साथ हिकेश की पूजा करना शुरू कर दिया 25-24 तब उनके सामने एक दिव्यध्वनी स्पंदन प्रकट हुआ, जो एक ऐसे व्यक्तित्व से उत्पन हुआ जो भौतिक आँखों को दिखाई नहीं दे रहा था आवाज बादल की आवाज की तरह गंभीर थी और यह बहुत उत्साहजनक थी, सभी भए को दूर कर रही थी ग्रंथ 25-26 प्रभू की वानी इस प्रकार स्पंदित हुई, हेश्रेश्ट विद्वानों, डरो मत मैं आपके सभी अच्छे भागे की कामना करता हूँ, मेरे बारे में सुनकर और नाम जब करके और मेरी पूजा करके मेरे भक्त बनो, क्योंकि ये निश्चित रूप से सभी जीवों को आशीरवाद देने के लिए हैं मैं हिरन्यक्षिपू की गतिविद्यों के बारे में सब कुछ जानता हूँ और निश्चित रूप से उन्हें बहुत जल्द रोग दूँगा क्रिपया उस समय तक धहर्यपूर्वक प्रतीक्षा करें पार्थ 27 जब कोई देवताओं से इरश्या करता है जो भगवान के सरवोच व्यक्तित्व का प्रतिनिदित्व करते हैं वेद जो सभी ज्यान देते हैं गायों ब्राहमनों वैश्नवों और धार्मिक सिध्धानतों के बारे में और अंतता मुझसे भगवान के सरवोच व्य देर किये परास्त कर दिया जाएगा पार्थ 28 जब हिरन्यक्षिपू महान भक्त प्रहलाद को चिडाता है उसका अपना पुत्र जो शांत और शांत है और जिसका कोई शत्रू नहीं है मैं ब्रम्हा के आशीरवाद के बावजूद हिरन्यक्षिपू को तुरंत मार डालूं पार्थ 30 हिरन्यक्षिपू के चार अद्भुत सुयोग्य पुत्र थे जिन में से प्रहलाद नाम का पुत्र सर्वश्रेश्थ था वास्तव में प्रहलाद सभी दिव्य गुनों का भंडार था क्योंकि वह भगवान के व्यक्तित्व का एक अनन्य भक्त था पार्थ 31-32 हिरन्यक्षिपू के पुत्र महाराज प्रहलाद के गुनों का वर्नन यहां किया गया है वे एक योग यब्राहमन के रूप में पूरी तरह से सुसंस्क्रिट थे बहुत अच्छे चरित्रवाले और परमसत्य को समझने के लिए द्रिर थे इंद्रियों और मन पर उनका पूर्ण नियंत्रन था परमात्मा की तरह वो हर जीव के प्रती दयालू थे और सभी के सबसे अच्छे दोस्त थे आदर्नी अव्यक्तियों के लिए उन्होंने बिलकल एक नौकर की तरह काम किया गरीबों के लिए वे एक पिता के समान थे अपने समकषों के लिए वे एक सहानबू टिपूर्न भाई की तरह जुडे हुए थे और वे अपने शिक्षकों, आध्यात्मिक गुरूं और बड़े गौड ब्रदरों को सर्वोच व्यक्तित्व के समान मानते थे डेप्त्व का, वह प्राकृतिक अभिमान से पूरी तरह मुप्त था जो उसकी अच्छी शिक्षा, धंत, सौंदर्य, अभिजात वर्ग आधी से उत्पन हो सकता था पार्ट तेंटीस, यदिपी प्रहलाद महाराज का जन्म असुरों के परिवार में हुआ था, वेस्वयम असुर नहीं थे, बलकि भगवान विश्नु के बहुत बड़े भक्त थे अन्या असुरों के विप्रीत, वह वैश्नवों से कभी इर्शा नहीं करता था खत्रे में पढ़ने पर वहुत तेजित नहीं हुआ, और ना तो प्रत्यक्ष और नहीं अप्रत्यक्ष रूप से वेदों में वर्नित फल्दाई गतिविदियों में रुची रखता था वास्तव में, वह सब कुछ भौतिक को बेकार मानता था, और इसलिए वह पूरी तरह से भौतिक इच्छाओं से रहित था उन्होंने हमेशा अपनी इंद्रियों और जीवन वायू को नियंतित किया, और स्थिर बुद्धी और ड्रिल संकल्प के कारण उन्होंने सभी कामों के च्छाओं को वश्च में कर लिया पार्ट 34, हे राजा प्रहलाद महाराज के अच्छे गुनों की महिमा अभी भी विद्वान संतों और वैश्नवों द्वारा की जाती है च्छून की सभी अच्छे गुन हमेशा भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व में विद्धिमान पाए जाते हैं वे भी उनके भक्त प्रहलाद महाराज में हमेशा के लिए मौजूद होते हैं पार्ट पैंटीस्ट किसी भी सभा में जहां संतों और भक्तों के बारे में प्रवचन होते हैं है राजा युदिष्ठिर यहां तक राक्षसों के दुश्मन अर्थाद देवता आपकी क्या बात करें प्रहलाद महाराज को एक महान भक्त के उदाहरं के रूप में उध्रित करेंगे पार्ट प्रहलाद महाराज के असंखे दिव्य गुनों को कौन सुचीबत कर सकता है उन्हें वासुदेव भगवान कृशन वासुदेव के पुत्रभ में अतूट विश्वास था और उनकी अनन्य भक्ती थी उनकी पिछली भक्ती सेवा के कारण भगवान क्रिशन के प्रती उनका लगाव सुभाविक था हालांकि उनके अच्छे गुनों की गर्णा नहीं की जा सकती है वे साबित करते हैं कि वह एक महानात्मा, महात्मा थे 35-37 प्रहलाद महाराज को बच्पन से ही बच्पन से ही बच्पन से ही बच्पन से ही बच्कानी हरकतों में कोई दिल्चस्पी नहीं थी वास्तव में उन्होंने उन्हें पूरी तरह से त्याग दिया और पूरी तरह से कृष्ण भावनामृत में लीन होकर चुप और नीरस बने रहे चून की उनका मन हमेशा क्रिशन भावनामृत से प्रभावित था, वे समझ नहीं पा रहे थे कि दुनिया कैसे इंद्रियत्रिप्ती की गतिविधियों में पूरी तरह से लीन हो जाती है पार्ट अर्टीस प्रहलाद महाराज हमेशा क्रिशन के विचार में लीन थे इस प्रकार हमेशा भगवान के आलिगन में रहने के कारण वो नहीं जानता था कि उसकी शारीरिक आवश्यक्ताएं जैसे बैठना, चलना, खाना, लेटना, पीना और बात करना स्वचालित रूप से कैसे किया जा रहा था पार्ट उन्तालिस्ट क्रिशन भावनामरित में उन्नती के कारण वे कभी रोते थे, कभी हंसते थे, कभी प्रसन्नता व्यक्त करते थे और कभी जोर से गाते थे पार्ट चालीस कभी कभी भगवान के सरवोच व्यक्तित्व को देखकर प्रहलाद महाराज पूरी चिंता में जोर से पुकारते थे वह कभी कभी उल्लास में अपनी शर्म खो देता है और पर्मानंद में नृत्य करना शुरू कर देता है और कभी कभी पूरी तरह से कृष्ण के विचारों में लीन होकर उसने एक्ता का अनुभव किया और भगवान की लीलाओं का अनुकरन किया पार्ट 41 कभी कभी भगवान के कमल के हाथों के स्पर्ष को महसूस करते हुए वह आध्यात्मिक रूप से हर्शित हो गया और चुप रहा उसके बाल अंत में खड़े थे और भगवान के प्रती उसके प्रेंग के कारण उसकी आधी बंद आँखों से आंसु बह रहे थे पार्ट 42 पूर्ण शुद्ध भगतों के साथ उनके संबंद के कारण जिनका किसी भी सामगरी से कोई लेना देना नहीं था प्रहलाद महाराज लगातार भगवान के चरंग कमलों की सेवा में लगे रहे जब बेपूर्ण पर्मानंद में थे तब उनकी शारीरिक विशेशताओं को देखकर आध्यात्मिक समझ में बहुत गरीब व्यक्ति शुद्ध हो गए थे दूसरे शब्दों में प्रहलाद महाराज ने उन्हें दिवे आनंग प्रदान किया पार्ट तैंतालीस मेरे प्रियरा राजा युदिश्धिर राक्षस हिरन्यकर शिप ने इस महान भागेशाली भक्त को पीड़ा दी हालांकि प्रहलाद उसका अपना पुत्र था पार्ट चौवालीस महाराज युदिश्धिर ने कहा है देवताओं में सबसे अच्छे संथ है आध्यात्मिक नेताओं में से सरवश रेष्ट हिरन्यक शिपू ने प्रहलाद महाराज शुधर और महान संथ को इतना कश्ट कैसे दिया हालांकि प्रहलाद उनका अपना पु प्रहलाद महाराज के पिता हिरन्यक शिपू ने ऐसे महान पुत्र को कैसे दिया मैं यही जानने को आतुर हूँ पार्ट चियालीस महाराज युदिश्धिर ने आगे पूछा एक पिता के लिए एक महान पुत्र के प्रती इतना हिंसक होना कैसे संभव था जो आग्याकारी अच्छे व्यवहार वाला और अपने पिता का सम्मान करने वाला था। हे ब्राहमन, हे स्वामी, मैंने कभी ऐसा विरोधभास नहीं सुना है कि एक सनही पिता अपने कुलीन पुत्र को मारने के इरादे से दंडित करता है। कृपया इस संबंद में हमारी शंकाओं को दूर करें। अध्याए पांच हिरन्यकर्शिप के संथ पुत्र प्रहलाद महाराज प्रहलाद महाराज ने अपने शिक्षकों के आदेशों का पालन नहीं किया क्योंकि वे हमेशा भगवान विश्नु की पूजा में लगे रहते थे। जैसा कि इस अध्याए में वर्नित है, हिर हिरन्यकर्शिप के आध्यात्मिक गुरु शुक्राचार्य के दो पुत्र थे जिनका नाम शन और अमरक था, जिन्हें प्रहलाद महाराज को शिक्षा के लिए सौपा गया था। यदिपी शिक्षकों ने लड़के प्रहलाद को राजनीती, अर्थशास्त्र और अन्य भौ होने के कारण बे सभी के प्रती समान थे। एक बार हिरन्यकर्शिपू ने अपने बेटे से पूछा कि उसने अपने शिक्षकों से सबसे अच्छी बात क्या सीखी है। प्रहलाद महाराज ने उत्तर दिया कि द्वैत की भौतिक चेतना में तल्लीन एक व्यक्ति यह मेरा है और यह मेरे शत्रू का है को अपना ग्रिहस्त जीवन छोड़ देना चाहिए और सरवोच भगवान की पूजा करने के लिए वन जाना चाहिए। जब हिरन्यक शिपू ने अपने बेटे से भक्ती सेवा के बारे में सुना तो उसने फैसला कि इस छोटे लड़के को स्कूल म मानसिक्ता जूटी है और इसलिए वो भगवान विश्णू के अनन्य भक्त बनने की कोशिश कर रहे थे। शिक्षकों ने इस जवाब से बहुत नाराज होकर लड़के को कई भयानक शर्तों के साथ डाटा और धमकाया। उन्होंने उसे अपनी पूरी क्षमता से सिखाया और फिर उसे उसके पिता के सामने लाया। हिरन्यक्षिपू ने अपने पुत्र प्रहलाद को प्यार से गोध में लिया और फिर उससे पूछा कि उसने अपने शिक्षकों से सबसे अच्छी बात क्या सीखी है। हमेशा की तरह प्रहलाद महाराज ने श्रवनम और कीर्तनम जैसी भक्ती सेवा की नौ प्रक्रियाओं की प्रशंसा करना शुरू कर दिया। इस प्रकार राक्षसों के राजा हिरन्यक शिपू ने अत्यदिक प्रोधित होकर प्रहलाद महाराज को गलत तरीके से प्रशिक्षित करने के लिए शिक्षकों, शन और अमरक को दंडित किया। तथाकतित शिक्षकों ने राजा को सूचित किया कि प्रहलाद महाराज स्वचालित रूप से एक भक्त थे और उनके निर्देशों को नहीं मानते थे। जब उन्होंने खुद को निर्दोश साबित किया तो हिरन्यकशिप ने प्रहलाज से पूछा कि उन्होंने विश्नु भक्ति कहां से सीखी है। प्रहलाद महाराज ने उत्तर दिया कि जो लोग पारिवारिक जीवन से जुड़े होते हैं, वे व्यक्तिगत रूप से या सामूहिक रूप से क्रिशन भावनामृत विक्सित नहीं करते हैं। इसके बजाए, वे इस भौतिक दुनिया में बार- जन्म और मृत्यू भुगतते हैं और केवल चबाया हुआ चबाते रहते हैं। प्रहलाद ने समझाया कि प्रतेक व्यक्ति का करतव्य एक शुद्भख्त की शरन लेना है और इस प्रकार क्रिशन भावनामृत को समझने के योग्य बनना है। इस उत्तर से क्रोधित होकर हि हिरन्यक शिपू के सहायकों ने प्रहलाद को धारदार हतियारों से मारा, उसे हाथियों के पैरों के नीचे फैंक दिया, उसे नार किये परिस्तितियों में डाल दिया, उसे एक पहार की चोटी से फैंक दिया और उसे हजारों आन्या तरीकों से मारने की कोशिश की, लेकिन वे असफल रहे। हिरन्यकर्शिप इसलिए अपने पुत्र प्रहलाद महाराज से अधिक भैभीत हो गया और उसे गिरफतार कर लिया। वे राक्शसों ने शुक्राचार्य को कर्मकांडों के लिए अपने पुजारी के रूप में स्विकार किया। किसी को मित्र और किसी को शत्रु मानना है और इस प्रकार उन्हें यह पसंद नहीं आया। पार्ट चार मेरे प्रिया राजा युदिश्थिर एक बार राक्षसों के राजा हिरन्यक्षिपू ने अपने पुत्र प्रहलाद को अपनी गोध में लिया और बहुत प्यार से पूछा मेरे प्रिया पुत्र कृपया मुझे बताएं कि आपके द्वारा अध्यन किये गए को सबसे अच्छा क्या लगता है अपने शिक्षकों से पार्ट पांच प्रहलाद महाराज ने उत्तर दिया है असुरों में सरवश्रेष्ट राक्षसों के राजा जहां तक मैंने अपने आध्यात्मिक गुलू से सीखा है कोई भी व्यक्ति जिसने अस्थाई शरीर और अस नमरित प्रचलित है और इस प्रकार भगवान के सरवोच व्यक्तित्व की शरन लेनी चाहिए पार्ट शेप नारद मुनी ने जारी रखा जब प्रहलाद महाराज ने भक्ती सेवा में आत्मा साक्षातकार के मार्ग के बारे में बात की इस प्रकार अपने पिता के शत्रू के शिविर के प्रती वफादार होने के कारण राक्षिसों के राजा हिरन्यक्षिपू ने प्रहलाद के शब्दों को सुना और उन्होंने हंस्ते हुए कहा इस प्रकार है शत्रू की बातों से बच्चों की बद्धी खराब हो जाती है पार्ट साथ हिरन्यक्षिपू ने अ सान और अमरक ने उसे शांत किया। उन्होंने बहुत ही मृदूसवरों और स्नेहपून शब्दों से उससे इस प्रकार पूछा। हम सभी आपके शिक्षक हैं और इस बारे में सुनने के लिए बहुत उत्सुख हैं। मित्रों और स्वयम के बीच भेद नहीं करता है। बुद्धिमानी से वह तब सोचता है हम में से प्रतेक परमेश्वर का एक शाश्वत सेवक है और इसलिए हम एक दूसरे से भिन नहीं हैं। पार्ट 13 जो लोग हमेशा दुश्मन और मित्र के संदर्ग में सोचते हैं वे अपने भीतर परमात्मा का पता लगाने में असमर्थ हैं। उनकी बात ना करें तो भगवान ब्रमा जैसे महान व्यक्ति भी जो वैदिक साहित्य से पूरी तरह परिचित हैं कभी-कभी भक्ती सेवा के सिध्धान्तों का पालन करने में ब्रमित होते हैं। उसी परम पुरुशोत्तम भगवान ने, जिसने यह स्थिती पैदा की है, निश्चित रूप से मुझे आपके तथाकतित शत्रुका पक्ष लेने की बुद्धी दी है। और अमरक से यह कहकर चुप हो गए। तब यह तथाकतित ब्राह्मन उस पर क्रोधित हो गए। क्योंकि बे हिरन्यक्षिपू के सेवक थे, उन्हें बहुत खेद हुआ और प्रहलाद महाराज को तारना देने के लिए उन्होंने इस प्रकार बात की। बहुत तार बुद्धू की तरह प्रकाट हुआ है। इस तरह उन्होंने उसे शिक्षित किया। पार्ट उन्नीस कुछ समय बाद शिक्षक सांड और अमरका ने सोचा कि प्रहलाद महाराज सारवजनिक नेताओं को शांथ करने, उन्हें आकरशक पत दे कर, उन्हें विभाजित करने और उन पर शासन करने और अवग्या के मामलों उन्हें दंडित करने के राजने एक मामलों में पर्याप्त रूप से शिक्षित थे। फिर एक दिन जब प्रहलाद की मा ने व्यक्तिगत रूप से लड़के को धुया और उसे पर्याप्त गहने पहनाए तो उन्होंने उसे उसके पिता के सामने पेश किया। पार्ट 21, नारद मुनी ने जारी रखा, मेरे प्रिया राजा युदिश्थिर, हिरनिक शिपू ने प्रहलाद महाराज को अपनी गोद में बिठाया और उनके सिर को सूंगने लगे। उसकी आँखों से नहीं आसु गिर रहे थे और बच्चे के मुस्कुराते हुए चेहरे क को नम कर उसने अपने बेटे से इस प्रकार बात की। पार्ट 22, हिरनिक शिपू ने कहा, मेरे प्यारे प्रहलाद, मेरे प्यारे बेटे, हे दीर घायू, इतने समय से तुमने अपने शिक्षकों से बहुत सी बाते सुनी हैं। अब कृपया मुझे वही दोहराएं जो आपक कमलों की सेवा करना, 16 प्रकार की सामगरी के साथ भगवान की सम्मान जनक पूजा करना, उनकी पूजा करना भगवान, उनका सेवग बन कर, भगवान को अपना सबसे अच्छा दोस्त मानते हुए, और उन्हें सब कुछ समर्पन, दूसरे शब्दों में, शरीर, मन और शब कर लिया है, पार्ट 25, अपने पुत्र प्रहलात के मुख से भक्ती सेवा के ये बचन सुनकर हिरन्यक्षिपू अत्यंत क्रोधित हुआ, उनके हुंट कापते हुए, उन्होंने अपने गुरू शुक्राचार्य के पुत्र शनी से इस प्रकार बात की, पार्ट 26, हे अयोग् पर पापी लोगों में तरह तरह के रोग प्रकट होते हैं, इसी तरह इस दुनिया में जूटे वेश में कई धोके बाज दोस्त हैं, लेकिन अंतता उनके जूटे व्यवहार के कारण उनकी वास्तविक दुश्मनी प्रकट हो जाती है, पार्ट 28, हिरन्यक्षिपू के आध इस प्रकार ब्राह्मन का अपमान करना ठीक नहीं है, पार्ट 29, श्री नारद मुनी ने आगे कहा, जब हिरन्यक्षिपू को शिक्षक से यह उत्तर मिला, तो उन्होंने फिर से अपने पुत्र प्रहलाद को संबोधित किया, हिरन्यक्षिपू ने कहा, हे धूर्थ, हमारे परिवार के सबसे पतित, यदि आपने अपने शिक्षकों से यह शिक्षा प्राप्त नहीं की है, तो आपने इसे कहां प्राप्त किया है, पार्ट 30, प्रहलाद महाराज ने उत्तर दिया, अपनी अनियंत्रित इंद्रियों के कारण, भौतिकवादी जीवन के आदी व्यक् जो भौतिक जीवन का आनन लेने की चेतना में द्रिरता से फंस गए हैं, और जिन्होंने अपने नेताया गुरू के रूप में बाहरी इंद्रिय विशेयों से जुरे एक समान अंधे व्यक्ती को स्वीकार कर लिया है, वे यह नहीं समझ सकते हैं कि जीवन का लक्ष घर लो व्यक्ति के नेत्रित्व में फलदाई श्रम की रिस्सियों से बंदे होते हैं, जो बहुत मजबूत रिस्सियों से बने होते हैं, और वे बार बार जारी रहते हैं। व्यक्ति भौतिक संदूशन से मुप्त हो सकता है। व्यक्ति सेवा में सनलग्न करने के लिए छोड़ दिया है। पार्च शतीस यदिपी प्रहलाद केवल पांच वर्ष का है, इस छोटी सी उम्र में भी उसने अपने पिता और माता के साथ अपने सने ही संबंद को त्याग दिया है। इसलिए वह निश्चित रूप से अविश्वसनिय है। वास्तव में यह बिलकुल भी विश्वास नहीं है कि वह विश्णू के प्रती अच्छा व्यवहार करेगा। पार्ट सेंटीस हालां कि एक औशदिय जड़ी बूटी जंगल में पैदा होने के कारण एक आदमी के समान श्रेनी में नहीं आती है। अगर यह फाइदे मंद है तो इसे बहुत साथधानी से रखा जाता है। इसी प्रकार यदी किसी के परिवार से बाहर का व्यक्ति अनुकूल हो तो उसे पुत्र के समान संरक्षन देना चाहिए। दूसरी और यदी किसी के शरीर का कोई अंग्रोग से ग्रसित है तो उसे कार देना चाहिए ताकि शेष शरीर सुख से रह सके। इसी तरह अपने स् तो अस्वी कार कर दिया जाना चाहिए, भले ही वह अपने शरीर से पैदा हुआ हो। पार 38, जिस प्रकार आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ने में लगे सभी योगियों की अनियंत्रित इंद्रिया शत्रू हैं, उसी प्रकार यह प्रहलाद, जो मित्र प्रतीत होता है, शत्रू है क्योंकि मैं उसे नियंत्रित नहीं कर सकता। इसलिए यह शत्रू चाहे खा रहा हो, बैठा हो या सो रहा हो, उसे हर हाल में मारा जाना चाहिए। सर्वोच व्यक्तित्व का ध्यान कर रहे थे। पार्ट 41 भले ही जिस व्यक्ति के पास पुन्यकारियों में कोई संपत्ती नहीं है, वो कुछ अच्छे कर्म करता है, लेकिन उसका कोई परिनाम नहीं होगा। इस प्रकार राक्षसों के हतियारों का प्रहलाद महाराज पर कोई ठोस प्रभाव नहीं पड़ा क्योंकि वो भौतिक परिस्थितियों से अप्रभावित एक भक्त था और पूरी तरह से भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व का ध्यान और सेवा करने में लगा हुआ था, ज तब से अधिक भैवीत होकर उसे मारने के लिए अन्य उपाय करने लगे। तो वो बहुत चिंता में था कि आगे क्या किया जाए। जिसे कभी भी सीधा नहीं किया जा सकता है क्योंकि वो मेरे दुर्विवहार और अपने स्वामी भगवान विश्नु के साथ अपने संबंध को कभी नहीं बूलता है। पाट 47 मैं देख सकता हूँ कि इस लड़के की ताकत असीमित है क्योंकि उसे मेरी किसी भी सजाका डर नहीं है। वो हमर प्रतीत होता है। इसलिथे मैं उससे बैर के कारण मरूंगा। या शायद ऐसा नहीं होगा। पाट 48 ऐसा सोचकर दैतियों के राजा, उदास और शारीरिक चमक से रहित अपने चेहरे को नीचे की ओर करके चुप रहे। तब शुक्राचार्य के दो पुत्र शनी और अमरक ने उनसे गुप्त रूप से बात की। पाट 49 हे प्रभू, हम जानते हैं कि जब आप केवल अपनी बोहें हिलाते हैं, तो विभिन ग्रहों के सभी सेनापती सबसे अधिक भैबीत होते हैं। बिना किसी सहायक की सहायता के आपने तीनों लोकों पर विजय प्राप्ट कर ली है। इसलिए हम आपके उदास और चिं से गिरफतार करें ताकि वह डर के मारे भाग न जाए। जो भी हो, जब तक वह कुछ बड़ा हो जाता है और हमारे निर्देशों को आत्मसात कर लेता है या हमारे आध्यात्मिक गुरू की सेवा करता है, तब तक वह अपनी बुद्धी में बदल जाएगा। इसलिए चिं सांड और अमरक ने विवस्थित और निरंतर प्रहलाद महाराज को सिखाया, जो बहुत विनम्र और विनम्र थे, सांसारिक धर्म, आर्थिक विकास और इंद्रियत्रिप्ती के बारे में। पार्च चाववन, जब शिक्षक अपने घर के मामलों में भाग लेने के लिए घर जाते थे, तो प्रहलाद महाराज के समान उम्र के छातर उन्हें खेलने के लिए अवकाश के समय का अफसर लेने के लिए बुलाते थे। प्रहलाद महाराज के प्रती बहुत सनही और आदर्निय थे और अपनी कोमल उम्र के कारण बे अपने शिक्षकों के निर्देशों और कारियों से इतने प्रदूशिक नहीं थे जो निंदा द्वैत और शारीरिक आराम से जुड़े थे। इस प्रकार लड़कों ने अपना खेल छोड़कर प्रहलाद महाराज को घेर लिया और उन्हें सुनने के लिए बैट गए। उनके दिल और आखें उस पर्टी की हुई थी, उन्होंने उसे बड़ी गंभीरता से देखा। प्रहलाद महाराज हालांकि एक राक्षस परिवार में पैदा हुए थे, एक महान भक्त थे और वे उनका कल्यान चाहते थे। इस प्रकार उन्होंने उन्हें भौतिकवादी जीवन की वियर्थता के बारे में निर्देश देना शुरू किया। अध्याइ शे प्रहलाद ने अपने आसुरी सहपाथियों को निर्देश दिया यह अध्याइ प्रहलाद महाराज के अपने कक्षा मित्रों को दिये गए निर्देशों का वर्नन करता है। अपने दोस्तों से बात करते हुए, जो सभी राक्षिसों के पुत्र थे, प्रहलाद महाराज ने जोर देकर कहा कि प्रतेग जीव, विशेश रूप से मानव समाज में, जीवन की शुरुआत से ही आध्यात्मिक प्राप्ती में रुची होनी चाहिए। कोई गलत सोच सकता है, हमारे जीवन की शुरुआत में हम भौतिक सुविधाओं का आनंद ले और बुरापे में हम क्रिशन भावनाभावित हो सकते हैं। इस तरह के भौतिकवादी विचार हमेशा बेकार होते हैं क्योंकि बुरापे में किसी को आध्यात्मिक जीवन शैली म में प्रशिक्षित नहीं किया जा सकता है। इसलिए जीवन की शुरुआत से ही व्यक्ति को भक्ती सेवा में सनलग्न होना चाहिए। श्रावन, कीर्तन, विश्नु एच। यह सभी जीवों का करतव्य है। बहुत एक शिक्षा प्रकृती के तीन गुनों से संक्रमित है ले व्यक्ति आध्यात्मिक जीवन की विधा को समझने में सक्षम होगा। गतिविदी के इस तरीके को स्विकार करने में भौतिक योग्यता की कोई आवश्यक्ता नहीं है। प्रहलाद महाराज के कक्षा मित्रों द्वारा प्रहलाद महाराज की बात सुनने के बाद उन्होंन में बच्पन की कोमल उम्र से अन्य सभी कारियों को छोड़कर भक्ती सेवा की गतिविद्यों का अभ्यास करने के लिए मानव शरीर शायद ही कभी प्राप्थ होता है और अन्य शरीरों की तरह हस्थाई होते हुए भी यह सार्थक है क्योंकि मानव जीवन में कोई भक्ती सेवा कर सकता है सच्ची भक्ती की थोड़ी सी मात्रा भी व्यक्ती को पूर्न पूर्न ता प्रदान कर सकती है पार्ट दो जीवन का मानव रूप किसी को घर लोटने का मौका देता है वापस भगवान के पास इसलिए प्रतेग जीव को विशेश रूप से मानव जीवन में भगवान विश्णू के चरंग कमलों की भक्ती में सनलगन होना चाहिए यह भक्ती सेवा स्वाभाविक है क्योंकि भगवान विश्णू भगवान के सरवोच व्यक्तित्वत सबसे प्यारे आत्मा के स्वामी और अन्य सभी जीवों के शुबचिन तक है पाठ तीन प्रहलाद महाराज ने जारी रखा मेरे प्यारे दोस्तों आसुरी परिवारों से पैदा हुए शरीर के संपर्ख से इंद्रियों के संदर्व में अनुभव किया गया सुख किसी के पिछले फलदाई गतिविद्यों के अनुसार जीवन के किसी भी रूप में प् बिना किसी वास्तविक लाप के यदि किसी के प्रयास कृष्ण भावनामृत की ओर निर्देशित होते हैं तो वो निश्चित रूप से आत्मसाक्षातकार के आध्यात्मिक मंच को प्राप्त कर सकता है आर्थिक विकास में स्वयम को शामिल करने से ऐसा कोई लाब नहीं है पार 5 इसलिए भौतिक अस्तित्व में रहते हुए भवम अशृत एक व्यक्ति को गलत और सही में अंतर करने के लिए पूरी तरह से सक्षम व्यक्ति को जीवन के उचितम लक्षे को प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए जब तक कि शरीर मोटा और मजबूत हो और घटन से शर्मिंदा न हो पार्ट शे प्रतेक मनुश्य के जीवन की अधिक्तम अब दी सौ वर्ष होती है लेकिन जो अपनी इंड्रियों को नियंत्रित नहीं कर सकता उसके लिए आदे वर्ष पूरी तरह से नश्ट हो जाते हैं क्योंकि रात में वह ग्यान से आच्छादित होकर 12 गंटे सोता है इसलिए ऐसे व्यक्ति का जीवन काल केवल 50 वर्ष का होता है पार्ट साथ बच्पन के ननहे मुन्नों में जब हर कोई हत्प्रभ होता है तो 10 साल बीच जाते हैं इसी तरह लड़क्पन में खेल कूद में लगा हुआ एक और 10 साल बीच जाता है इस तरह 20 साल बरबाद हो जाते हैं इसी प्रकार व्रिधावस्था में जब कोई व्यक्ति अशक्त होता है यहां तक भौतिक गतिविद्यों को करने में भी असमर्थ होता है तो वो एक और 20 वर्ष व्यर्प में व्यतीत करता है पार्ट आठ जिसका मन और इंद्रिया अनियंत्रित हैं व ग्रिहस्थ जीवन में आसक्त होकर स्वयम को मुक्त कर सकता है एक सनलग्म ग्रिहस्थ अपने परिवार पत्नी बच्चों और अन्य रिष्टेदारों के लिए सनेंकी रिस्सियों से बहुत मजबूती से बंधा होता है पार्ट दस्ध धन इतना प्रिय है कि व्यक्ति धन को शहत से भी मीठा समझता है इसलिए विशेश रूप से ग्रिहस्थ जीवन में धन संचय करने की इच्छा को कौन छोड़ सकता है चोर पेशेवर नौकर सैनिक और व्यापारी अपनी जान जोखिम में डाल कर भी पैसा कमाने की कोशिश करते हैं ग्रंद 11-13 एक व्यक्ति जो हमेशा उनके चित्रों से भरा रहता है वो अपना जुराव कैसे छोर सकता है विशेश रूप से एक पत्नी हमेशा बहुत रयालू और सहान भूतिपूर्ण होती है और हमेशा अपने पती को एकांट स्थान पर प्रसंद करती है इतनी प्यारी और सनही पत्नी की संगती को क बेटी अपने पता को विशेश रूप से प्यारी होती है और अपने पती के घर में रहते हुए वो हमेशा उसके दिमाग में रहती है उस संग को कौन छोर सकता है इसके अलावा घरेलू मामलों में घरेलू फनीचे के कई सजाए गए सामान होते हैं साथ ही जानवर और नौ स्थितियों से बंधा हुआ है कोई कैसे बच सकता है पार 14 जो बहुत आसक्त है वह यह नहीं समझ सकता कि वह अपने परिवार के भरन पोशन के लिए अपना बहुमूले जीवन बरबाद कर रहा है वह यह समझने में भी विफल रहता है कि मानव जीवन का उद्देश्य पर होता है वह भौतिक अस्तित्व के तरीके के लिए अरुची विक्सित नहीं करता है पार 15 यदि कोई व्यक्ति भी परिवार के भरन पोशन के कर्तवियों से जुड़ा हुआ है और अपनी इंद्रियों को नियंत्रित करने में असमर्थ है तो उसके हृदय का मूल धन संचय क करने में डूबा रहता है यदिपी वह जानता है कि जो दूसरों का धन लेता है उसे सरकार के कानून द्वारा दंडित किया जाएगा और मृत्यू के बाद यम्राज के कानूनों द्वारा वह धन अर्जित करने के लिए दूसरों को धोखा देना जारी रखता है पार 16 है मे अप्धारना में अपने परिवारों को जीवन की आवर्शिक ताएं प्रदान करने में लगे रहते हैं वे आध्यात्मिक ज्यान लेने में असमर्थ हैं इसके बजाए वे भ्रमित हैं और अग्यानता से दूर है पार 17-18 मेरे प्यारे दोस्तों है राक्षिसों के पुत्रों यह निश्चित है कि भगवान के परम व्यक्तित्व के ग्यान से रहित कोई भी व्यक्ति किसी भी समय या किसी भी देश में अपने आपको भौतिक बंधन से मुक्त नहीं कर पाया है बलकि जो लोग भगवान के ग्यान से वंचित हैं वे भौतिक नियमों से बंधे हैं वे इस तरह वे भौतिक बंधन में फंद जाते हैं। जो लोग जीवन की इस अभधारना के बहुत अधिक आदी हैं, उन्हें राक्षस कहा जाता है। इसलिए, यदि भी आप राक्षसों के पुत्र हैं, ऐसे व्यक्तियों से अलग रहें और सभी देवताओं के मूल भगवान, नारायन की शरनले, क्योंकि नारायन के भक्तों के लिए अंतिम लक्ष भौतिक अस्तित्व के बंधन से मुक्ती है। डॉट, पाट उन्नीस, मेरे प्यारे राक्षसों के पुत्र, भगवान के सरवोच व्यक्तित्व, नारायन, सभी जीवों के पिता मूल परमात्मा हैं। नतीजतन उन्हें प्रसंद करने या किसी भी परिस्थिती में उनकी पूजा करने में कोई बाधा नहीं है, चाहे कोई बच्चा हो या बोडा। जीवों और भगवान के परम व्यक्तित्व के बीच संबंध हमेशा एक तथ्य है, और इसलिए भगवान को प्रसंद करने में कोई कठिनाई नहीं है, ग्रंध 20-23 भगवान का सर्वोच व्यक्तित्वत सर्वोच नियंत्रक्प जो अच्यूक और अथक है, जीवन के विभिन रूपों में मौजूद है, जर जीवों स्थावर्थ से, जैसे की पौधे, ब्रमा तक सभसे प्रमुप जीवित प्रानी, व वे दिव्य परमात्मा भी हैं, जो सभी कारणों का कारण है, जो सभी जीवों के दिलों के केंद्र में परियवेक्षक के रूप में मौजूद हैं, वह वह है जो व्याप्त है और सर्वव्यापी परमात्मा के रूप में इंगित किया गया है, लेकिन वास्तव में उसे इं प्रतीत होता है पार्थ 24 इसलिए राक्षसों से पैदा हुए मेरे प्यारे युवा मित्रों खृपया इस तरह से कार्य करें की परम भगवान जो भौतिक ज्यान की अब्धारना से परे हैं संतुष्ट होंगे अपने आसुरी स्वभाव को त्यागें और शत्रुता या द्व को संतुष्ट किया है जो सभी कारणों का कारण है सब कुछ का मूल स्रोत है भगवान असीमित आध्यात्मिक गुनों के भंडार है इसलिए भक्तों के लिए जो भौतिक प्रकृति के गुनों से परे हैं धर्म आर्थिक विकास इंद्रियत्रिप्ति और मुक्ति के सिध्ध का पालन करने का क्या फाइदा है जो सभी प्रकृति के गुनों के प्रभाव में स्वता ही प्राप्त हो जाते हैं हम भक्त हमेशा भगवान के चरंग कमलों की महिमा करते हैं और इसलिए हमें धर्म, काम, अर्थ और मोक्ष के संदर्व में कुछ भी मांगने की आवश्यक्त समारो, तर्प, कानून और व्यवस्था का विज्ञान और अपनी आजीविका कमाने के विभिन साधन ये वेदों में अध्यन के बाहरी विशे हैं और इसलिए मैं उन्हें भौतिक मानता हूँ हाला कि मैं भगवान विश्णू के चरंग कमलों के प्रती समर्पन को दिव्य मानता हूँ पाठ 27 नारायन भगवान के सरवोच व्यक्तितवत सभी जीवों के शुबचिंतक और मित्र पने पूर्ग में महान संत नारत को इस दिव्य ग्यान की व्याख्या की थी नारत जैसे संत की दया के बिना इस तरह के ग्यान को समझना बेहर्द मुश्किल है लेकिन ग्यान जिसे भागवत धर्म कहा जाता है उनरता वैग्यानिक है यह तर्क और दर्शन पर आधारित है और सभी भौतिक संदूशन से मुप्त है ग्रंट 29-30 राक्षसों के पुत्रों ने उत्तर दिया प्रिय प्रहलाद शुक्राचार्य के पुत्र शनी और अमरक के अलाव प्रिय मित्र सबसे सज्जन क्या आप क्रिपया समझाएंगे कि आपके लिए नारत को सुनना कैसे संभव था क्रिपया इस संबंद में हमारी शंकाओं को दूर करें अध्याय साथ प्रहलाद ने गर्ब में क्या सीखा इस अध्याय में अपने वर्ग मित्रों राक्षसों के पुत्रों की शंकाओं को दूर करने के लिए प्रहलाद महाराज कहते हैं कि कैसे अपनी मा के गर्भ में उन्होंने नारद मुनी के मुख से सुना था जिन्होंने उन्हें भागवत धर्म का उब्देश दिया था। जब वे कैयादू को स्वर्गिय ग्रहों पर ले जा रहे थे वे नारद मुनी से मिले जिन्होंने उन्हें उसे ले जाने से रोग दिया और हिरन्यकर्शप के लोटने तक उसे अपने आश्रम में ले गए। पीवन की शारीरिक अबधारना से उपर का कोई भी व्यक्ती शुद्व है और दिविग्ञान प्राप्त कर सकता है। यह दिविग्ञान भक्ती सेवा है और प्रहलाद महाराज ने अपनी माता के गर्द में रहते हुए नारद मुनी से भक्ती सेवा में निर्देश सबीका करता निए सर्वोचव भगवान की शरन लेना और इस प्रकार सभी भौतिक एक्षाओं से मुख्त होना है भ्यक्ति चाहे इस भौतिक स्थिती में स्थित हो वह सपूरमता को प्राप्त कर सकता है भक्ति सेवा तपस्या तपस्या रहसेवादी योग या धर्म प्रायन की भौतिक गतिविदियों पर निर्भर नहीं है। ऐसी संपत्ति के बिना भी कोई शुद्ध भक्त की दया से भक्ती सेवा प्राप्त कर सकता है। पार एक नारद मुनी ने कहा यदिपी प्रहलाद महाराज का जन्म असुरों के परिवार में हुआ था। बेसभी भक्तों में सबसे महान थे। असुरों के अपने वर्ग मित्रों से इस प्रकार पूछ ताच करने के बाद उन्हें मेरे द्वारा कहे गए शब्दों की याद और उन्होंने अपने दोस्तों को इस प्रकार उत्तर दिया। पार्ट दो प्रहलाद महाराज ने कहा जब हमारे पिता हिरनियक शिपू घोर तपस्या करने के लिए मंदराकला परवत पर गए उनकी अनुपस्तिती में राजा इंद्र के नेत्रित्व में देवताओं ने य ऐसा कहकर राजा इंद्र के नेत्रित्व में देवताओं ने राक्षसों से लड़ने की व्यवस्ता की। पार्ट चार माइनस पांच जब एक के बाद एक मारे जा रहे दैतियों के महान नेताओं ने युद्ध में देवताओं के अभूत पूर्ध परिश्रम को देखा तो पार्ट 6 विजी देवताओं ने राक्षसों के राजा हिरन्यक्षिपू के महल को लूट लिया और उसके भीतर सब कुछ नश्ट कर दिया। तब स्वर्ध के राजा इंद्र ने मेरी माता रानी को गिरपतार कर लिया। परम सौभागेशाली या पवित्र स्त्री दूसरे की पत्नी है। आपको उसे तुरंत रिहा करना चाहिए। पार्ट ग्यारा जब महान संत नारद मुनी ने इस प्रकार कहा था। राजा इंद्र ने नारद के वच्चनों का सम्मान करते हुए तुरंत मेरी मां को रिहा कर दिया। मेरे भगवान के भक्त होने के कारण सभी देवताओं ने उसकी परिक्रमा की। फिर वे अपने स्वर्गिय राज्य में लौट आए। पार्ट बारह प्रहलाद महाराज ने जारी रखा, महान संत नारद मुनी मेरी मां को अपने आश्रम में लाए और उन्हें सभी सुरक्षा का आश्वासन देते हुए कहा, मेरे प्यारे बच्चे कृपया अपने पती के आने तक मेरे आश्रम में रहें। पार्ट तेरह देवर्शी नारद के निर्देशों को स्वीकार करने के बाद मेरी मां किसी भी दिशा से डर के बिना उनकी देखभाल में रही, जब तक की मेरे पिता, दैतियों के राजा, उनकी कठोर तपस्या से मुक्त नहीं हो गए थे। पार्ट 14, मेरी मां, गर्भवती होने के कारण, अपने ब्रून की सुरक्षा चाहती थी और अपने पती के आने के बाद बच्चे को जन्म देना चाहती थी। इस प्रकार वह नारद मुनी के आश्रम में रही, जहां उन्होंने बड़ी भक्ती के साथ नारद मुनी की सेवा की। इसलिए मैं उन्हें नहीं बूल सका। विकास्प परिवर्तन, घट और फिर मृत्यू, भौतिक शरीर, जो विबिन परिस्थितियों में आत्मा द्वारा प्राप्त किया जाता है, समान परिवर्तनों से गुजरता है। हालां कि आत्मा की आत्मा के लिए इस तरह के कोई बदलाव नहीं है। ग्रंट 19-20 आत्मा सर्वोच भगवान या जीवों को संदर्वित करता है। वे भवतिक परिवर्तन से मुक्त हैं, वे स्वयम प्रकाशित हैं, वे सभी कारणों के कारण हैं और वे सर्वव्यापी हैं। उनका भवतिक शरीर से कोई लेना देना नहीं है और इसलिए वे हमेशा खुले रहते हैं। इन दिव्य गुनों के साथ, जो वास्तव में सीखा जाता है, उसे जीवन की ब्रामक अवधारना को छोड़ देना चाहिए, जिसमें वो सोचता है, मैं यह भवतिक शरीर हूँ, और इस शरीर के साथ संबंध में सब कुछ मेरा है। इसी तरह आध्यात्मिक रूप से उन्नत व्यक्ति यह समझ सकता है, और इस प्रकार आध्यात्मिक ज्यान की खेती करके वो आध्यात्मिक जीवन में पूर्मता प्राप्त कर सकता है। भगवान की आठ अलग अलग भौतिक उर जाएं, भौतिक प्रकृति के तीन रूप और सोला परिवर्तन, ग्यारा इंद्रियां और प्रित्वी और जल जैसे पांच स्थूल भौतिक तत्व इन सभी के भीतर एक आध्यात्मिक आत्मा परिवेक्षक के रूप में इसलिए सभी महान आचारियों ने निशकर्ष निकाला है कि व्यक्तिगत आत्मा इन भौतिक तत्वों द्वारा बद्ध है। नाश से गुज्रने वाली सभी चीजों से अंतर के संदर्व में विशलेशन आत्मा का ध्यान के माध्यम से शुद्ध मन के साथ आत्मा की खोच करनी चाहिए। 25 बुद्धी को गतिविदी की तीन आवस्थाओं में देखा जा सकता है जागरत, स्वपन और गहरी नीन्द। जो व्यक्ति इन तीनों को मानता है उसे मूल गुलू शासत पूर्ण पुरुशोत्तम भगवान माना जाता है। 25 जिस प्रकार वायू की उपस्थिती को उसकी सुगंध से समझा जा सकता है उसी प्रकार भगवान के परम व्यक्तित्व के मार्ग दर्शन में व्यक्ति बुद्धी के इन तीन विभागों द्वारा जीवित आत्मा को समझ सकता है। 25 जिस प्रकार व्यक्तित्व को अवान्शित और अस्थाई माना जाना चाहिए। प्रक्रिया कर्तव्यों का प्रदर्शन है जिसके द्वारा सर्वोच भगवान के लिए प्रेम विक्सित होता है। 35-31 व्यक्ति को सच्चे आध्यात्मिक गुरू को स्विकार करना चाहिए और बड़ी भक्ती और विश्वास के साथ उनकी सेवा करनी चाहिए। किसी के पास जो कुछ भी है उसे आध्यात्मिक गुरू को अर्पित करना चाहिए। इस प्रकार प्रतेग जीव को उस जीव की स्थिती या अभिव्यक्ति के अनुसार सम्वान देना चाहिए। पार्ट तैंतीस इन गतिविधियों जैसा की उपर उलेक किया गया है से व्यक्ति काम्ठ, क्रोध, लोग, व्रम, पागलपन और इरश्या जैसे शत्रूओं के प्रभाव को कम करने में सक्षम होता है और इस प्रकार स्थित होने पर कोई भगवान की सेवा कर सकता है। इस तरह व्यक्ति निश्चित रूप से भगवान के परम व्यक्तित्व की प्रेमाई सेवा के मंच को प्राप्त करता है। इस प्रकार वह अपने दिवे आनंद को व्यक्त करता है। पाठ पैंतिस जब कोई भगवान के प्रेतवादित व्यक्ति की तरह हो जाता है तो वह हसता है और बहुत जो से भगवान के गुनों का जाप करता है। से मुक्त हो जाता है क्योंकि वह लगातार भगवान की लीलाओं के बारे में सोचता है और क्योंकि उसका मन और शरीर आध्यात्मिक गुनों में परिवर्तित हो गया है। उसकी गहन भक्ति के कारण उसकी अग्यानता, भौतिक चेतना और सभी प्रकार की भौतिक इच्छाएं पूरी तरह से जलकर राख हो जाती है। यह वह चरण है जिस पर कोई भगवान के चरण कमलों की शरण प्राप्त कर सकता है। अशूरों के पुत्र तुरंध ध्यान करना शुरू करें और सभी के दिल में परमात्मा की पूजा करें। और भगवान की पूजा करने में कोई कठिनाई नहीं है। तो फिर लोगों को उनकी भक्ति सेवा में क्यों नहीं लगना चाहिए? वे इंद्रियत्रिप्ती के लिए अनावश्यक रूप से कृत्रिम सामगरी तयार करने के इतने आदी क्यूं है पाट 49 किसी का धंद सुंदर पतनी और महिला मित्रिप किसी के बेटे और बेटियां उसका निवास अपने घरेलू जानवर जैसे गाए हाथी और घोरे किसी का खजाना आर्थिक विकास और इंद्रियत्रिप्ती वास्तव में यहां तक वो जीवन भी जिसमें कोई इन सभी भ अंता चलता है कि महान यग्य करने से व्यक्ति स्वयं को स्व ग्रहों तक उठा सकता है हाला कि यद्यपी स्व ग्रहों पर जीवन पृत्वी पर जीवन की तुलना में सगरों और हजारों गुना अधिक आराम डायक है स्वर्गिय ग्रह शुध निर्मलम नहीं है या भौतिक अस्तित्व के कलंग से मुक्त नहीं है स्वर्गिय ग्रह भी अस्थाई हैं और इसलिए वे जीवन का लक्ष नहीं है हाला कि भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व को कभी भी शराब के नशे में देखा या सुना नहीं गया है नतीजतन अपने स्वयम के लाव और आत्मसाफशातकार के लिए आपको भगवान की पूजा बहुत भक्ती के साथ करनी चाहिए जैसा की प्रकट शास्त्रों में वर्नित है पार्ट 41 एक भौतिकवादी व्यक्ति अपने आपको बुद्धी में बहुत उन्नत समझकर लगातार आर्थिक विकास के लिए कार्य करता है लेकिन बार-बार जैसा की वेदों में कहा गया है वो भौतिक गतिविधियों से निराश होता है चाहे वह इस जीवन में हो या अगले जन्द में वास्तव में जो परिनाम प्राप्त होते हैं वे अनिवार ये रूप से उनित शाओं के विप्रीत होते हैं पार्ट 42 इस भौतिक संसार में प्रत्य एक भौतिकवादी सुख प्राप्त करना चाहता है और अपने संकट को कम करना चाहता है और इसलिए वह उसके अनुसार कार्य करता है वास्तव में हालांकि जब तक कोई खुशी के लिए प्रयास नहीं करता है तब तक वह खुश रहता है जैसे ही कोई सुख के लिए अपनी गतिविद्यों को शुरू करता है उसके संकट की स्थिती शुरू हो जाती है पार्ट तैंतालीस एक जीव अपने शरीर के लिए आराम चाहता है और इस उद्देश्य के लिए कई योजनाए बनाता है लेकिन वास्तव में शरीर दूसरों की संपत्ती है दरसल नाश्वान शरीर जीव को गले लगाता है और फिर उसे छोड़ देता है पार्ट चौवालीस चून की शरीर ही अंततामल या मिटी बनने के लिए है तो शरीर से संबंधित सामगरी का क्या अर्थ है जैसे पत्निया, निवास, धन, बच्चे, रिष्टेदार, नौकर, दोस्त, राज्यक, खजाने, जानवर और मंत्री वे अस्थाई भी हैं, इसके बारे में और क्या कहा जा सकता है? पार्ट पैंतालीस जब तक शरीर है तब तक यह सब सामान बहुत निकट और प्रिय है, लेकिन जैसे ही शरीर नश्ठ हो जाता है, शरीर से संबंधित सभी चीजे भी समाप्थ हो जाती हैं अतावास्तव में इनका इनसे कोई लेना देना नहीं है, परन्तु अग्यान के कारण मनुश्य इन्हे मूलिवान मान लेता है शाश्वत सुप के सागर की तुलना में वे सबसे तुच्छ हैं, शाश्वत जीव के लिए ऐसे तुच्छ संबंधों का क्या उप्योग है? जीव की वास्तविक गतिविद्यों में वास्तविक रुची क्या है, जिसके परिनामस्वरूप कठिनाई और दुख होता है पार्ट 47, जीव जिसने अपने पिछले फलदाई कारियों के कारण अपना वर्तमान शरीर प्राप्त किया है, इस जीवन में अपने कारियों के परिनामों को समाप्त कर सकता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वह भौतिक शरीरों के बंधन से मुप्त हो गया है जीव एक प्रकार का शरीर प्राप्त करता है और उस शरीर के साथ क्रिया करके वह दूसरा शरीर बनाता है, इस प्रकार वह अपने घोर अग्यान के कारण बार बार जन्म और मृत्यू के माध्यम से एक शरीर से दूसरे शरीर में स्थानांतरित होता है पार्ट अर्टालीस आध्यात्मिक जीवन में उन्नती के चार सिध्धान्त, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष सभी भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के स्वभाव पर निर्भर करते हैं इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, भगतों के नक्षे कदम पर चलो, इच्छा के बिना, पूरी तरह से सर्वोच भगवान के स्वभाव पर निर्भर रहें, भगती सेवा में उनकी परमात्मा की पूजा करें पाट उन्चास्ट भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व, हरी, सभी जीवों की आत्मा और परमात्मा हैं प्रतेग जीव जीवात्मा और भौतिक शरीर के रूप में उनकी उर्जा का प्रकटी करन है इसलिए भगवान सबसे प्रिय हैं और वे सर्वोच नियंत्रक हैं मेरे प्यारे दोस्तों हे राक्षसों के पुत्र आप पूर्म राहमन, देवता या महानसंद बनकर या शिश्टाचार या विशाल विद्या में पूर्म रूप से अच्छे बनकर भगवान के परम व्यक्तित्व को खुश नहीं कर सकते इन में से कोई भी योग्यता भगवान के आनंद को जगा नहीं सकती है नहीं दान, तपस्या, यग्या, स्वच्छता या व्रत से कोई भगवान को संतुष्ट कर सकता है भगवान तभी प्रसन होते हैं जब उनकी उनके प्रती अडिग आनन्य भक्ति होती है सची भक्तिमय सेवा के बिना सब कुछ केवल दिखावा है पाठ तिरपन, मेरे प्यारे दोस्तों, राक्षसों के पुत्र, जिस तरह से कोई खुद को देखता है और अपनी देख भाल करता है उसी तरह से भगवान के सरवोच अव्यक्तित्व को संतुष्ट करने के लिए भक्ति सेवा में लग जाते हैं जो हर जगह सभी जीवों की परमात्मा के रूप में मौजूद है पार्च चाववन, हें मेरे दोस्तों, हें राक्षसों के पुत्र, आप, यक्ष और राक्षस, बुद्धिमान महिलाएं, शूद्र और चरवाहे, पक्षी, निचले जानवर और पापी जीव सहित हर कोई अपने मूल, शाषवत आध्यात्मिक जीवन को पुनर जीवित कर स जैसा की सभी प्रकट शास्त्रों में बताया गया है। बहुत दर्ते थे की लड़के अधिक से अधिक भगवान के प्रती समर्पित हो जाएंगे। असहाय अवस्था में, वे हिरन्यक शिपू के पास पहुँचे और प्रहलाद के उगदेश के प्रभाव का विस्तार से वर्नन किया। यह सुनकर हिरन्यक शिपू इतना क्रोधित था कि प्रहलाद महाराज उसके चरनों में गिर गए और उन्हें शांत करने के लिए बहुत सी बाते कही। लेकिन वो अपने आसुरी पिता को संतुष्ट करने में असफल रहे। जितना अधिक प्रहलाद महाराज ने भगवान के सरवोचव व्यक्तित्व की महिमा की उतना ही क्रोधित और उत्तेजित राक्षस बन गया। हिरन्यक्षिपू ने अपने वैशनव पुत्र से पूचा की क्या उसका भगवान महल के स्टंबों के भीतर मौजूद है और प्रहलाद महाराज ने तुरंत स्विकार किया की चून की भगवान हर जगह मौजूद हैं, बेबी स्टंबों के भीतर मौजूद थे। जब हिरन्यक्षिपू ने अपने छोटे बेटे से इस दर्शन को सुना तो उन्होंने लड़के के बयान को सिर्फ एक बच्चे की बात के रूप में लिया और अपनी मुठ़्ी से खंभे पर जबर्दस्ती प्रहार किया। जैसे ही हिरन्यक्षिपू ने स्तंब पर प्रहार किया, वहां एक करकश ध्वनी हुई. पहले तो राक्षसों के राजा हिरन्यक्षिपू को स्तंब के अलावा और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन प्रहलाद के कतन की पुष्टी करने के लिए भगवान नर सिंग, आधा सिंग और आधा मनुष्य के रूप में अपने अध्वुत अबतार में स्तंब से बाहर आए. हिरन्यक्षिपू तुरंट समझ सकता था कि भगवान का असाधारन रूप से अध्वुत रूप निश्चित रूप से उसकी मृत्यू के लिए था, और इस प्रकार वो खूनों से छेद कर मार डाला. भगवान ने न केबल राक्षिसों के राजा हिरन्यक्षिपू को मार डाला, बल्कि उनके कई अन्याईयों को भी मार डाला. जब लड़ने के लिए और कोई नहीं था, भगवान क्रोध से गरचते हुए हिरन्यक्षिपू के सिंघासन पर बै गंधर्व, चारण, यक्ष, किमपुरुष, वैतालिक, किन्नर और कई अन्य प्रकार के प्रानी शामिल थे. मानव रूप, बेसभी भगवान के परम व्यक्तित्व से दूर नहीं खड़े थे और भगवान से प्रार्थना करने लगे, जिनकी आध्यात्मिक चमक शांदार जब बेसिंघासन पर बैठे थे. पार एक, नारद मुनी ने जारी रखा, राक्षसों के सभी पुत्रों ने प्रहलाद महाराज के दिव्य निर्देशों की सराहना की और उन्हें बहुत गंभीरता से लिया. उन्होंने अपने शिक्षकों, सांड और अमरक द्वारा दिये गए भौतिकवादी निर्देशों को खारिच कर दिया. पार दो, जब शुक्राचार्य के पुत्र शनी और अमरक ने देखा कि सभी छात्र, राक्षसों के पुत्र प्रहलाद महाराज की संगती के कारण क्रिश्न भावनामृत में उन्नत हो रहे थे, विदर गए. उन्हों पुत्र प्रहलाद को मारने का फैसला किया. हिरन्यक्षिपू स्वभाव से बहुत क्रूर था और अपमानित महसूस करते हुए, वह किसी के पैर से कुछले गए सांप की तरह फुफकार ने लगा. उनका पुत्र प्रहलाद शांत, सौम्य और सौम्य था, उसकी इंद्रिया नियंत्रन में थी, और वह हिरन्यक्षिपू के सामने हाथ जोड कर खड़ा था. प्रहलाद की उम्र और व्यवहार के अनुसार उसे दंडित नहीं किया जाना था. फिर भी हिरन्यक्षिपू ने घूर कर कुटल आखों से उसे निमनलिखित कथोर शब्दों से फटकार लग पार्ट पांच, हिरन्यक्षिपू ने कहा, है परिवार के सबसे निर्दई, सबसे ना समझ विग्न करता, है मानव जाती के निमनतम, आपने शासन करने की मेरी शक्ती का उलंगन किया है, और इसलिए आप एक जिद्दी मूर्ख हैं. आज मैं तुम्हें यम्राज के यहां भेजूंगा. पार्ट शे, मेरे पुत्र प्रहलाद, हे धूर्ट, आप जानते हैं कि जब मैं प्रोधित होता हूँ तो तीनों लोकों के सभी ग्रह अपने प्रमुक शासकों के साथ कांपते हैं. आप जैसा धूर्ट किसकी शक्ती से इतना निर्भीक हो जाता है कि आप नि सेबल आपकी या मेरी ताकत है, बलकि सभी के लिए एक मात्र ताकत है. उसके बिना किसी को कोई बल नहीं मिल सकता. चाहे गती हो या नहीं, श्रेश्ठ हो या हीन, भगवान ब्रमा सहित हर कोई, भगवान के सर्वोचर व्यक्तित्व की शक्ती द्वारा नियंत्रित होता है पार्ट आठ भगवान का सर्वोचर व्यक्तित्व जो सर्वोचर नियंत्रक और समय कारक है, इंद्रियों की शक्ती, मन की शक्ती, शरीर की शक्ती और इंद्रियों की महत्वपूर्ण शक्ती है. उसका प्रभाव असीमित है, बेसभी जीवों में सर्वश्रेश्ठ हैं, भ नहरिदय में शत्रों और मित्रों में भेदना करना, अपने मन को सभी के प्रती सम्रूप बनाएं। अनियंत्रित और पद्वरश्ट मन के सिवाए इस संसार में कोई शत्रों नहीं है। जब कोई सभी को समानता के मंच पर देखता है, तो वो पूरी तरह से भगवान की विजय प्राप्त की है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति छे शत्रों पर विजय प्राप्त करता है और सभी जीवों के प्रती संभाव रखता है, तो उसके लिए कोई शत्रों नहीं है। अग्यानता में ही शत्रों की कल्पना की जाती है। पार्ट ग्यारा, हिरन्यक शिपू न मरने वाले हैं। पार्ट बारह, है सबसे दुर्भाग्यपूर्ण प्रहलाद, आपने हमेशा मेरे अलावा एक सर्वोच सक्ता का वर्नन किया है, एक सर्वोच व्यक्ति जो हर चीज से उपर है, जो सभी का नियंतरक है, और जो सर्वव्यापी है। लेकिन वह कहा है, यदि वह सर्वत्र है, तो मेरे सम्मो के स्तंब में उपस्थित क्यों नहीं है। पार्ट तेरह, क्योंकि तुम बहुत बखवास कर रहे हो, मैं अब तुम्हारा सिर्थ तुम्हारे शरीर से अलग कर दूँगा। अब मैं देखता हूं कि आपका परम पूज्य भगवान आपकी र अलवार उठाई, अपने शाही सिंधासन से उठ खड़ा हुआ, और बड़े क्रोध से स्तंब पर अपनी मुठी मार ली। पार्ट पंद्रह तभी खंवे के भीतर से एक भयानक आवाज आई, जो ब्रमान के आवरं को चकनाचूर करती हुई दिखाई दी। आवाज सुनकर, राक्षसों के अन्यनेता डर गए, उनमें से कोई भी सभा में उस ध्वनी की उत्पत्ती का पता नहीं लगा सका। जब हिरन्यक्षिपू ने ध्वनी के स्रोत को खोजने के लिए चारों ओर देखा, तो भगवान का वहद भुत रूप, जो न तो मनुश्य था और नहीं सिंग स्टम से निकला। हिरन्यक्षिपू ने आश्चर्य से पूछा, यह कौन सा प्राणी है जो आधा आदमी और आधा शेर है, ग्रंट 19-22, हिरन्यक्षिपू ने भगवान के रूप का अध्यन किया, यह तै करने की कोशिश कर रहा था कि उनके सामने खड़े नरसिंगरेव का रूप कौन था। भगवान का रूप उनकी क्रोधित आँखों के कारण अत्यंद भयानक था, जो पिगले हुए सोने के समान था, उसका चमकता हुआ या, जिसने उसके भईभीत चेहरे के आयामों का विस्तार किया, उसके घातक दांत, और उसकी उस्तरा नुकीली जीब, जो द्वंद उसकी चाती चौडी थी, उसकी कमर पतली थी, और उसके शरीर पर बाल चांद की किरनों के समान सफेद थे, उनके हथियार, जो सैनिकों के जुनक के समान थे, सभी दिशाओं में फैल गए क्योंकि उन्होंने अपने शंक, डिस्क, कलप, कमल और अन्य प्राकृतिक हथियार दाठी उठाकर भगवान पर हाथी की तरह हमला किया। पर अपने कलप से हमला किया और उन्हें पीतना शुरू कर दिया। हाला कि भगवान नरसिंगदेव ने अपने कलप के साथ महान राक्षस को पकर लिया, जैसे की गरूर एक महान सांप को पकर सकते थे। पार्ट 26 है युदिष्टिर भरत के महान पुत्र जब भगवान नरसिंगदेव ने हिरिन्यक शिपू को अपने हाथ से फिसलने का मौका दिया। जैसे गरूर कभी कभी सांप के साथ खेलते हैं और उसे अपने मूँ से फिसलने देते हैं, देवता जिन्होंने अपना निवास खो दिया था और जो छिपे हुए थे राक्षसों के डर से बादलों के पीछे उस घटना को बहुत अच्छा नहीं माना। दरसल वे परेशान थे, पार्ट 27 जब हिरन्यक शिपू को नरसिंगदेव के हाथों से मुक्त किया गया तो उसने जूटा सोचा कि भगवान उसके पराक्रम से डरते हैं, इसलिए युद्ध से थोड़ा आराम करने के बाद उसने अपनी तलवार और धाल ली और फिर से बाज की गती से हिरन्यक शिपू कभी आकाश में और कभी प्रित्वी पर चला गया, नरसिंगदेव की हंसी के डर से उसकी आँखें बंध हो गई पार्ट उन्तीस, जैसे सांप एक चुहे को पकड़ लेता है या गरुन एक बहुत ही जहरीले सांप को पकड़ लेता है, भगवान नरसिंगदेव ने हिरन्यक शिपू को पकड़ लिया, जिसे राजा इंद्र के वज्र से भी नहीं छेड़ा जा सकता था जब हिरन्यक शिपू ने अपने अंगों को इधर, उधर और चारों और घुमाया, पकड़े जाने से बहुत पीड़ित, भगवान नरसिंगदेव ने राक्षस को अपनी गोद में रखा, उसे अपनी जानगों से सहारा दिया, और सभा भवन के द्वार में भगवान ने ब जब से अपने मुह के किनारे को चाटते हुए एक शेर के समान थे, जिसने अभी अभी एक हाथी को मारा है, पार्ट 31 भगवान के सरवोच अव्यक्तितवत, जिनके पास कई, कई बुजाएं थी, ने पहले हिरन्यक शिपू के हरिदय को उखार दिया और फिर उन्हें एक त पार्ट 33 नरसिंगदेव के सिर के बालों ने बादलों को जख जोर कर इधर उधर बिखेर दिया, उनकी चमकती आखों ने आकाश में प्रकाशमानों का तेज शुरा लिया, और उनकी सांसों ने समुद्रों और महासागरों को हिला दिया, उसके दहारने से संसार के सारे पार्ट 33 नरसिंगदेव के सिर के बालों से वायूयानों को बाहे अंतरिक्ष और उपरी ग्रह प्रनाली में फैंक दिया गया, भगवान के चरंग कमलों के दबाव के कारण पृत्वी अपनी स्थिती से खिसकती हुई दिखाई दी और उनकी असहनिय शक्ती के कारण सभी पहार और पहार उगाए। भगवान के दियिक तेज के कारण आकाश और सभी दिशाएं अपने प्राकृतिक प्रकाश में कम हो गई। जब स्वर्गिय ग्रहों में देवताओं की पत्नियों ने देखा कि महान राक्षस को भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व के व्यक्तिगत हाथों से मार दिया गया था तो उनके चेहरे बहुत खुशी से खिल उथे। देवताओं की पत्नियों ने बार बार स्वर्ग से देवदूत नारिया नाचने लगी, जबकि गंधर्वों के मुखिया मधूर गीत गा रहे थे। रंत 37-49 मेरे प्रिया राजा युदिश्टिर्द देवतातब भगवान के पास पहुँचे। वे भगवान ब्रम्हा, राजा इंद्र और भगवान शिव के नेतरित्व में थे और इसमें महान संत व्यक्ति और पित्रलोक, सिध्धलोक, विद्याधर लोक और सांपों के ग्रह के निवासी शामिल थे। मनु ने संपर्ट किया और इसी तरह विभिन अन्य ग्रहों के प्रमुक भी आए। देवदूट नर्तकियों ने संपर्ट किया जैसे गंधर्व, चरन, यक्ष, किन्नर लोक के निवासी, वेताल, किमपुरुन लोक के निवासी और सुननदा और कुमुदा जैसे के निजी सेवक, बेसब यहोबा के निकट आए, जो तेज जियोती से चमक रहा था, उन्होंने व्यक्तिगत रूप से अपने सिर पर हाथ जोड़कर प्रनाम और प्रार्थना की, पार्च चालीस भगवान ब्रम्हा ने प्रार्थना की, मेरे भगवान आप असीमित हैं, औ आपके पास अनन्द शक्तियां हैं, कोई भी आपके पराक्रम और अद्भुत प्रभाव का अनुमान या गर्ना नहीं कर सकता है, क्योंकि आपके कार्य कभी भी भृतिक उर्जा से प्रदूशित नहीं होते हैं, भृतिक गुनों के माध्यम से आप बहुत आसानी से ब्रमा आपके क्रोध का समय है, अब जब की इस तुच्छ राक्षस हिरन्यक्षिपू को मार दिया गया है, है मेरे भगवान, जो आपके भक्त के लिए स्वाभाविक रूप से इसने ही हैं, क्रिपया उनके पुत्र प्रहलाद महाराज की रक्षा करें, जो आपके पूर्ण पिद्भक्त के रूप में पास में खड़े हैं, पार्ट 42, राजा इंद्र ने कहा, है सरवोच भगवान, आप हमारे उध्धार करता और रक्षक हैं, बलिदान के हमारे हिससे, जो वास्तव में आपके हैं, आपके द्वारा दानव से बरामत किये गए हैं, चूनकी आसुर सबसे अधिक भयानक था, हमारे हृदय, जो की आपका स्थाई निवास हैं, सभी उससे आगे निकल गए, अब आपकी उपस्थिती से, हमारे दिलों में से अंधेरा और अंधेरा दूर हो गया है, हे भगवान, जो हमेशा आपकी सेवा में लगे रहते हैं, जो की मुक्ती से अधिक श्रेष्ट है, सभी भौतिक आश्वर्य नगणिय हैं, वे मुक्ती की भी परवा नहीं करते, काम, अर्थ और धर्म के लाबों की बात नहीं करते, पार्थ 43, उपस्थित सभी संतों ने इस तरह से प्रार्थना की, हे भगवान, आपके चरंग कमलों में आश्रे करन वालों के सरवोचर अनुचर, हे देवत्व के मूल व्यक्तित्व तप और तप की प्रक्रिया, जिसमें आपने हमें पहले निर्देश दिया था, आध्यात्मिक शक्ती है अपने आपसे, यह तपस्या से है कि आप भौतिक दुनिया बनाते हैं, जो आपके भीतर निश्क्र इस राक्षस की गतिविद्यों से यह तपस्या लगभग बंध हो गई थी, लेकिन आप अपने आपसे नरसिंगदेव के रूप में प्रकट होकर, जो हमें केवल सुरक्षा प्रदान करने के लिए है, और इस राक्षस को मार कर आपने फिर से तपस्या की प्रक्रिया को प्रार्थना की आईए हम ब्रमान के धार्मिक सिध्धानतों के अनुरक्षक भगवान नरसिंगदेव को अपना सम्मान पूरवक प्रनाम करें। उसने हिरनिक शिपू का वद किया है, जिसने बलपूरवक हमारे पुत्रों और पौत्रों द्वारा हमारी मृत्यू की पस ले लिया है। इसलिए हम आपको अपना सम्मान जनक शद्धान जली अर्पित करना चाहते हैं। 45 विद्याधर लोग के निवासियों ने प्रार्थना की ध्यान की किस्मों के अनुसार विविन तरीकों से प्रकट होने और गायब होने की हमारी अर्जित शक्ती को उस मूर्ख हिरनिक शिपू ने अपनी श्रेश्ट शारीरिक शक्ती और दूसरों पर विजय प्राप्त कर प्रतिबंधित कर दिया था अब भगवान के परम व्यक्तित्व ने उसे ऐसे मार डाला है जैसे की राक्षस एक जानवर हो भगवान नर्सिंग देव के उस परम शगल रूप के प्रती हम सदा के लिए अपना सम्मान जनक नमन करते हैं पाट 47 नागलोक के निवासियों ने कहा सबसे पापी हिरनिक शिपू ने हमारे हुडों और हमारी सभी सुन्दर पत्नियों के सभी रतनों को ले लिया अब चून की उसकी च्छाती को आपके नाखूनों ने छेद दिया है आप हमारी पत्नियों के लिए सभी सुखों का स्र हम सब मिलकर आपको नमन करते हैं पार्ट अर्टालीस सभी मनुओं ने अपनी प्रार्थना इस प्रकार की आपके आदेश वाहक के रूप में है भगवान हम मनु मानव समाज के लिए कानून निर्माता हैं लेकिन इस महान राक्षस हिरिन्यक्षिपू के अस्थाई बर्चस् हे भगवान अब जब आपने इस महान राक्षस को मार डाला है तो हम अपनी सामान इस्थिती में हैं प्रिपया हमें आदेश दें आपके शाश्वत सेवक अब क्या करें पाठ उन्चास प्रजापतियों ने अपनी प्रार्थना इस प्रकार की हे सर्वोच भगवान यहां तक ब्रम्हा और शिप के भगवान हम प्रजापती आपके द्वारा आपके आदेशों को निश्पादित करने के लिए बनाए गए थे लेकिन हिरिन्यक्षिपू द्वार प्रार्थना की, हे प्रभू, हम हमेशा नातकिये प्रदर्शनों में रित्य और गायन करके आपकी सेवा में सनलग्न होते हैं, लेकिन इस हिरिन्यक्षिपू ने अपनी शारीरिक शक्ती और वीरता के प्रभाव से हमें अपने अधीन कर लिया, अब वह आपकी प्रभुता पुरुषों के दिलों में एक दाव था, अब हमें राहत मिली है, और हम हमेशा आपके चरण कमलों की शरण लेते हैं, जो पुरसकार देते हैं भौतिकवादी संदूशन से बधा आत्मा मुक्ती, पार्ट बावन, यक्षलोग के निवासियों ने प्रार्थना की, हे 24 तत् पुरुषों के निवासियों ने कहा, हम तुछ जीव हैं, और आप भगवान के सर्वोच व्यक्तित्वक्त सर्वोच नियंत्रक हैं, इसलिए हम कैसे आपके लिए उप्युक्त प्रार्थना कर सकते हैं, जब इस राक्षों की भक्तो द्वारा निंदा की गई क्योंकि वे उससे घ्रिना करते थे, तब उसे आपके द्वारा मार दिया गया था। पार्थ चाववन, वेतालिका लोग के निवासियों ने कहा, प्रिय भगवान, महान सभाओं और बलिदान के अखारों में आपकी बेदाग महिमा का जब करने के कारण, हम सभी से महान सम्मान के आदी थे, हालांकि इस दानव ने उस स्थिती को हतिया लिया, अब हमारे महान भागय के लिए आपने इस महान राक्षस को वैसे ही मार डाला है, जैसे कोई एक पुरानी बीमारी का इलाज करता है, पाठ पच्पन किन रों ने कहा, है सरवोचन नियंतरक, हम आपके प्रभुत्व के हमेशा मौजूद सेवक हैं, लेकिन आपकी सेवा करने के बजाए, हम इस राक्षस द्वारा उसकी सेवा में लगे हुए थे, लगातार और बिना किसी पारिश्रमिक के, यह पापी आदमी अब तुम्हारे द्वारा मारा गया है, इसलिए, हे भगवान नरसिंग देव, ह जो पूरे विश्व के अच्छे भाग्य के लिए है, हे भगवान, हम समझ सकते हैं कि हिरनेक शिपू वही जया थी जो आपकी सेवा में लगी हुई थी लेकिन ब्राहमनों द्वारा शाप दी गई थी और इस प्रकार उसे एक राक्षस का शरीर मिला था, हम समझते हैं कि उ लिए भगवान बहुत क्रोधित होते रहे और भगवान ब्रम्हा के नेत्रित्व में देवता उन्हें शान्त नहीं कर सके। यहां तक भाग्य की देवी, नारायन की निरंतर साथी, लक्षमी भी भगवान नरसिंग देव के सामने आने की हिम्मत नहीं कर सकी। तब भगव प्रहलाद महाराज ने अपनी प्रार्थनाओं के रूप में जो निर्देश दिये हैं वे इस प्रकार हैं। प्रहलाद ने कहा, मुझे भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व की प्रार्थना करने में सक्षम होने पर गर्व नहीं है। प्रहमन लक्षनों के साथ एक ब्रहमन है, वो भगवान को बहुत प्रिय नहीं हो सकता है। जबकि अगर कुटे के परिवार में पैदा हुआ व्यक्ति एक भक्त है, तो भगवान उसकी प्रार्थना स्वीकार कर सकते हैं। भगवान को किसी की प्रार्थना की आवश्यक्ता नहीं होती है लेकिन अगर कोई भगवान को अपनी प्रार्थना करता है तो भगवान को बहुत लाब होता है। इसलिए निम्न परिवारों में जन्म लेने वाले अग्यानी व्यक्ति सच्चे दिल से प्रभू की प्रार्थन लग सकता है, लेकिन भक्त के लिए भगवान हमेशास नहीं होते हैं, जैसे वे अन्य रूपों में होते हैं. भौतिक संसार में बधह जीवन वास्तव में अत्यंत भयावय है, वास्तव में एक भक्त किसी और चीज़ से नहीं डरता. बहुतिक संसार में जीवों की दैनी अस्थिती को केवल भगवान की दया से ही दूर किया जा सकता है यदि भी भगवान ब्रम्हा और अन्य देवताओं या यहां तक अपने पिता जैसे तथाकतित भौतिक रखशक हैं वे कुछ भी करने में असमर्थ हैं यदि किसी को भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व द्वारा उपेक्षित किया जाता है हाला कि जिसने पूरी तरह से भगवान के चरण कमलों की शरण ली है उसे भौतिक प्रकृति के हमले से बचाया जा सकता है इसलिए प्रतियेक जीव को भौतिक तथाकतित सुखों से अनाकरशित होना चाहिए और हर तरह से भगवान की शरण लेनी चाहिए यही मानव जीवन का मिशन है इंद्रियत रिप्ति के प्रतियाकरशित होना मूर्खता है कोई भगवान का भक्त है या अभक्त है यह किसी के उच्चे या निम्न परिवार में जन्व पर निर्भर नहीं करता है यहां तक भगवान ब्रम्हा और भागय की देवी भी भगवान के पूर्ण अनुग्रय को प्राप्त नहीं कर सकते हैं जबकि एक भक्त बहुत आसानी से ऐसी भक्ती सेवा प्राप्त कर सकता है भगवान की कृपा सभी पर समान रूप से होती है चाहे कोई भी उच्चे या निम्न हो क्योंकि प्रहलाद महाराज को नारद मुनी का आशीरवाद प्राप था इसलिए प्रहलाद एक महान भक्त बन गए भगवान हमेशा भक्त को निर्वशेषवादियों और शूनिवादियों से बचाते हैं जीवों को सुरक्षा और सभी लाब देने के लिए भगवान हर किसी के दिल में परमात्मा के रूप में मौजूद हैं इस प्रकार भगवान कभी हत्यारे के रूप में और कभी रख्षक के रूप में कार्य करते हैं किसी भी विसंगती के लिए भगवान को दोश नहीं देना चाहिए यह उनकी योजना है कि हम इस भौतिक संसार में जीवन के विभिन रूपों को देखें बे सभी अंतता उनकी दया है यदिपी संपून ब्रहमान दिय अभिव्यक्ति अलग नहीं है फिर भी भौतिक दुनिया आध्यात्मिक दुनिया से अलग है केबल सरवोच भगवान की दया से ही कोई यह समझ सकता है कि अध्भुतिक प्रकृति कैसे कार्य करती है उदाहरं के लिए यदिपी भगवान ब्रहमा गर्वोट शाई विश्नु के उदर से निकले कमल आसन से प्रकट हुए थे बेसमझ नहीं पा रहे थे कि उनके प्रकट होने के बाद क्या करें उन पर दो राक्षसों मदू और कैशव ने हमला किया जिन्होंने वैदिक ग्यान को चीन लिया लेकिन भगवान ने उन्हें मार डाला और भगवान ब्रहमा को वैदिक ग्यान सौंपा इस प्रकार भगवान हर सहसराबदी में देवताओं, मनुश्यों, जानवरों, संतों और जलियर जीवों के समाज में प्रकट होते हैं ऐसे सभी अव्तार भगवान की रक्षा करने और राक्षसों को मारने के लिए हैं लेकिन यह हत्या और रक्षा सर्वोच भगवान की और से पक्षपात की भावना को नहीं दर्शाती है बद्दजीव सदैव बाहि उर्जा की और आकर्शित होता है इसलिए वह वासना और लालच के अधीन है और वह भवतिक प्रकृती की परिस्थितियों में पीरित है अपने भक्ष पर भगवान की अकारं दयाही भवतिक अस्तित्व से बाहर निकलने का एक मात्र साधन है जो कोई भी भगवान की गतिविद्यों की महिमा में लगा हुआ है वो हमेशा इस भौतिक दुनिया से डरता है जबकि जो इस तरह से भगवान की महिमा नहीं कर सकता वो सभी विलाप के अधीन है जो लोग एकांत में चुपचाप भगवान की पूजा करने में रुची रखते हैं वेस्वयम मुक्ति के पात्र हो सकते हैं लेकिन एक शुधभख्त हमेशा दूसरों को पीरित देखकर दुखी होता है इसलिए अपनी मुक्ति की परवाना करते हुए वो हमेशा भगवान की महिमा करके उबदेश देने में लगा रहता है इसलिए प्रहलाद महाराज ने उबदेश देकर अपने कक्षा मित्रों को छुडाने की कोशिश की थी और कभी चुप नहीं रहे थे यदिपी मौन रहना, तपस्या और तपस्या करना, वैदिक साहित्य सीखना, कर्मकांडों से गुज्रना, एकांत स्थान में रहना और जप और पालोकिक ध्यान करना मुक्ति के स्वीकृत साधन है विया भक्तों के लिए या धोखे बाजों के लिए हैं जो खर्च पर रहना चाहते हैं अन्या, एक शुद्र भक्त, हालांकि ऐसी सभी ब्रामग गतिविद्यों से मुप्त होकर भगवान को आमने सामने देखने में सक्षम होता है ब्रह्मान्डिय अभि व्यक्ति की संद्रचना का परमानु सिध्धान्त तथ्यात्मक नहीं है प्रभू ही सब कुछ के कारण है और इसलिए वे इस्ष्टी के कारण है इसलिए व्यक्ति को हमेशा भगवान को सम्मान पूर्वक प्रनाम करने, प्रार्थना करने, भगवान के लिए काम करने, मंदिर में भगवान की पूजा करने, हमेशा भगवान को याद करने और उनकी दिव्य गतिविधियों के बारे में सुनकर भक्ति सेवा में सनलगन होना चाहिए। इन शे प्रकार की गतिविधियों के बिना कोई भी भक्ती सेवा को प्राप्त नहीं कर सकता है। इस प्रकार प्रहलाद महाराज ने हर कदम पर उनकी दया की भीक मांगते हुए सरवोच भगवान से प्रार्थना की। भगवान नर्सिंगदेव प्रहलाद महाराज की प्रार्थनाओं से शांत हो गए थे और उन्हें आशीरवाद देना चाहते थे जिससे प्रहलाद सभी प्रकार की भौतिक सुविधाओं को प्राप्ट कर सके। हालांकि प्रहलाद महाराज भौतिक सुविधाओं से ब्रमित नहीं थे बलकि वो हमेशा यहोवा के सेवक का सेवक बना रहना चाहता था पाठ एक महान संत नारद मुनी ने जारी रखा भगवान ब्रमा भगवान शिब और अन्ये महान देवताओं के नेत रित्व में देवताओं ने भगवान के सामने आने की हिम्मत नहीं की जो उस समय अत्यांत क्रोधित थे पार्ट दो, भाग्य की देवी, लक्षमी जी से उपस्तित सभी देवताओं द्वारा भगवान के सामने जाने का अनुरोध किया गया था, जो डर के कारण ऐसा नहीं कर सके लेकिन यहां तक कि उसने भगवान का ऐसा अद्वुत और असाधारन रूप कभी नहीं देखा था, और इस तरह वह उनके पास नहीं जा सकती थी पार्ट तीन, इसके बाद भगवान ब्रम्हा ने प्रहलाद महाराज से अनुरोध किया, जो उनके बहुत पास खड़े थे, मेरे प्यारे कुत्र, भगवान नरसिंगदेव आपके आसुरी पिता पर अत्यदिक प्रोधित हैं प्रिपया आगे बढ़ें और प्रभू को प्रसंद करें पार्ट चार, नारद मुनी ने जारी रखा, हे राजा, हालांकि परमभक्त प्रहलाद महाराज केवल एक छोटा लड़का था, उन्होंने भगवान ब्रम्हा के शब्दों को स्वीकार किया वो धीरे धीरे भगवान नरसिंग देव की और बड़े और हाथ जोड़कर उन्हें प्रनाम करने के लिए नीचे गिर गए पार पाँच जब भगवान नरसिंग देव ने चोटे लड़के प्रहलाद महाराज को अपने चरंग कमलों में दंदवत करते देखा, तो वे अपने भक्त के प्रतीस नहमें सबसे अधिक आनंदित हो गए प्रहलाद को उठा कर, भगवान ने अपना कमल का हाथ लड़के के सिर पर रखा क्योंकि उनका हाथ अपने सभी भक्तों में निर्भźता पैदा करने के लिए हमेशा तयार रहता है पाठ शे प्रहलाद महाराज के सिर पर भगवान नरसिंगर देव के हाथ के सपर्ष से प्रहलाद पूरी तरह से सभी भौतिक कल्मशों और इच्छाओं से मुप्थ हो गया था जैसे कि वह पूरी तरह से शुध हो गया हो इसलिए वह तुरंद दिव्य रूप से स्थित हो गया और पर्मानन के सभी लक्षन उसके शरीर में प्रकट हो गये उसका हरिदय प्रेम से भर गया और उसकी आँखों में आसों से और इस प्रकार वह अपने हरिदय के भीतर भगवान के चरंग कमलों को पूरी तरह से पकड़ने में सक्षम था पाठ साथ प्रहलाद महाराज ने अपने मन और द्रिष्टी को पूर्म ध्यान के साथ भगवान नरसिंग देव पर केंड़ित किया स्थिर मन से वह लर्खराती आवाज में प्रेमपूर्वक प्रार्थना करने लगा पार्थ आठ प्रहलाद महाराज ने प्रार्थना की, मेरे लिए जो असुरों के परिवार में पैदा हुए हैं, भगवान के सरवोच व्यक्तित्व को संतुष्ट करने के लिए उप्युक्त प्रार्थना करना कैसे संभव है? अब तक भगवान ब्रह्मा की अध्यक्षता में सभी देवता और सभी साधू व्यक्ति उत्कृष्ट शब्दों की धाराओं से भगवान को संतुष्ट नहीं कर सके, हालांकि ऐसे व्यक्ति बहुत योग्य हैं, अच्छाई की स्थिती में हैं. फिर मेरे बारे में क्या कहा जाए? मैं कतई योग्य नहीं हूँ. पार्थ न हालांकि केवल भक्ती सेवा से ही कोई भगवान को संतुष्ट कर सकता है. गजेंडर ने ऐसा किया और इस तरह भगवान उससे संतुष्ट हुए. पार्थ दस यदि एक ब्राहमन के पास सभी बारा ब्राहमनवादी योग्यताएं हैं, जैसा कि सनत सुजाता नामक पुस्तक में कहा गया है, लेकिन वो भक्त नहीं है और भगवान के चरण कमलों से विमुख है, तो वो निश्चित रूप से एक भक्त से कम है जो एक कुट्ता है, भक्षक लेकिन जिसने सब कुछ मन, शब्द, कार्य, धन और जीवन, सर्वोच भगवान को समर्पित कर दिया है. ऐस भक्त ऐसे ब्राह्मन से बहतर है क्योंकि भक्त अपने पूरे परिवार को शुध कर सकता है, जबकि तथा कथित ब्राह्मन जूटी प्रतिश्था की स्थिती में खुद को भी शुध नहीं कर सकता है. पाठ ग्यारा परम भगवान, भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व, हम अपने आप में पूरी तरह से संतुष्ट रहते हैं. इसलिए जब उन्हें कुछ चड़ाया जाता है, तो भगवान की दयासे भेंट भक्त के लाप के लिए होती है, क्योंकि भगवान को किसी की सेवा की आवश्यक्ता नहीं होती है. पुदाहरं के लिए, यदि किसी का चे भगवान को प्रार्थना करता है और भगवान की महिमा सुनता है. पाठ 13 है मेरे भगवान, भगवान ब्रह्मा की अध्यक्षता में सभी देव का, आपके स्वामी के इमानदार सेवक हैं, जो एक दिविस्थिती में स्थित हैं. इसलिए बे हमारे जैसे नहीं हैं, प्रहला आपका प्रकट होना आपके अपने आनन्द के लिए आपका मनोरंजन है. ऐसा अवतार हमेशा ब्रहमान की सुरक्षा और सुधार के लिए होता है. पाठ 14 मेरे भगवान नरसिंग देव कृपया, अब अपना क्रोध बंद करें की मेरे पिता, महान राक्षस हिरिनिक को हमेशा याद रखेंगे. पाठ 15 है मेरे रब जिन पर कभी किसी का विजय नहीं होता, मैं निश्चे ही तेरे उग्रमुक और जीव से तेरी आखों के सूर्य के समान तेज या तेरी बौक्ती हुई भोहों से नहीं डरता. मैं तेरे नुकीले चुभने वाले दाटों, ते मुझे या भगवान, जो पतित आत्माओं के प्रती दयालू हैं, मुझे अपनी गतिविद्यों के परिनामस्वरू प्राक्षिसों की संगती में डाल दिया गया है, और इसलिए मैं इस भौतिक दुनिया के भीतर अपने जीवन की स्थिती से बहुत दरता हूँ. वक्षन क कब आएगा जब तुम मुझे अपने चरंग कमलों की शरंग में बुलाओगे, जो सशर्प जीवन से मुक्ती का अंतिम लक्ष हैं. पार्ट सत्रह हैं महाप्रभू, प्रसन और अप्रिय परिस्थितियों के सेयोजन के कारण और उन से अलग होने के कारण किसी को सबसे अध पाइस्वयम दुखों की तुलना में अधिक देनिया है. इसलिए मुझे लगता है कि आपकी सेवा में सनलग्न होना ही एक मात रुपाय है. कृपया मुझे ऐसी सेवा में निर्देश दें. पार्ट 18 है मेरे भगवान नरसिंग देव, मुक्त आत्माओ, हंस, भक्तों की पार्ट 19 मेरे भगवान नरसिंग देव, है सरवोचर, जीवन की एक शारीरिक अबधारना के कारण अभेलना की गई और आपकी देखभालना करने वाली देहधारी आत्माएं उनकी बेहतरी के लिए कुछ नहीं कर सकती. वे जो भी उपाय स्वीकार करते हैं, हालां की पीडित रोगी को राहत नहीं दे सकती और समुद्र पर एक नाव दूपते हुए व्यक्ति की रक्षा नहीं कर सकती. पार्ट 20 मेरे प्रिय भगवान इस भौतिक दुनिया में हर कोई भौतिक प्रकृति के गुनों के अधीन है, अच्छाई, जुनून और अग्यान से प्र प्रकृति के अधीन हैं, जिस मामले से वे काम करते हैं, जीवन के लक्षे को उन्होंने अंतिम माना है, और इस लक्षे को प्राप्त करने की प्रक्रिया, ये सब कुछ और कुछ नहीं बलकि उनकी अभिव्यक्तिया हैं. आपकी उर्जा, वास्तव में, चुन की उर्जा औ और उर्जावान समान हैं, वे सब ही केवल आपकी अभिव्यक्ति हैं. पार्ट 21, हे भगवान, हे परम शाश्वत, आपने अपने पूर्न भाग का विस्तार करके जीवों के सूक्षम शरीरों को अपनी बाहरी उर्जा की एजेंसी के माध्यम से बनाया है, जो समय के साथ उ पार्ट 22, मेरे प्रिय भगवान, हे सरवोच महान, आपने सोलह धटकों की इस भौतिक दुनिया को बनाया है, लेकिन आप उनके भौतिक गुनों से परे हैं. दूसरे शब्दों में, ये भौतिक गुन आपके पूर्न नियंत्रन में हैं, और आप उनसे कभी भी विजई न में जाता हूँ. अब कृपया मुझे अपने चरंग कमलों के संरक्षन में ले लो. पार्ट 23, मेरे प्रिय भगवान, सामान्य रूप से लोग जीवन, एश्वर्य और बोग की लंबी अब्दी के लिए उच्छ ग्रह प्रनालियों में उच्छा होना चाहते हैं, लेकिन मैं मैंने इन सभी को अपने पिता की गतिविधियों के माध्यम से देखा है. जब मेरे पिता क्रोधित हुए और देवताओं पर व्यंग्यात्मग धंग से हसे, तो उनकी बोहों की गती को देखकर वे तुरंट पराजित हो गए. फिर भी मेरे पिता, जो इतने शक्तिशाली थ भगवान ब्रम्हा से लेकर चीटी तक शक्तिशाली समय के रूप में आप उन सभी को नश्ट कर देते हैं. इसलिए अपने अनुभव के कारण मैं उन पर अधिकार नहीं करना चाहता. मेरे प्रिया भगवान, मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि आप मुझे अपने शुध प्रतिय जीव किसी ना किसी भविष्य के सुख की कामना करता है, जो ठीक रेगिस्तान में मृक्त्रिशना के समान है. मरुस्तल में पानी कहा है या दूसरे शब्दों में इस भवातिक संसार में सुख कहा है. इस शरीर के लिए इसका मूल्य क्या है? यह केबल विभिन करने में असमर्थ हैं, वे भौतिक दुनिया के तथा कथित सुख के पीछे भागते हैं और कभी भी सही निशकर्ष पर नहीं आते हैं. पार्ट 26, हे मेरे भगवान, हे सरवोचक क्योंकि मैं जुनून और अग्यान के नार्किय भौतिक गुनों से भरे परिवार में पैदा हुआ था, मेरी स्थिती क्या है, और आपकी अकारन दया के बारे में क्या कहा जाए, जो भगवान ब्रमा, भगवान शिव्या भाग्य की देवी, लक्षमी को भी कभी नहीं दी गई थी. तुमने कभी अपना कमल उनके सिर पर नहीं रखा, लेकिन तुमने इसे मेरे उपर पार 27, एक सामान्य जीव के विप्रीत, मेरे भगवान आप मित्र और शत्रु, अनुकूल और प्रतिकूल के बीच भेदभाव नहीं करते हैं, क्योंकि आपके लिए उच्छ और निम्न की कोई अभधारना नहीं है. फिर भी आप अपनी सेवा के स्तर के अनुसार अपना आ अनुसरंग करते हुए, सांपों से भरे एक अंधे कुए में गिर रहा था. लेकिन आपके सेवक नारद मुनी ने मुझे अपने शिश्य के रूप में स्विकार किया और मुझे निर्देश दिया कि इस दिविस्थिती को कैसे प्राप्त किया जाए? इसलिए उनकी सेवा कर वोच नियंतरक है, तो वो तुम्हें बचाए? अब मैं तेरा सिर तेरी देह से अलग कर दूँगा, इसलिए मुझे लगता है कि मुझे बचाने और उसे मारने दोनों में आपने अपने भक्त के शब्दों को सच साबित करने के लिए काम किया है. कोई अन्यकारण नहीं है. पार तीस, मेरे प्यारे भगवान, आप अकेले ही अपने आपको संपूर्न ब्रमान्दिय अभिव्यक्ति के रूप में प्रकट करते हैं, क्योंकि आप सृष्टी से पहले मौजूद थे, आप विनाश के बाद भी मौजूद हैं, और आप आदी और अंत के बीच के पालन क करता हैं, यह सब आपकी बाहरी उर्जा द्वारा भौतिक प्रकृति के तीन गुनों की क्रियाओं और प्रतिक क्रियाओं के माध्यम से किया जाता है, इसलिए जो कुछ भी मौजूद है, बाहरी और आंतरिक रूप से क्या आप अकेले हैं, पार तीस, मेरे प्रिय भगवा है भगवान के सरवोचर व्यक्तित्वत संपूर्मांदिया रचना आपके कारण है, और ब्रमांदिया अभिव्यक्ति आपकी उर्जा का प्रभाव है, यदिपी संपूर्मांद है, लेकिन आप अकेले हैं, आप अपने आपको इससे अलग रखते हैं, मेरा और तुम्हारा और ब्रमांद के बीच के इस संबंद को बीज और व्रिक्ष या सूक्षम कारण और स्थूल अभिव्यक्ति के उदारन द्वारा दर्शाया गया है, पार्ट 32 है मेरे भगवान, भगवान के सरवोचर व्यक्तित्व, विनाश के बाद रचनात मक उर्जा आप में रखी जा भवातिक वस्तूओं को नहीं चूते, यदिपी तुम सोते प्रतीत हो, यह निद्रा अग्यान में सोने से भिन है, पार्ट 33, यह लौकिक अभिव्यक्ति, भवातिक संसार भी आपका शरीर है, पदार्थ की यह कुलगांट आपकी शक्तिशाली शक्ति जिसे काल शक्ति के रूप में जाना जाता है, से उत्तेजित होती है, और इस प्रकार भौतिक प्रकृति के तीन गुन प्रकट होते हैं, आप अनंत के बिस्तर से जागते हैं, और आपकी नाभी से एक छोटा दिवे बीज उत्पन होता है, इस बीज से ही विराद ब्रहान का कमल का फूल प्रक की लगाई और एक सो वर्षों तक कमल के स्रोथ को खोजने का प्रयास किया, हालांकि उन्हें आपका कोई निशान नहीं मिला, क्योंकि जब एक बीज फलित होता है, तो मूल बीज नहीं देखा जा सकता है, पार्ट पैंटीस भगवान ब्रहा, जिन्हें आत्मा योनी के उनके अपने शरीर और इंद्रियों में फैले हुए थे, जैसे सुगंद, हालांकि बहुत सूक्षम प्रित्वी में देखी जाती है, पार्ट शतीस तब भगवान ब्रहा आपको हजारों चेहरे, पैर, सिर, हाथ, जांग, नाग, कान और आखों वाले देख सकते थे, आप बहुत अच्छे कपड़े पहने हुए थे, विबिन प्रकार के आभूशनों और हतियारों से अलंकृत और अलंकृत थे, आपको भगवान विश्नु के रूप में आपके लक्षन और रूप को पालोकिक देखकर आपके पैरों को निचले ग्रहों से फैलाते हुए, भगव ब्रम्हा को वैदिक ज्यान दिया, इस कारण से सभी महान संथ आपके रूपों को पालोकिक भौतिक गुनों से रहित स्वीकार करते हैं, पाट अर्टीस इस तरह मेरे भगवान आप एक इनसान, एक जानवर, एक महान संथ, एक देवता, एक मचली या कच्छुए के रूप में विभिन अव्तारों में प्रकट होते हैं, इस प्रकार पूरी सृष्टी को विभिन ग्रह प्रनालियों में बनाए रखते हैं और आसुरी सिध्धान्तों को मारते हैं, आयू के अनुसार है मेरे भगवान आप धर्म के सिध्धान्तों की रक्षा करते हैं, हालांकि कल य पापी और कामुत तेजक है, कभी तथाकतित खुश और कभी तथाकतित व्यतित होने के कारण, मेरा मन बिलाप और भय से भरा है, और यह हमेशा अधिक से अधिक धन की तलाश में रहता है, इस प्रकार यह सबसे प्रदूशित हो गया है और आपके विशे में कभी करने की कोशिश कर रहे हैं, उदाहरं के लिए जीव स्वादिश्ट व्यंजनों की ओर आकरशित होती है, एक आकरशक महिला के साथ यौन संबंद बनाने के लिए जननांग और कोमल चीजों के संपर्प में आने की भावना, पेट हालां की भरा हुआ है, फिर भी अधिक खा करना चाहता है, और कान आपके बारे में सुनने की कोशिश नहीं कर रहा है, आम तोर पर सिनिमा के गीतों से आकरशित होता है, गंद की भावना एक और तरफ आकरशित होती है, बेचैन आखें इंद्रियत्रिप्ति के द्रिश्यों की ओर आकरशित होती हैं, और सक्रिय निश्चित रूप से शर्मिन्दा हूँ पार्ट 41 मेरे प्यारे भगवान आप हमेशा पालोकिक रूप से मृत्यू की नदी के उस पार स्थित होते हैं लेकिन हमारे अपने कारियों की प्रतिक्रियाओं के कारण हम इस तरफ पीडित हैं दरसल हम इस नदी में गिरे हैं और ब विश्व के मूल आध्यात्मिक गुरू आपके लिए जो ब्रमान के मामलों का प्रबंधन करते हैं आपकी भक्ती सेवा में लगी पतित आत्माओं को मुक्त करने में क्या कठिनाई है आप सभी पीडित मानवता के मित्र हैं और महापुरुशों के लिए मूर्खों पर दया करना आवश्यक है इसलिए मुझे लगता है कि आप हम जैसे व्यक्तियों पर अपनी अकारण दया दिखाएंगे जो आपकी सेवा में सनलगन है पार्ट 43 हेश्रेश्ट महापुरुशों मैं भौतिक अस्तित्व से बिल्कुल भी नहीं दरता क्योंकि मैं जहां भी रहता हू मैं आपकी महिमा और गतिविद्यों के विचारों में पूरी तरह से लीन हूँ। मेरी चिंता केवल उन मूर्खों और दुष्टों के लिए है जो भौतिक सुप के लिए विस्त्रित योजनाय बना रहे हैं और अपने परिवारों, समाजों और देशों को बनाए रखते है मुझे बस उनके लिए प्यार की चिंता है। कामलों की शरन लिए बिना कोई सुखी नहीं हो सकता। इसलिए मैं उन्हें आपके चरन कामलों की शरन में वापस लाना चाहता हूँ। विमूर्खों और दुष्टों के कष्टों के अधीन नहीं होते हैं। आजीविका का साधन हैं जिन्होंने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त नहीं की है। क्योंकि ऐसे व्यक्ती जूटे अभिमानी होते हैं, हो सकता है कि ये प्रिक्रियाएं सफल नहों। 45-47, अधिकरित वैदिक ज्ञान से कोई यह देख सकता है कि ब्रामानी अभिव्यक्ति में कारण और प्रभाव के रूप भग्वान के सरवोचव व्यक्तित्व से संबन्धित हैं क्योंकि ब्रामानी अभिव्यक्ति उनकी उर्जा है। कारण और प्रभाव दोनों ही भगवान की उर्जा के अलावा और कुछ नहीं हैं। इसलिए है मेरे भगवान जैसे एक बुद्धिमान व्यक्ति कारण और प्रभाव पर विचार करके यह देख सकता है कि आप कैसे लकडी में व्याप्त है। भक्ती सेवा में लगे लोग और मिथ्या अहंकार। वास्तव में आप सब कुछ हैं सूप्षम और स्थूल, भौतिक तत्वर और जो कुछ भी व्यक्त किया जाता है चाहे वो शब्दों से हो या मन से आप ही हैं। पाठ उन्चास्पन तो भौतिक प्रकृति के तीन गुन, सत्व गुन, रजो गुन औ प्रमुक देवता, नहीं पांच स्थूल तत्व, नहीं मन, न देवता और नहीं मनुश्य आपके समझ सकते हैं प्रभुता, क्योंकि वे सभी जन्म और विनाश के अधीन हैं। इसे ध्यान में रखते हुए आध्यात्मिक रूप से उन्नत लोगों ने भक्ती सेवा को अप को छे प्रकार की भक्ती सेवा प्रदान किये बिना, प्रार्थना करना, गति विद्यों के सभी परिनामों को समर्पित करना, आपकी पूजा करना, आपकी ओर से कार्य करना, सदैव आपके चरंकमलों का समरंग करना और आपकी महिमा के बारे में सुनना, जो परम हंसों के ल पार्ट बावन, भगवान के परम व्यक्तित्व ने कहा, मेरे प्रिय प्रहलाद, सबसे विनम्र, असुरों के परिवार में सबसे अच्छा, आप सभी के लिए सौभाग्य, मैं तुमसे बहुत प्रसन हूँ, सभी जीवों की इच्छाओं को पूरा करना मेरा शगल है, और इस के पास अपनी संतुष्टी के लिए शोफ करने के लिए और कुछ नहीं है, पार्ट चाओवन, मेरे प्रिय प्रहलाद, तुम बहुत भागेशाली हो, कृपया मुझ से जान ले की जो बहुत बुद्धिमान और उच्छ श्रेश्ट हैं, वे मुझे सभी प्रकार के मधूरो से आकरशित होकर, जिन्होंने उन्हें भौतिक सुप के लिए सभी वर्दान प्रदान किये, उनकी विशुद्ध कृष्ण भावनामरित के कारण बे इंद्रियत्रिप्ती के लिए कोई भौतिक लाब नहीं लेना चाहते थे। इसके बजाए, उन्होंने पूरी तरह से भगवान के चरंग कमलों में आत्मसमर्पन कर दिया। उन्होंने कहा, यदि कोई भगवान की भक्ती सेवा में लगा हुआ है, तो वो व्यक्तिगत इंद्रियत्रिप्ती के लिए प्रार्थना करता है, उसे शुद्ध भक्तिया भ भक्त भी नहीं कहा जा सकता है, उसे लेन देन के व्यवसाय में लगा हुआ व्यापारी ही कहा जा सकता है, इसी प्रकार जो स्वामी अपने सेवक से सेवा लेकर उसे प्रसंद करना चाहता है, वो भी सच्चा स्वामी नहीं है, इसलिए प्रहलाद महाराज ने भगवान के स प्रदान प्रदान हमेशा बहुत प्रमुख होता है। जैसे ही कामवासना जागरित होती है। उसकी इंद्रिया, मन, प्रान, आत्मा, धार्मिक सिध्धान्त, धैर्य, बुद्धी, शर्म, सौंदर्य, बल्थ, स्मृति और सत्यता सब नश्थ हो जाते हैं। कोई शुधभख भगवान प्रहलाद महाराज की अनन्य भक्ति के लिए बहुत प्रसंद हुए, फिर भी भगवान ने उन्हें एक भौतिक वरदान प्रदान किया, कि वह इस दुनिया में पूरी तरह से खुश होंगे और अपना अगला जीवन वैकुंट में जेंगे। भगवान ने उसे भौतिक संसार का राजा रहेगा और यदिपी इस भौतिक संसार में उसे भगवान की महिमा सुनने और पूरी तरह से भगवान पर निर्भर रहने की सुविधा होगी अदूशित भक्ति योग में उनकी सेवा करना। भगवान ने प्रहलाद को भक्ति योग के माध्यम से कि ऐसे शुद्ध भक्त के परिवार में न केवल भक्त के पिता बलकी 21 स्पीडियों के लिए उनके पूर वजों को मुक्त कर दिया जाता है। भगवान ने प्रहलाद को अपने पिता की मृत्यू के बाद उचित अनुष्ठान करने के लिए भी कहा। तब भगवान ब्रम्हा जो भी उपस्तित थे ने प्रहलाद महाराज को आशीरवाद देने के लिए भगवान के प्रती अपने दायत्व को अव्यक्त करते हुए भगवान से कई प्रार्थनाई की। भगवान ने भगवान ब्रम्हा को सलाह दी की वे असुरों को वर्दान न दे जैसा कि उन्होंने हिरिन्यक शिपू को दिया था क्यूंकि इस तरह के आशीरवाद उन्हें भोगते हैं। तब भगवान नरसिंगदेव गायब हो गए। उस दिन भगवान ब्रम्हा और शु शुपाल और दंत्वक्र की हत्या का वर्णन किया। शिशुपाल निश्चित रूप से भगवान के अस्तित्व में बिलीन हो गए थे और इस प्रकार सायुज्य मुप्ति प्राप्त की। नारद मुनी ने युदिश्टिर महाराज की प्रशंसा की क्योंकि परम भगवान क प्रिश्ट पांडवों के सबसे बड़े शुबचिंतक और मित्र थे और लगभग हमेशा उनके घर में रहते थे। इस प्रकार पांडवों का भाग्य प्रहलाद महाराज की तुलना में अधिक था। बाद में नारद मुनी ने वर्नन किया की कैसे राक्षस माया दानव न राक्षसों के लिए तृपुरा का निर्मान किया जो बहुत शक्तिशाली हो गए और देवताओं को हराया। इस हार के कारण भगवान रुद्र शिब ने तृपुरा को नश्ट कर दिया इस प्रकार वे तृपुरारी के नाम से प्रसिध हुए। इसके लिए देवताओं को सुना तो उन्होंने उन्हें भक्ती सेवा के मार्ग में बाधा माना। इस प्रकार वो बहुत हलके से मुस्कुराया और इस प्रकार बोला। पार्ट दो प्रहलाद महाराज ने कहा मेरे प्रिय भगवान है भगवान के सरवोच व्यक्तित्वक क्योंकि मैं एक नास्तिक परिवार में पैदा हुआ था मैं स्वाभाविक रूप से भौतिक भोग से जुड़ा हुआ हूँ इसलिए क्रिपया मुझे इन ब्रहमों से न लुभाएं मैं भौतिक परिस्थितियों से बहुत दर्ता हूँ और मैं भौतिक वादी जीवन से मुक्त होने की इच्छा रख पार चार अन्यता हैं मेरे भगवान हैं पूरे विश्व के सरवोच शिक्षक आप अपने भक्त के प्रती इतने दयालू हैं कि आप उसे उसके लिए कुछ भी करने के लिए प्रेरित नहीं कर सकते दूसरी और जो भक्ती सेवा के बदले कुछ भौतिक लाब चाहता है वह प्रकार जो स्वामी अपने दास को स्वामी के रूप में प्रतिष्टित पद बनाए रखने की इच्छा के कारण आशीरवाद देता है वह भी शुद्ध स्वामी नहीं है पार्ट 6 है मेरे प्रभू मैं आपका प्रेरित सेवक हूँ और आप मेरे शाश्वत स्वामी है हमारे स्वामी और सेवक के अलावा और कुछ होने की कोई आवश्यक्ता नहीं है आप स्वाभविक रूप से मेरे स्वामी हैं और मैं स्वाभविक रूप से आपका दास हूँ हमारा कोई और रिश्टा नहीं है Part 7 है मेरे भगवान आशीरवाद देने वालों में से सबसे अच्छा यदि आप मुझ पर एक वांचनी आशीरवाद देना चाहते हैं तो मैं आपकी प्रभुता से प्रार्थना करता हूँ कि मेरे दिल के मूल में कोई भौते के च्छाएं नहों पार्थ आठ है मेरे प्रभु जन्म के आरंब से ही वासनाओं के कारण इंद्रियों मन, प्रांट, शरीर, धर्म, धहर्य, बुद्धी, लज्जा, एश्वर्य, बल्थ, स्मृति और सत्य के कार्यों का नाश हो जाता है पार्थ 9, हे मेरे प्रभु, जब मनुश्य अपने मन की सभी भौते के च्छाओं को त्यागने में सक्षम हो जाता है, तो वो आपके समान धन और आश्वर्य का अधिकारी हो जाता है पार्थ 10, हे मेरे भगवान, छे अश्वर्य से भरे हुए, हे सर्वोच व्यक्ति, हे सर्वोच आत्मा, सभी दुखों के हत्यारे, हे परम पुरुष, एक अद्भुत सिंग और मनुश्य के रूप में, मैं आपको अपना सम्मान पूर्वक प्रनाम करता हूँ पार्थ 11, भगवान के परम व्यक्तित्व ने कहा, मेरे प्रिय प्रहलाद, आप जैसा भक्त इस जन्में या अगले जन्में कभी भी किसी भी प्रकार की भौतिक आश्वर्य की इच्छा नहीं करता है फिर भी, मैं आपको आदेश देता हूँ कि आप इस भौतिक संसार में राक्षिसों के एश्वर्य का आनंद लें, मनु के कब्जे वाले समय की अब्धी के अंग तक उनके राजा के रूप में कार्य करें फार्ट बारह, इससे कोई फर्ट नहीं परता कि आप भौतिक दुनिया में हैं आपको मेरे द्वारा दिये गए निर्देशों और संदेशों को हमेशा लगातार सुनना चाहिए और हमेशा मेरे विचार में लीन रहना चाहिए क्योंकि मैं हर किसी के दिल में मौजूद परमात्मा हूँ अता शुब कर्मों का त्याग कर मेरी उपास न करो पार्ट तेरह मेरे प्रिय प्रहलाद जब आप इस भौतिक दुनिया में हैं तो आप खुशी की अनुभूती करके पवित्र गतिविदी की सभी प्रतिक्रियाओं को समाप्त कर देंगे और पवित्रता से कार्य करने से आप अधर्म को बैसर कर देंगे शक्तिशाली समय कारक के कारण आप अपना शरीर त्याग देंगे लेकिन आपकी गतिविद्यों की महिमा उपरी ग्रह प्रनालियों में गई जाएगी और सभी बंधनों से पूरी तरह मुप्त होकर आप धर लोट आएंगे वापस भगवान के पास पार्ट 14 जो हमेशा आपके कारियों और मेरी गतिविद्यों को भी याद रखता है और जो आपके द्वारा की गई प्रार्थनाओं का जब करता है वो समय के साथ भौतिक गतिविद्यों की प्रतिक्रियाओं से मुप्त हो जाता है पार्ट 15 माइनस 17 प्रहलाद महाराज ने कहा है सर्वोच भगवान क्यूंकि आप पतित आत्माओं के प्रति इतने दयालू हैं मैं आपसे केवल एक आशीरवाद मांगता हूँ मुझे पता है कि मेरे पिता उनकी मृत्यू के समय आपकी द्रिष्टी से पहले ही शुद्ध हो चुके थे लेकिन आपकी सुन्दर शक्ती और सर्वोच शिता के बारे में उनकी अग्यानता के कारण वे आप पर अनावश्यक रूप से क्रोधित थे यह सोचकर की आप हत्यारे थे उसका भाई इस प्रकार उन्होंने सीधे तौर पर आपकी प्रभुता सभी जीवों के आध्यात्मिक गुरू की निंदा की और मेरे खिलाफ आपके भक्त भारी पापपूर्म गतिविद्यों को अंजाम दिया मेरी इच्छा है कि उसे इन पापी गतिविद्यों के लिएक शमा किया जाए पाठ अथारा भगवान के परम व्यक्तित्व ने कहा जो अच्छे व्यवहार वाले और सभी अच्छे गुनों से सजाए जाते हैं उस थान और वहां के राजवन्शों की निंदा की जाती है भले ही उनकी निंदा की जाती है 25. मेरे प्रिय प्रहलाद, रैतियों के राजा, मेरी भक्ती सेवा में सनलग्न होने के कारण, मेरा भक्त निम्न और उच्छ जीवों के बीच अंतर नहीं करता है वह हर तरह से कभी किसी से इर्शा नहीं करता 25. जो लोग आपके उदाहरन का अनुसरन करते हैं, वे स्वाभाविक रूप से मेरे शुध भक्त बनेंगे आप मेरे भक्त के सरवोत्तम उदाहरन हैं, और दूसरों को आपके पच्चिन्हों पर चलना चाहिए 25. मेरे प्यारे बच्चे, तुम्हारे पिता अपनी मृत्यू के समय मेरे शरीर के सपर्ष से ही शुध हो चुके हैं बहराल एक पुत्र का कर्तव या अपने पिता की मृत्यू के बाद श्राध कर्मकांद करना है ताकि उसके पिता को एक ग्रह प्रनाली में पदोननत किया जा सके जहां वो एक अच्छा नागरिक और भक्त बन सके 25. कर्मकांडों को करने के बाद अपने पिता के राज्य का प्रभार लें सिंघासन पर बैठो और भौतिकवादी गतिविद्यों से परेशान मत हो कृपया अपना मन मुझ पर स्थिर रखें बेदों के आदेशों का उलंगन किये बिना आपचारिक्ता के रूप में आप अपने विशेश कर्तवियों का पालन कर सकते हैं 25. श्री नारद मुनी ने जारी रखा इस प्रकार जैसा कि भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व ने आदेश दिया प्रहलाद महाराज ने अपने पिता के लिए अनुष्ठान समारो किये हे राजा युदिश्टित्त तब उन्हें ब्राहमनों के निर्देशा नुसार हिरन्यक्षिपू के राज्य में विराजमान किया गया था 25 भगवान ब्रम्हा अन्य देवताओं से घिरे हुए थे बेउज्ज्वल मुक वाले थे क्योंकि भगवान प्रसंद थे इस प्रकार उन्होंने दिवे बचनों के साथ भगवान से प्रार्थना की 25 भगवान ब्रम्हा ने कहा हैं सभी भगवानों के सरवोच भगवान पूरे ब्रमान के मालिक सभी जीवों के दाता हैं मूल व्यक्ति आदी पुरुष हमारे अच्छे भाग्य के कारण अब आपने इस पापी राक्षस को मार डाला है जो परेशानी दे रहा था पूरे ब् हो गया और सभी वैदिक आदेशों का उलंगन किया पाट 28 बड़े भाग्य से हिरनिक शिपू के पुत्र प्रहलाद महाराज को अब मृत्यू से मुक्त कर दिया गया है क्योंकि यदि पी वह एक बच्चा है वह एक महान भक्त है अब वह पूरी तरह से आपके चरंग कमलों के संद्रक्षन में है पार 29 मेरे प्यारे भगवान है भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व आप सर्वोच आत्मा हैं यदि कोई आपके दिवय शरीर का ध्यान करता है तो आप स्वाभाविक रूप से भई के सभी स्रोतों से उसकी रक्षा करते हैं यहां तक की मृत्यू के आस्म खत्रे से भी? पार्थ 30, भगवान ने उत्तर दिया, मेरे प्रिय भगवान ब्रम्हा, कमल के फूल से पैदा हुए महान भगवान, जैसे सांप को दूद पिलाना खतरनाक है, वैसे ही राक्षसों को आशीरवाद देना खतरनाक है, जो स्वभाव से क्रूर और इर्शाल नहीं हैं, इस तरह से बोले, भगवान ब्रम्हा को निर्देश देते हुए, फिर ब्रम्हा द्वारा पूजे जाने पर, भगवान उस स्थान से गायब हो गए, पार्थ 32, प्रहलाद महाराज ने तब ब्रम्हा, शिब और प्रजापती जैसे सभी देवताओं की पूजा की और प्रार्थना की, जो भगवान के सभी भाग हैं, पार्थ 33, इसके बाद, शुक्राचार्य और अन्य महान संतों के साथ, भगवान ब्रम्हा, जिनका आसन कमल के फूल पर है, ने प्रहलाद को ब्रमान के सभी राप्षिसों और दानवों का राजा बनाया, पार्थ 34, हे भगवान विश्नु के दो सहयोगी जो हिरन्याज बने थे और दिती के पुत्र हिरन्यक शिपू दोनों मारे गए थे, ब्रम से उन्होंने सोचा था की परमेश्वर, जो सब के हृदय में स्थित है, उनका शत्रू है, पार्थ 36, ब्राहमनों द्वारा शापित होने के कारण उन्ही दो सहयोगियों ने फिर से कुम्बकर्ण और दस्सिर वाले रावन के रूप में जन्म लिया, ये दोनों राक्षस भगवान रामचंदर की असाधारन शक्ती से मारे गए थे, पार्थ 37, भगवान रामचंदर के बानों से छेडे गए, कुम्बकर्ण और रावन दो जमीन पर लेग गए और अपने शरीर को छोड़ दिया, पूरी तरह से भगवान के विचार में लीन हो गए, जैसे कि उनके पिछले जन्मों में हिरन्यक शिप और हिरन्यक शिपू थे, पार्थ 38, उन दोनों ने मानव समाज में फिर से शिशुपाल और दंतवक्र के उन्होंने मृत्यू के समय मोक्ष प्राप्त किया, क्योंकि उन्होंने भगवान के बारे में सोचा था, उन्होंने आध्यात्मिक शरीर प्राप्त किया और उनके जैसा ही रूप धारन किया, जैसे काले ड्रोन द्वारा पकड़े गए कीडे ड्रोन के समान शरीर प्राप्त करते हैं। पार्ट चालीस भक्ती सेवा के द्वारा शुधभक्त जो निरंतर भग्वान के सर्वोच व्यक्तित्व के बारे में सोचते हैं, उनके समान शरीर प्राप्त करते हैं। इसे सर्प्य मुक्ती के रूप में जाना जाता है। यदिपी शिशुपाल, दंतवक्र और अन्य राजा क्रिश्न को शत्रु मानते थे, उन्होंने भी वही परिनाम प्राप्त किया। पार्ट 41, आपने मुझसे जो कुछ भी पूछा की शिशुपाल और अन्य लोगों ने मोक्ष कैसे फ्राप्त किया, हालांकि वे शत्रुता पूर्ण थे, अब मेरे द्वारा आपको समझाया गया है। वेराग्य का वर्नन करता है। यह भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व को स्रिजन, रखरखाव और विनाश के कारण के रूप में भी वर्नित करता है। प्रहलाद महाराज ने अपनी प्रार्थनाओं में भगवान के दिव्य गुनों का वर्नन किया है और यह भी वर्नन किया है कि कैसे देवताओं और राक्षसों के विभिन निवास्त भले ही भौतिक रूप से सम्रिध्ध हों, भगवान के निर्देश मात्र से नश्ट हो जात पार्थ 45 धर्म के वे सिध्धान्त जिनके द्वारा कोई वास्तव में भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व को समझ सकता है, भागवत धर्म कहलाते हैं, इसलिए इस कतन में जो इन सिध्धान्तों से संबंधित है, वास्तविक श्रेष्ठता का चीट से वर्नन किया गया है पार्थ 45 नारद मुनी ने जारी रखा, मेरे प्रिय महाराज युदिष्ठिर आप सभी पांडव अत्यंद भागेशाली हैं, क्योंकि भगवान के परम व्यक्तित्वक क्रिष्ण एक इनसान की तरह आपके महल में रहते हैं, महान संत लोग इसे अच्छी तरह जानते हैं, और इसलिए विलगातार इस घर में आते हैं, पार्थ 49 अवैक्तिक ब्रहम स्वयम क्रिष्ण हैं क्योंकि क्रिष्ण निर्वैक्तिक ब्रहम का स्रोथ हैं, वह महान संतो द्वारा मांगी गई दिव्यानन्द का मूल है, फिर भी वफ सर्वोच व्यक्ति आपका सबसे प्रिय आत्मिक गुरू के रूप में कार्य करता है, पार्थ 50 भगवान शिव और भगवान ब्रहमा जैसे श्रेश व्यक्ति भगवान क्रिष्ण के परम व्यक्तित्व के सत्यका ठीक से वर्नन नहीं कर सके, मौन, ध्यान, भक्ति सेवा और त्याग के व्रतों का पालन करने वाले म महान संतों द्वारा हमेशा सभी भक्तों के रक्षक के रूप में पूजे जाने वाले भगवान हम पर प्रसन हों। फिर से कैसे बढ़ाया। कृपया इन घटनाओं का वर्नन करें। पाठ तिरपन नारद मुनी ने कहा, जब देवता, जो हमेशा भगवान क्रिष्ण की दया से शक्तिशाली होते हैं, असुरों से लड़े, असुरों की हार हुई, और इसलिए उन्होंने राक्षसों में सब इन आवासों के कारण राक्षसों के सेनापती देवताओं के लिए अद्रिश्य रहे। इस अफसर का लाब उठाकर, राक्षसों ने अपनी पूर्व शत्रुता को याद करते हुए, तीनों लोकों, उप्री, मध्य और निम ग्रह प्रनालियों को जीतना शुरू कर पार्ट शप्पन, इसके बाद, जब राक्षसों ने उच्छ ग्रह प्रनालियों को नश्ट करना शुरू कर दिया था, तो उन ग्रहों के शासक भगवान शिव के पास गए, पूरी तरह से उनके सामने आत्मसमर्पन कर दिया और कहा, प्रिय भगवान, हम तीनों लोकों मे रहने वाले देवताओं का विनाश होने वाला है, हम आपके अनुयाई हैं, कृपया हमें बचाएं, पार्ट शप्पन, सबसे शक्तिशाली और सक्षम भगवान शिव ने उन्हें आश्वस्त किया और कहा, जरो मत फिर उन्होंने अपने तीरों को अपने धनुश पर तिका दिया और उन्हें राक्षसों के कबजे वाले तीन निवासों की ओर छोड़ दिया, पार्ट अथावन, भगवान शिव द्वारा छोड़े गए तीर सूर्य की दुनिया से निकलने वाली अगनिमे पुंजों की तरह दिखाई दिये और तीन आवासिये हवाई जहाजों को जो तब दिखाई नहीं दे रहे थे पार्ट उन्सट भगवान शिव के सुनहरे बानों से हमला करते हुए उन तीन आवासों के सभी आसुरी निवासियों की जान चली गई और वे नीचे गिर गए तब महान रहसिवादी माया दानव ने राक्षसों को उनके द्वारा बनाए गए अमरित के कुए में गिरा दिया पार्ट साथ जब राक्षसों के शव अमरित के संपर्प में आए तो उनके शरीर वज्व से अजेय हो गए वे बड़ी शक्ती से संपन बिजली भेदने वाले बादलों की तरह हो थे पार्ट 61 भगवान शिव को बहुत अधिक दुखी और निराश देखकर भगवान के सरवोच व्यक्तित्व भगवान विश्णू ने विचार किया कि माया दानव द्वारा बनाई गई इस उब्द्रव को कैसे रोका जाए पार्ट 62 तब भगवान व्रहा एक बच्छडा और भगवान विश्णू एक गाए बन गए और दोपहर के समय उन्होंने घरों में प्रवेश किया और कुवे में सारा अमरित पिया पार्ट 63 राक्षस बच्छडे और गाए को देख सकते थे लेकिन भगवान के परम व्यक्तित्व की उर्जा द्वारा निर्मित ब्रम के कारण राक्षस उन्हें मना नहीं कर सके महान रहसेवादी माया दानव को पता चला की बच्छड़ा और गाए अमरित पी रहे हैं और वे इसे भविश्य की अद्रिश्य शक्ति समझ सकते हैं इस प्रकार उसने राक्षसों से बात की जो गंभी रूप से विलाप कर रहे थे पार्ट चौसट माया दानव ने कहा भगवान ने अपने लिए दूसरों के लिए या अपने लिए और दूसरों के लिए जो नियत किया है उसे कहीं भी या किसी के द्वारा पूर्ववत नहीं किया जा सकता है चाहे कोई देवता हो राक्षस हो इनसान हो या कोई और ग्रंथ 65-66 नारद मुनी ने जारी रखा ततपश्चात भगवान कृष्ण ने अपनी व्यक्तिगत शक्ती से धर्म, ज्यान, त्याग, एश्वर्यक तपस्या, शिक्षा और गति विद्यों से युक्त भगवान शिव को सभी आवशिक सामगरी जैसे रत, सारती, ध्वच से स सुसज्जित किया, घोले, हाथी, धनुष, धाल और बान, जब भगवान शिव इस तरह से पूरी तरह से सुसज्जित हो गए, तो बे अपने बानों के साथ रत पर बैट गए और राप्शिसों से लड़ने के लिए जुब गए, पार्ट सर्सट, मेरे प्रिया राजा यु देवताओं, संतों, पिताओं, सिद्धों और विबिन महान हस्तियों ने भगवान शिव के सिर पर फूलों की वर्शा की, उनकी सभी जीत की कामना की, और अपसराएं बड़े आनंद के साथ जब और नृत्य करने लगी पार्ट 79, हे राजा युदिश्थिर, इस प्रकार भगवान शिव को त्रिपुरिरी के रूप में जाना जाता है, जो राक्षसों के तीन निवासों का विनाशक है, क्योंकि उन्होंने इन आवासों को जला कर राख कर दिया था भगवान ब्रम्हा की अध्यक्षता में देवताओं द्वारा पूजा की जा रही थी, भगवान शिव अपने निवास पर लौट आए पार्ट सत्तर, भगवान, श्री कृष्ण एक इनसान के रूप में प्रकट हुए, फिर भी उन्होंने अपनी शक्ती से कई असामान्य और अद्वुत लीलाएं की मैं उनके कारियों के बारे में महान संतो द्वारा पहले से ही कही गई बातों से अधिक कैसे कह सकता हूँ प्रतेक व्यक्ति को उसकी गतिविद्यों से शुद्र किया जा सकता है, केवल सही स्रोथ से उनके बारे में सुनकर पुस्तकाले, श्वीमत भागवत्म, भागवत्पुरान, सर्व साथ, ईश्वर का विग्यान अध्याए 11 दपफेक्ट सोसाइटी, फोर सोशल क्लासेस यह अध्याए उन सामाने सिध्धानतों का वर्नन करता है जिनका पालन करके एक इनसान और विशेश रूप से आध्यात् के बारे में पूछताच की, जो मानव सभयता की सर्वोच स्थिती को दर्शाता है। जब महाराज युदिश्टिर ने नारद मुनी से इन मामलों के बारे में पूछा तो नारद मुनी ने अपने स्वयम के बयान देना बंद कर दिया और भगवान नारायन के बयानों को नातन धर्म, शाश्वत धार्मिक व्यवस्था के रूप में जाना जाता है। वर्णाश्रम प्रणाली ब्राहमन, शत्रिय, बैश्य और शूद्र के विभाजनों को चित्रित करती है। यह संसकारों की प्रणाली को भी निर्धारित करता है। गर्भधान संसकार एक बच्च देवता की पूजा करना, दूसरों को देवता की पूजा करना सिखाना, वैदिक साहित्य का अध्यन करना, वैदिक साहित्य को पढ़ाना, दूसरों से दान्स विकार करना और फिर से दूसरों को दान देना है। एक ब्राहमन को अपनी आजीविका इन शेर व्यावसाइक कर एक शत्रिय का करतव या नागरिकों को सुरक्षा देना और उन पर कर लगाना है लेकिन उसे ब्राहमनों पर कर लगाने की मना ही है इसलिए क्रिश्न भावनामृत आंदोलन के सदस्यों को सरकारी कराधान से छूट दी जानी चाहिए शत्रिय ब्राहमनों को छोड़कर सभी प अंतुष्ट रहना चाहिए राहमनों के लिए आजीविका के अन्यसाधन भी निर्धारित हैं और ये चार हैं शालिन, ये आवर्ट, शिला और उचाना इन व्यावसाइक करतव्यों में से प्रतेक्रमिक रूप से बहतर है जो सामाजिक जीवन के निम्स्तर में है जब तक अवर्शिक नहो उच्छ वर्ट के पेशे को स्वीकार नहीं कर सकता आपातकाल के समय शत्रियों को छोड़कर सभी वर्ट दूसरों के पेशे वर करतव्यों को स्वीकार कर सकते हैं ता सिलोंचन, अमृता, आयाचिता, मूत, येचना, प्रमिता, कर्ण, और सत्यनिता, वान प्र प्रशिद्ध्धिया का लक्षण और प्रुष्य वर्व और प्रत्य सेवा है। ब्राहमन, शत्रिय, वैशिय और शूद्व के लक्षन बहुत महत्वपून हैं और इसलिए व्यक्ति को केवल इन लक्षनों से नामित किया जाना चाहिए नकी जन्व से नारद मुनी और सभी महान व्यक्तियों द्वारा जन्व से पदनाम की सक्त मना ही है पार एक शुदेव गोस्वामी ने जारी रखा प्रहलाद महाराज की गतिविद्यों और चरित्र के बारे में सुनने के बाद जिन्हें भगवान ब्रम्हा और भगवान शिव जैसे महान व्यक्तियों के बीच पूजा और चर्चा की जाती है युदिष्ठिर महाराज महान व्यक्तित्वों में सबसे सम्मानित राजा ने फिर से महान संत नारद मुनी से पूछ ताच की बहुत खुशी का मूड पार दो महाराज युदिष्ठिर ने कहा मेरे प्रिय भगवान मैं आपसे धर्म के सिध्धानतों के बारे में सुनना चाहता हूँ जिसके द्वारा व्यक्ति जीवन के अंतिम लक्षिप भक्ति सेवा को प्राप्ट कर सकता है मैं मानव समाज के सामान्य व्यावसाइक कर्तवयों और वर्नाश्रम धर्म के रूप में जानी जाने वाली सामाजिक और आध्यात्मिक उन्नती की प्रनाली के बारे में सुनना चाहता हूँ पार्ट तीन है श्रेश्ट ब्राहमन आप सीधे प्रजापती भगवान ब्रम्हा के पुत्र हैं। आपकी तपस्या, रहसेवादी योग और समाधी के कारण आप भगवान ब्रम्हा के सभी पुत्रों में सर्वश्रेश्ट माने जाते हैं। पार्ट चार, शांतिपूर्ण जीवन और दया में आपसे श्रेश्ट कोई नहीं है और आपसे बहतर कोई नहीं जानता की भगती सेवा कैसे करें या सर्वश्रेश्ट ब्राहमन कैसे बनें। इसलिए आप गोपनिय धार्मिक जीवन के सभी सिध्धानतों को जानते हैं और उन्हें आपसे बहतर कोई नहीं जानता। अब भी वे अभी भी बद्रीकाश्रम नामकस्थान के पास बड़ी तपस्या करने में लगे हुए हैं। दया, तपस्या, महीने के कुछ दिनों में उकवास करना, दिन में दो बार स्नान करना, सहन्शीलता, सही और गलत के बीच भेदभाव, मन पर नेंतरन, पर नेंतरन इंद्रियों, अहिंसा, ब्रहमचर्यक, दान, शास्त्रों का वाचन, सरलता, संतोष, संतों की सेवा करना, दीरे दीरे अनावशिक व्यस्तताओं को छोड़ना, मानव समाज की अनावशिक गतिविद्यों की निरर्थक्ता को देखना, मौन और गंभीर रहना और अनावशिक बात करने से बचना, विचार करना कोई शरीर हो या आत्मा, सभी जीव इन गति विद्यों और निर्देशों का जब करते हुए, हमेशा इन गति विद्यों और निर्देशों को याद करते हुए सेवा करने का प्रयास करना, पूजा करना, प्रणाम करना, सेवक बनना, मित्र बनना और अपना सर्वस्ट समर्पन करना। रुकावट के किया गया है और जिन्हें भगवान ब्रह्मा द्वारा अनमोदित किया गया है वेद्विज हैं या द्विज हैं। ऐसे ब्रहमन, प्षत्रिय और वैश्य अपनी पारिवारिक परंप्राओं और अपने व्यवहार से शुद्ध होकर भगवान की पूजा करें, वेदों का अध्यन करें और दान करें। इस प्रणाली में उन्हें चार आश्रमों, ब्रमचार्य, ग्रिहस्थ, वान्प्रस्थ और सन्यास के सिध्धान्तों का पालन करना चाहिए। ब्राह्मनों के निर्देशों का पालन करना चाहिए और क्रिशी, व्यापार और गायों की सुरक्षा जैसे व्यावसाइक कर्टव्यों में सनलग्न होना चाहिए। या वह यहां और वहां बचा हुआ अनाज अनाज व्यापारियों की दुकानों में एकत्र कर सकता है। ये चार जीविका के साधन हैं जिन्हें ब्राह्मन भी अपना सकते हैं। इन चारों में से प्रतेक क्रमागत रूप से पूर्ववर्ती की तुलना में बहतर है। पार्ट सत्रा आपातकाल के समय को छोड़कर निम्म व्यक्तियों को उन लोगों के व्यावसाइक करतवियों को स्वीकार नहीं करना चाहिए जो उच्छतर हैं। जब ऐसी कोई अपात स्थिती होती है तो निश्चित रूप से प्षत्रिय को छोड़कर हर कोई दूसरों की आजीविका के साधन को स्वीकार कर सकता है। पार्ट अथारा माइनस बीज आपातकाल के समय कोई भी विविन प्रकार के व्यवसायों को स्वीकार कर सकता है जिन्हें सीता, अमरित, मूता, प्रमित और सत्यनिष्ठा कहा जाता है लेकिन किसी को भी कुत्ते के पेशे को कभी भी स्वीकार नहीं करना चाहिए। खेट से अनाज इकर्था करने वाले उचेचला के पेशे को ओत कहा जाता है। बिना भीक मांगे इकर्था करना अमरित कहलाता है, भीक मांगना मूत कहलाता है, जमीन जोतना प्रमित कहलाता है, और व्यापार को सत्यनिष्ठा कहा जाता है। हालां कि निम्ण श्रेनी के व्यक्तियों की सेवा में सनलग्न होना कुत्तों का पेशा स्ववृत्ति कहलाता है विशेश रूप से ब्राह्मनों और क्षत्रियों को शूद्रों की निम्ण और ग्रिनित सेवा में सनलग्न नहीं होना चाहिए ब्राहमनों को सभी वैदिक ज्यान से अच्छी तरह परिचित होना चाहिए और क्षत्रियों को देवताओं की पूजा से अच्छी तरह परिचित होना चाहिए पार्ट 21 ब्राहमन के लक्षन मन पर नियंतरन इंद्रियों पर नियंतरन तपस्या और तपस्या सवच्छता संतुष्टी शमा सरल्ता ग्यान दया सत्यता और भगवान के सरवोच व्यक्तित्व के प्रती पूर्ण समर्पन है पार्ट 22 युद्ध में प्रभावशाली होना अजेया धहर्यवान चुनोती देने वाला और परोपकारी होना शारीरिक आवशकताओं को नियंतरित करना शमाशील होना राहमनवादी प्रकृती से जुड़ा रहना और हमेशा हस्मुक और सत्यवादी रहना येक्षत्रिय क पार्ट 23 हमेशा देवताओं आध्यात्मिक गुरू और सरवोच भगवान विश्नु के प्रती समर्पित रहना धार्मिक सिध्धान्तों आर्थिक विकास और इंड्रियत्रिप्ती धर्म अर्थ और काम में उन्नती के लिए प्रयास करना आध्यात्मिक गुरू और शास्त् पार्ट 25 पती की सेवा करना पती के प्रती हमेशा अनुकूल रहना पती के रिष्टेदारों और दोस्तों के प्रती समान रूप से अच्छी तरह से व्यवहार करना और पती की प्रतिग्याओं का पालन करना ये चार सिध्धान्त हैं जिनका पालन महिलाओं को पवित्र कहा जाता है डॉट ग्रंट 26-27 एक पवित्र महिला को अपने पती की खुशी के लिए अच्छी तरह से तयार होना चाहिए और सोने के आभूशनों से खुद को सजाना चाहिए हमेशा स्वच और आकर्शक वस्त्रधारं करके उसे घर की जाडू और पानी और अन्यतरल पदार्थ उसे घर का सामान इकठा करना चाहिए और घर को हमेशा धूप और फूलों से सुगंदित रखना चाहिए और अपने पती की इच्छाओं को पूरा करने के लिए तयार रहना चाहिए विनम्र और सत्यवादी होकर इंद्रियों को वश्में करके और मधूर वचनों में बोलत भालने में बहुत कुशल होना चाहिए और धार्मिक सिध्धानतों से पूरी तरह वाकिफ होना चाहिए, उसे मनभावन और सत्य बोलना चाहिए और बहुत सावधान और हमेशा स्वच और शुद्ध रहना चाहिए, इस प्रकार एक पवित्र महिला को पती की सेवा में सनह से स पार्ट उन्तीस जो स्त्री भाग्य की देवी के पच्चिनों का सक्ती से पालन करते हुए अपने पती की सेवा में संलगन होती है, वो निश्चित रूप से अपने भक्त पती के साथ भगवान के पास वापस लोटती है और वैकुंद ग्रहों में बहुत खुशी से रहती जो चोर नहीं हैं, उन्हें अंतेवासय या चांगल कुट्ते खाने वाले के रूप में जाना जाता है और उनके वन्शानुगत रीती रिवाज भी होते हैं। ग्रंथ 33-34 मेरे प्रियराजा यदि एक खेत में बार बार खेती की जाती है तो उसके उत्पादन की शक्ती कम हो जाती है और जो भी बीज बोया जाता है वह नश्ट हो जाता है। जिस प्रकार आग पर गी की बूंदें आग को कभी नहीं बुझाती लेकिन गी की बार से ऐसी कामनाओं की अधिक्ता पूरी तरह से कम हो जाती है। पार्ट 35 यदि कोई ब्राह्मन, शत्रिय, वैश्य या शूद्र होने के लक्षन दिखाता है जैसा की उपर वर्नित है भले ही वह एक अलग वर्ग में प्रकट हुआ हो उसे वर्गी करम के उन लक्षनों के अनुसार स्वीकार किया जाना चाहिए। पुस्तकाले, श्रीमत भागवत्म, भागवत्पुरान, सर्ग साथ, ईश्वर का विग्यान अध्याए बारा संपूर्ण समाज, चार आध्यात्मिक वर्ग यह अध्याए विशेश रूप से ब्रमचारी और वानप्रस्थ अवस्था में व्यक्ति का वर्नन करता है और यह ब्रहमचर्य, ग्रिहस्थ, वानप्रस्थ और सन्यास के रूप में जाना जाता है। उसे नित्य प्राता विक्षा एकत्रित करनी चाहिए और सानकाल में जो भी विक्षा एकत्रित की है उसे गुरू को अर्पित करना चाहिए। पर नियंत्रन रखना चाहिए और जहां तक हो महिलाओं की संगती से बचने का प्रयास करना चाहिए। एक ब्रह्मचारी को बहुत सक्ती से महिलाओं के साथ रहने से बचना चाहिए और ग्रहस्तों और महिलाओं के आदी लोगों से नहीं मिलना चाहिए। नहीं ब्रह्मचारी को एकांत स्थान में स्त्री से बात करनी चाहिए। इस तरह से ब्रह्मचारी के रूप में अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद किसी को अपने गुरू को दक्षिना, कृतग्यता की भेट देनी चाहिए। और फिर वह घर के लिए निकल सकता है और अगले आश्रम को स्वीकार कर सकता है ग्रिहस्ट आश्रम या फिर वह जारी रह सकता है ब्रह्मचारी आश्रम बिना मिलावट के शास्त्रों में ग्रिहस्ट आश्रम और ब्रह्मचारी आश्रम के कर्तवियों के साथ साथ सन्यासि के लिए कर्टब्यों का निर्धारन किया गया है एक ग्रिहस्त बिना किसी प्रतिबंद के यौन जीवन का आनंद लेने के लिए नहीं है दरसल वैदिक जीवन का पूरा उद्देश यौन भोग से मुक्त होना है सबी आश्रम आध्यात्मिक प्रगती के लिए पहचाने जाते प्रिहस्त कुस्त्री को भोग के लिए स्विकार नहीं करना चाहिए वीर्य बर्बाद करना भी अवैद सेक्स है प्रिहस्त आश्रम के बाद एक और आश्रम है जिसे वानप्रस्त के नाम से जाना जाता है जो प्रिहस्त और सन्यास के बीच में है वानप्रस्त क्रम में एक व्यक्ति को खाद्यान खाने में प्रतिबंदित किया जाता है और पेड़ पर पके हुए फल खाने से मना किया जाता है। नहीं उसे आग से खाना बनाना चाहिए, हालां कि उसे कारू खाने की अनुमती है, वह नाज जो यग्य में चड़ाया गया है। वह प्राकृतिक रूप से ओगाय गय फल और अनाज भी खा सकता है। तो उसे धीरे धीरे सब कुछ बंद कर देना चाहिए और इस तरह अपने शरीर को छोड़ देना चाहिए। पार्ट एक नारद मुनी ने कहा, एक छात्र को अपनी इंद्रियों को पूरी तरह से नियंत्रत करने का अभ्यास करना चाहिए। उसे बिनम्र होना चाहिए और आध्यात्मिक गुरु के लिए द्रिर्मित्रता का रवया रखना चाहिए। एक महान वरत के साथ ब्रमचारी को गुरु कुल में रहना चाहिए केवल गुरु के लाप के लिए। पार्ट दो, दिन और रात दोनों समयों पर अर्थात सुबह और शाम को उसे आध्यात्मिक गुरु अग्नी, सूर्य देवता और भगवान विश्नु के विचारों में पूरी तरह से लीन होना चाहिए और गायत्री मंत्र का जाप करके उनकी पूजा करनी चाहिए। पार्ट तीन आध्यात्मिक गुरु द्वारा बुलाए जाने के कारण छात्र को नियमित रूप से वैदिक मंत्रों का अध्यान करना चाहिए। पार्ट तीन आध्यात्मिक गुरु द्वारा भोजन लेने का आदेश दिये जाने पर ही उसे खाना चाहिए। इंद्रियों को पूर्ण रूप से वश में करते हुए उसे जितना आवश्यक हो उतना ही स्त्रियों या स्त्रियों के नियंत्रन में रखना चाहिए। पार्ट साथ एक ब्रमचारी या जिसने ग्रिहस्थ आश्रम पारिवारिक जीवन को स्वीकार नहीं किया है। उसे महिलाओं के साथ या महिलाओं के बारे में बात करने से सक्ती से बचना चाहिए। क्योंकि इंद्रिया इतनी शक्तिशाली हैं कि वे एक सन्यासी के मन को भी उत्तेजित कर सकते हैं जो कि एक सन्यासी का सदस्य है। जीवन का क्रम, पार्ट आठ यदी आध्यात्मिक गुरू की पत्नी युवा है, तो एक युवा ब्रमचारी को उसे अपने बालों की देख भाल करने, अपने शरीर को तेल से मालिश करने या मा की तरह सने से स्नान करने की अनुमती नहीं देनी चाहिए पार्ट नौ, स्त्री की तुलना आग से की गई है, और पुरुष की तुलना मक्खन के बर्तन से की गई है, इसलिए मनुश्य को चाहिए कि वो अपनी ही पुत्री के साथ भी एकांत स्थान पर मेल मिलाप करने से बचे, इसी तरह उसे अन्य महिलाओं के साथ संबंध बनाने स से भी बचना चाहिए, महिलाओं के साथ केवल महत्वपूर्ण व्यवसाय के लिए ही जुरना चाहिए अन्यता नहीं, पार्ट दस्ट जब तक जीव पूरी तरह से आत्मसाफशातकार नहीं होता है, जब तक वो अपने शरीर के साथ पहचान करने की गलत धारना से स्वतंत पार्ट 11, सभी नियम और कानून समान रूप से ग्रिहस्ट और सन्यासी, त्यागी जीवन के सदस्य पर लागू होते हैं, हालांकि ग्रिहस्ट को आध्यात्मिक गुरुद्वारा प्रजनन के लिए अनुकूल अबधी के दोरान यौन संबंद बनाने की अनुमती दी जाती पार्ट 12, ब्रमचारी या ग्रिहस्ट जिन्होंने उपर वर्नित ब्रहमचर्य का वरत लिया है, उन्हें निमनलिखित में लिप्त नहीं होना चाहिए, आखों पर पाउड़ा या मलहम लगाना, तेल से सिर की मालिश करना, हाथों से शरीर की मालिश करना, किसी महिला को उपर वर्नित नियमों और बिनियमों के अनुसार, जो दो बार पैदा हुआ है, अर्थात ब्रहमन, क्षत्रिय या वैश्य उसे आध्यात्मिक गुरू की देखरेक में गुरू कुल में रहना चाहिए, बहां उन्हें अपनी क्षमता और अध्यन की शक्ती के अनुसार सभी बैदिक साहित्य उनके पूरक और उपनिशदों का अध्यन और अध्यन करना चाहिए, यदि संभव हो तो छात्रिया शिष्य को आध्यात्मिक गुरू के अनुरोद के पारिश्रमिक के साथ आध्यात्मिक गुरू को पुरस्कृत करना चाहिए, और फिर गुरू के आध्य इश्का पालन करते हुए, शिश्य को अन्य आश्रमों में से एक को छोड़ देना चाहिए, अर्थात ग्रिहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम या सन्यास आश्रम जैसा वो चाहता है। वानप्रस्थ आश्रम या सन्यास आश्रम में हो, उसे हमेशा सर्वोच भगवान की सर्वव्यापी उपस्थिती का एहसास होना चाहिए, क्योंकि इस तरह से यह समझना संभव है परमसत्य। उसे ऐसे अनाज भी नहीं खाने चाहिए जो बिना खेत की जुताई के उगाए हो लेकिन पूरी तरह से पके नहों। नहीं वानप्रस्थ को आग में पका हुआ अनाज खाना चाहिए, दरसल उसे धूप से पके फल ही खाने चाहिए। पार्ट उन्नीस एक वानप्रस्थ को जंगल में प्राकृतिक रूप से उगाए गए फलों और अनाज से बलिदान के लिए केक तयार करना चाहिए। जब उसे कुछ नया अनाज मिले तो उसे अपने पुराने अनाज के भंडार को छोड़ देना चाहिए। पार्ट बीस एक वानप्रस्थ को केवल पवित्र अगनी को रखने के लिए फूस की जोपड़ी तयार करनी चाहिए या पहार में एक गुफा की शरन लेनी चाहिए लेकिन उसे व्यक्तिगत रूप से स्थाई हिमपात, हवा, आग, बारिश और सूर्य की चमक का अभ्यास क पार्ट बीस एक वानप्रस्थ को अपने सिर पर उलजे हुए बालों को धारन करना चाहिए और अपने शरीर के बालों, नाखूनों और मूंचों को बढ़ने देना चाहिए। पस्या से परेशान या परेशान न हो। आत्मग्यानी व्यक्ति जिसे पूर्म ग्यान है, उसे शरीर के विभिन अंगों को उनके मूर्स रोतों में मिला देना चाहिए। शरीर में छिदर आकाश के कारण होते हैं, श्वास की प्रक्रिया वायू से होती है, शरीर की गर्मी आग से होती है, और वीर्य और बल्गम पानी के कारण होता है। त्वचा, मासपेशी और हर्डी जैसे कठोर पदार्थ प्रित्वी के कारण होते हैं। मृत्यू को दिया जाना चाहिए। मित्या अहनकार, जो प्रकृति के भौतिक गुनों के प्रभाव में हैं और जो सोचने के लिए प्रेरित करता है, मैं या शरीर हूँ और इस शरीर से जुरी हर चीज मेरी है, को भौतिक गतिविधियों के साथ रुद्र में मिला दिया जाना चाहिए। जूटे अहनकार के प्रमुक देवता, भौतिक चेतना, विचार के लक्षे के साथ व्यक्तिगत जीव में विलीन हो जानी चाहिए और भौतिक प्रकृति के गुनों के तहट काम करने वाले देवताओं को विकृत जीवों के साथ सरवोचह होने में विले किया जाना प्रित्वी को जल में, जल को सूर्य के तेज में, इस तेज को वायू में, वायू को आकाश में, आकाश को मिथ्या अहनकार में, मिथ्या अहनकार को समगर भौतिक उर्जा में, समगर भौतिक उर्जा में समाहित कर लेना चाहिए अव्यक्त सामगरी, भौतिक उर्जा की प्रधान विशेष्टा और अंत्मे परमात्मा में भौतिक अभिविक्ती की घटक विशेष्टा पार्ट 31 जब सभी भौतिक पदनाम इस प्रकार अपने अपने भौतिक तत्वों में विलीन हो जाते हैं तो जीवित प्राणी, जो सभी अंतत्व पूरी तरह से आध्यात्मिक हैं, सरवोच होने के साथ गुनवत्ता में एक होने के कारण भौतिक अस्तित्वर से समाप्थ हो जाना चाहिए, क्योंकि जिस लकडी में वे हैं, उसके बाद आग की लप्टे समाप्थ हो जाती हैं जलाने का सेवन किया जाता है, जब भौतिक शरीर को उसके विभिन भौतिक तत्वों में वापस कर दिया जाता है, तो केवल अध्यात्मिक प्राणी ही रहता है, यह अध्यात्मिक प्राणी ब्रह्म है और गुन में परग्रम के समान है, अध्याय तेरह एक आदर्श व्यक अब इस अध्याय में उन्होंने सन्यासियों द्वारा पालन किये जाने वाले नियामक सिध्धान्तों का विशेश रूप से वर्नन किया है। शक्ताओं के संबंध में किसी पर भी निर्भरता से मुक्त, किसी को भी लगबक कुछ भी नहीं पहने या वास्तव में नगना होकर हर जगह यात्रा करनी चाहिए। शक्ताओं को नहीं अपनाना चाहिए और नहीं उसे एक महान वक्ता बनने का प्रयास करना चाहिए। उसे अनावश्यक तर्क वितर्क का मार्ग भी त्याग देना चाहिए और किसी भी परिस्थिती में किसी पर निर्भर नहीं रहना चाहिए उसे लोगों को अपने शिशे बनने के लिए लुभाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए ताकि उनके शिश्यों की संख्या बढ़ सके उसे जीविका के साधन के रूप में अनेक पुस्तकें पढ़ने की आदत छोड़ देनी चाहिए और उसे मंदिरों और मठों या मठों की संख्या बढ़ाने का प्रयास नहीं करना चाहिए जब एक सन्यासी इस प्रकार पूरी तरह से स्वतंत्र, शांति पूर्ण और सुसजित हो जाता है तो वो मृत्यू के बाद अपने इछित गंतव्य का चैन कर सकता है और उस गंतव्य तक पहुँचने के सिध्धानतों का पालन कर सकता है पूर्ण ज्यानी होते हुए भी गूंगे की भाती सदा मौन रहना चाहिए और बेचैन बालक की भाती यात्रा करनी चाहिए इस संबंध में नारद मौनी ने प्रहलाद और एक सादू व्यक्ति के बीच एक बैठक का वर्नन किया जिसने एक अजगर के जीवन का तरीका अपनाया था इस प्रकार उन्होंने परमहंस के लक्षनों का वर्नन किया एक व्यक्ति जिसने परमहंस अवस्था प्राप्ट कर ली है, वो पदार्थ और आत्मा के बीच के अंतर को अच्छी तरह जानता है। वो भौतिक इंद्रियों को त्रिप्ट करने में बिल्कुल भी दिल्चस्पी नहीं रखता क्योंकि वो हमेशा भगवान की भक्ती सेवा से आनन्द प्राप्ट करता है। द्धानतों के संदर्व के बिना कुछ भी और सब कुछ कर सकता है। उसकी कभी भी भौतिक वादी पुरुषों के साथ तुलना नहीं की जानी चाहिए, नहीं वह ऐसे पुरुषों के निर्णियों के अधीन है। पार्ट दो, जीवन के त्यागी क्रम में एक व्यक्ती खुद को धकने के लिए एक पोशाक से भी बचने की कोशिश कर सकता है। अगर वह कुछ भी पहनता है, तो वह केवल एक लंगोटी होना चाहिए, और जब कोई आवश्यक्ता नहीं होती है, तो एक सन्यासी को एक दा पर आश्रित न होते हुए भी उसे सदेव सभी जीवों का मित्रवत शुबचिन तक होना चाहिए और नारायन का एक शांतिपूर्ण आनन्य भक्त होना चाहिए। इस तरह उसे एक जगह से दूसरी जगह जाना चाहिए। आप देखना चाहिए। पार्ट शे चून की भौतिक शरीर का नाश होना निश्चित है और किसी के जीवन की अबदी निश्चित नहीं है, इसलिए ना तो मृत्यू और नहीं जीवन की प्रशंसा की जानी चाहिए। बलकि शाश्वत समयकारक का निरीक्षन करना चाहिए जिसमें जीवस्वयम प्रकट होता है और गायब हो जाता है। पार्ट साथ साहित्य जो समय की बरबादी है, दूसरे शब्दों में आध्यात्मिक लाप के बिना साहित्यक को अस्वीकार कर दिया जाना चाहिए। पार्ट नौ एक शांतिपूर्ण सुसजित व्यक्ति जो वास्तव में आध्यात्मिक चेत्ना में उन्नत है, उसे सन्यासी के प्रतीकों को स्वीकार करने की आवश्यक्ता नहीं है, जैसे की त्रिदिन्ड और कमशलू, आवश्यक्ता के अनुसार वह कभी उन प्रतीकों को स चैन बच्चे की तरह पेश करना चाहिए, और यदिपी वह सबसे बड़ा विचारशील वक्ता है, फिर भी उसे खुद को एक गूंगे की तरह पेश करना चाहिए। पर पहुंचे, जहां सहया नामक एक परवत था। वहाँ उन्हें एक महान संत मिला, जो जमीन पर पढ़ा था, मिटी और धूल से धका हुआ था, लेकिन आध्यात्मिक रूप से बहुत उन्नत था। पार्ट 14, न तो उस साधू व्यक्ती की गतिविदियों से, उसकी शारी पूजा की और उन्हें प्रनाम किया। इस प्रकार संत की पूजा करने और संत के चरंग कमलों में अपना सिर्स पर्श करने के बाद, प्रहलाद महाराज ने उन्हें समझने के लिए बहुत बिनमरता से इस प्रकार पूछ ताच की। ग्रंथ 16-17, सादू को मोटा देखकर प्रहलाद महाराज ने कहा, मेरे प्रिय श्रीमान, आप अपनी आजीविका कमाने के लिए कोई प्रयास नहीं करते हैं, लेकिन आपके पास एक भौतिकवादी भोगी की तरह एक मोटा शरीर है। मैं जानता हूँ कि अगर कोई बहुत अमीर है और उसके पास करने के लिए कुछ नहीं है, तो वो खाने और सोने और कोई काम ना करने से बेहत मोटा हो जाता है। बुद्धिमान प्रतीत होता है। दिल को भाने वाली बाते कह कर आप बहुत अच्छा बोल सकते हैं। आप देखते हैं कि सामान्य रूप से लोग सकारात्मग गतिविधियों में लगे हुए हैं, फिर भी आप यहां निश्प्रिये पढ़े हैं। पार्ट 20, नारद मुनी ने आगे कहा, जब दैतियों के राजा प्रहलाद महाराज ने संथ से इस प्रकार प्रशन किया, तो वे अमरित वचनों की इस बोच्छार से मोहित हो गए, और उन्होंने मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ प्रहलाद महाराज की जिग्यासा का उत और अस्वीकृती के परिनाम जैसे वे हैं, पार्ट 22, नारायन, भगवान के सर्वोच व्यक्तित्वत, जो सभी एश्वर्य से भरे हुए हैं, आपके शुदभख्त होने के कारण आपके हरिदय के मूल में प्रमुक हैं, वो हमेशा अग्यान के सभी अंधकार को दूर भग मैं इस संबंद में चुप नहीं रह सकता, क्योंकि आप जैसे व्यक्तित्व को आत्मशुद्धी की इच्छा रखने वाले व्यक्ति से बात करने के लिए उप्युक्त हैं, पार्ट 24, अत्रिप भौतिक इच्छाओं के कारण, मैं भौतिक प्रकृती के नियमों की लहरों द्वारा बहकाया जा रहा था, और इस प्रकार मैं विभिन गतिविद्यों में सनलगन था, जीवन के विभिन रूपों में अस्तित्व के लिए संघर्ष कर रहा था, पार्ट 25, पिकास की प्रक्रिया के दौरान, जो अवांशित भौतिक इंद्रियत्रिप्ती के कारण फल नहीं है, इसलिए इसके विप्रीत परिनाम देखकर मैंने भौतिकवादी गतिविद्यों में भाग लेना बंद कर दिया है, पार्ट 27, जीवों के लिए जीवन का वास्तविक रूप आध्यात्मिक सुख में से एक है, जो वास्तविक सुख है, यह सुख तभी प्राप्ठ हो सकता है जब व्यक्ति सभी भौतिकवादी गतिविद्यों को बंद कर दे, भौतिक इंद्रिय भोग केवल एक कल्पना है, इसलिए इस विशय पर विचार करते हुए, मैं सभी भौतिक गतिविद्यों से दूर हो गया हूँ और यहां लेट रहा हूँ, पार्ट 28, इस प् प्रकार म्रिग अग्यान के कारं घास से धके कुएं के जल को नहीं देख सकता, परंतु जल के पीछे कहीं और दौरता है, उसी प्रकार भौतिक शरीर से आच्छादित जीव अपने भीतर के सुख को नहीं देखता, बलकि भौतिक संसार में सुख के पीछे दौरता है, 31. भौतिकवादी गतिविधियां हमेशा तीन प्रकार की दैनिय स्थितियों के साथ मिश्रित होती हैं, अध्यात्मिका, अधिदेविक और अधिबूतिका. अतहिस प्रकार के क्रिया कलापों को करने से यदि कोई व्यक्ति कुछ सफलता भी प्राप्त कर लेता है, तो इस सफ करने के लिए बहुत लालची है, और इसलिए अपने धन और आश्वर्य के बावजूद हर तरफ से भाई के कारण अनिद्रा से पेडित है. पार्थ 33, जो लोग भौतिक रूप से शक्तिशाली और अमीर माने जाते हैं, वे हमेशा सरकारी कानूनों, चोरों और बदमाशों दुश्मनों, परिवार के सदस्यों, जानवरों, पक्षियों, दान चाहने वाले व्यक्तियों, अपरिहार या समयकारक और यहां तक अपने स्वयम के कारण चिंताओं से भरे रहते हैं. इस प्रकारवे हमेशा डरते हैं. पार्थ 34, मानव समाज में जो बुद्धिमान हैं उन्हें विलाप, ब्रम, भाई, क्रोध, मोह, दरिद्रता और अनावशिक श्रम के मूल कारण को त्याग देना चाहिए. इन सब का मूल कारण है अनावशिक प्रतिष्ठा और धन की लालसा. पार्थ 35, मदुमक्खी और अजगर दो उतकृष्ट आध्यात्मिक गुरू हैं पर कोई भी उसके स्वामी को मार कर ले जा सकता है. पार्थ 37, मैं कुछ भी पाने की कोशिश नहीं करता, लेकिन जो कुछ भी अपने तरीके से हासिल होता है उसी में संतुष्ट रहता हूँ. अगर मुझे कुछ न मिले तो मैं अजगर की तरह धहरेवान और व्याकुल हू और कई दिनों तक इसी तरह लेता रहता हूँ. पार्थ 38, कभी मैं बहुत कम मात्रा में खाता हूँ तो कभी बहुत अधिक मात्रा में. कभी खाना बहुत स्वादिश्ट होता है तो कभी बासी. कभी प्रसाद बड़े आदर के साथ दिया जाता है तो कभी उपेक्षा से भ प्योग करता हूँ और मैं पूरी तरह से संतुष्ट और उत्तेजित हूँ पार्ट चालीस मैं कभी धर्ती की सता पर कभी पत्तों घास या पत्थर पर कभी राख के धेर पर तो कभी दूसरों की इच्छा से तक ये के साथ प्रथम श्रेनी के विस्तर पर महल में लेग जाता हूँ पार्ट 41 है मेरे प्रभू कभी कभी मैं अपने आपको बहुत अच्छी तरह से स्नान करता हूँ अपने पूरे शरीर पर चंदन का गूदा लगाता हूँ फूलों की माला पहनता हूँ और अच्छे वस्त्र और आभूशन पहनता हूँ फिर मैं राजा की तरह हाथी क पीट पर या रत्या घोले पर सवार होकर यात्रा करता हूँ हालांकि कभी कभी मैं नगना होकर यात्रा करता हूँ जैसे किसी भूद द्वारा प्रेत्वादित व्यक्ति पार्ट 42 अलग-अलग-अलग-अलग मानसिक्ता के होते हैं इसलिए न तो उनकी स्तुति करना और न उनकी निंदा करना मेरा काम है। मैं केवल उनके कल्यान की काम ना करता हूँ। यह आशा करते हुए कि वे परमपिता परमातमा क्रिश्न के साथ एक होने के लिए सेहमत होंगे। पार्ट तैंतालीस अच्छे और बुरे के बीज भेदभाव के मानसिक मंगरंत को एक एकाई के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए और फिर दिमाग में निवेश किया जाना चाहिए जिसे बाद में जूटे अहनकार में निवेश किया जाना चाहिए। जूटे अहनकार को कुल भोतिक उर्जा में निवेश करना चाहिए, यह जूटे भेदभाव से लड़ने की प्रक्रिया है। पार्ट चौवालीस एक विद्वान, विचारशील व्यक्ति को यह समझना चाहिए कि भोतिक अस्तित्व ब्रम है। यह आत्मग्यान से ही संभव है। एक आत्मग्यानी व्यक्ति जिसने वास्तव में सत्य को देखा है, उसे आत्मसाक्षातकार में स्थित होकर सभी भोतिक गतिविदियों से निवरित हो जाना चाहिए। पार्ट पैंतालीस प्रहलाद महाराज आप निश्चित रूप से एक आत्मसाक्षातकार आत्मा और सरवोच भगवान के भक्त हैं। आप जनता की राय या तथाकतित शास्त्रों की परवा नहीं करते हैं। इस कारण से मैंने आपको बिना किसी हिचकी चाहट के अपने आत मसाक्षातकार का इतिहास बताया है। पार्ट श्यालीस नारद मुनी ने जारी रखा राक्षसों के राजा प्रहलाद महाराज के बाद संथ से इन निर्देशों को सुनकर उन्होंने एक पूर्ण व्यक्ति परमहंस के व्यावसाइक करतव्यों को समझा। इस प्रकार उन् माराज ग्रिहस्त के लिए व्यावसाइक करतव्यों के बारे में बहुत जिग्यासू हो गए तो नारद मुनी ने उन्हें सलाह दी की ग्रिहस्त का पहला करतव्य पूरी तरह से वासुदेव कृष्ण पर निर्भर होना है और अपनी निर्धारित भक्ति सेवा को निश्प जहां तक परिवार के भरन पोशन की बात है तो ग्रिहस्त को अपने जीवन यापन के लिए जो कुछ चाहिए होता है उसे अरजित करते हुए बहुत कर्तविनिष्ट होना चाहिए और केवल धन संचय करने और भौतिक सुख सुविधाओं में अनावर्शक वृद्धी करन के लिए असाधारन प्रयास नहीं करना चाहिए यदिपी एक ग्रिहस्त को अपनी आजीविका कमाने में बाहिर रूप से बहुत सक्रिय होना चाहिए उसे आंतरिक रूप से भौतिक लाप के लिए आसकती के बिना एक पूर्न आत्मसाफशातकार व्यक्ति के रूप में उसका व्यवहार केवल उनके उद्देश को पूरा करने के लिए किया जाना चाहिए किसी को भी इस तरह से फिजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए परिवार के सदस्यों और समाज के निर्देशों को सती रूप से स्वीकार किया जाना चाहिए लेकिन संक्षेप में ग्रिहस् को धन कमाने के लिए क्रिशी गतिविद्यों में सनलग्न होना चाहिए। जैसा कि भगवत गीता 18.44 में कहा गया है। और प्रकृती के नियमों द्वारा दंडनिय है। एक ग्रिहस्ट को निचले जानवरों, पक्षियों और मधुमक्षियों के प्रती बहुत सनही होना चाहिए। उनके साथ अपने बच्चों की तरह व्यवहार करना चाहिए। ग्रिहस्ट को इंद्रियत्रिप्ति के लिए ग्रिहस्ट के पास जो कुछ भी हो, उसे बिना किसी भेदभाग के सभी जीवों को समान रूप से वित्रित करना चाहिए। प्रसाद बातने की सबसे अच्छी प्रक्रिया है। प्रिहस्ट को अपनी पतनी से बहुत अधिक आसक नहीं होना चाहिए। उसे अपनी पतनी को पूरे ध्यान से अतिती की सेवा में लगाना चाहिए। एक ग्रिहस्त भगवान की कृपा से जो भी धन जमा करता है, उसे पांच गतिविदियों में खर्च करना चाहिए। ग्रिहस्त को पुरानों में वर्नित तीरत स्थलों का भी ब्रमन करना चाहिए। इस प्रकार उसे अपने परिवार, अपने समाज, अपने देश और ग्यापक रूप से मानवता के लाप के लिए पूर्ण पुरुशोत्तम भगवान की पूजा में पूरी तरह से सनलग्न होना चाहिए। पार्ट एक महाराज युदिष्टिर ने नारद मुनी से पूछा, है मेरे भगवान, है महान रिशी, कृपया समझाएं कि हम जो जीवन के लक्षे के ग्यान के बिना घर में रह रहे हैं, वेभी बेदों के निर्देशों के अनुसार आसानी से मुप्ति प्राप पार्ट दो, नारद मुनी ने उत्तर दिया, मेरे प्रियराजा, जो लोग ग्रिहस्त के रूप में घर पर रहते हैं, उन्हें अपनी आजीविका कमाने के लिए कार्या करना चाहिए, और अपने काम के परिनामों का आनंद लेने की कोशिश करने के बजाए, उन्हें ये पर भगवान और उनके अवतारों की गतिविद्यों के अमरित को सुनना चाहिए क्योंकि इन गतिविद्यों का वर्नन श्रीमत भागवत्म और अन्य पुरानों में किया गया है, इस प्रकार व्यक्ति को धीरे धीरे अपनी पत्नी और बच्चों के प्रतिसनें से अलग हो जान चाहिए, हाला कि बाहरी रूप से बहुत अधिक सनलग्म दिखाई देता है, पार शे, मानव समाज में एक बुद्धिमान व्यक्ति को अपनी गतिविद्यों के कारेक्रम को बहुत सरल बनाना चाहिए, यदि उसके दोस्तों, बच्चों, माता-पिता, भाईयों या किसी औ और के सुझाव हैं, तो उसे बाहरी रूप से यह कहते हुए सहमत होना चाहिए, अहां, यह सब चीक है, लेकिन आंतरिक रूप से उसे एक बोजिल जीवन नहीं बनाने का ग्रिव संकल्प होना चाहिए, जिसमें उसका उद्देश्य हो जीवन पूरा नहीं होगा, पार्ट पार्ट आठ, शरीर और आत्मा को एक साथ बनाए रखने के लिए जितनी संपत्ति की आवश्यक्ता होती है, उतनी ही संपत्ति पर स्वामित्व का दावा किया जा सकता है, लेकिन जो इससे अधिक पर स्वामित्व चाहता है उसे चोर माना जाना चाहिए, और वो प्रकृत के नियमों द्वारा दंडित होने का पात्र है. पाठ नौ, हिरन, उट, गधे, बंदर, चुहे, साप, पक्षी और मक्खियों जैसे जानवरों के साथ बिलकुल अपने बेटे की तरह व्यवहार करना चाहिए. वास्तव में बच्चों और इन मासूम जानवरों में कितना का मं पाठ दस्त भले ही कोई ब्रमचारी, सन्यासी या वान्प्रस्त के बजाई ग्रिहस्त हो, उसे धार्मिक्ता, आर्थिक विकास या इंद्रियों की संतुष्टी के लिए बहुत कटिन प्रयास नहीं करना चाहिए. ग्रिहस्त जीवन में भी, भगवान की कृपा से, स्थान और समय के अनुसार, न्यूंतम प्रयास के साथ जो कुछ भी उपलब्ध है, उसके साथ शरीर और आत्मा को बनाए रखने के लिए संतुष्ट होना चाहिए. व्यक्ति को उग्रकर्म में सनलग्न नहीं होना चाहिए. पाठ ग्यारा कुतों, गिरे हुए व्यक्तियों और अ कोई अपनी पत्नी को इतनी गंभीरता से अपनी पत्नी मानता है कि वह कभी-कभी उसके लिए खुद को मार डालता है या दूसरों को भी मार डालता है, यहां तक कि अपने माता पिता या अपने आध्यात्मिक गुरू या शिक्षक को भी? इसलिए यदि कोई ऐसी पत्नी क प्रति अपने लगाव को त्याग सकता है, तो वो पूर्ण पुरुशोत्तम भगवान पर विजय प्राप्त करता है, जिस पर कभी किसी के द्वारा विजय प्राप्त नहीं की जाती है। पाठ तेरह उचित विचार विमर्ष के द्वारा पतनी के शरीर के प्रती आकर्शन का त्याग कर देना चाहिए क्योंकि वो शरीर अंतता छोटे कीड़े मल्या राक में बदल जाएगा। इस तुच्छ शरीर का क्या मूल्य है? आकाश के समान सर्वव्यापी परमात्मा कितना बड़ा है? पाठ चौदह एक बुद्धिमान व्यक्ति को प्रसाद, भगवान को अर्पित किया गया भोजन या पांच अलग अलग प्रकार के यग्या पंच सीना करने से संतुष्ठ ह होना चाहिए. इस तरह की गतिविद्यों से व्यक्ति शरीर के लिए लगाव और शरीर के संदर्व में तथा कथित स्वामित्व को छोड़ सकता है. जब कोई ऐसा करने में सक्षम होता है, तो वो रिर्टा से एक महात्मा की स्थिती में स्थिर हो जाता है. पार्ट पंद्र जब कोई धन और ग्यान से सम्रिध होता है जो उसके पूर्ण नियंत्रन में होता है और जिसके माध्यम से वह यग्य कर सकता है या भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व को प्रसंद कर सकता है, तो उसे शास्त्रों के निर्देशों के अनुसार अग्नी को यग्य करना चाहि पार्थ 17 भगवान के सर्वोच व्यक्तित्वक श्री कृष्न बलिदान के भोगता हैं। फिर भी यदिपी उनका प्रभुता अगनी में चड़ाए गए भोगों को खाता है। मेरे प्रियराजा वो तब भी अधिक संतुष्ट होता है जब योगे ब्राह्मनों के मुख से उस जीवों की पूजा करने में सक्षम होंगे या दूसरे शब्दों में प्रतेग जीव के भीतर सर्वोच जीव। पार्ट 19 एक ब्राह्मन जो परियाप्त रूप से सम्रिध है उसे भाद्र महीने के उत्तराद में अंधेरे चंडर पक्वारे के दौरान पूर वजों को हवन करना चाहिए इसी तरह उसे शिव के महीने में महाले समारों के दौरान पूर वजों के रिष्टेदारों को हवन करना चाहिए टार्वन के पार्ट 20-23 श्राध संसकार मकर संक्रांती जिस दिन सूर्य अत्तर की और बढ़ना शुरू होता है या कारक संक्रांती जिस दिन सू और श्राधा संक्रांती के दिन भी करना चाहिए माग का महीना माग नकशत्र और पूर निमा के दिन और उन दिनों में जब चंद्रम होता है या पूरी तरह से पूर्ण नहीं होता है। ये दिन नक्षत्रों से जुड़े होते हैं, जिन में से कुछ महीनों के नाम होते हैं, निकाली गई है, किसी को भी 12 में चंद्र दिवस पर श्राध संसकार करना चाहिए, जब ये हनुराधा, श्रवन, उत्तर फालगुनी, उत्तराथा या उत्तर भादरपद नाम के किसी भी नक्षत्र के साथ होता है, फिर इस समारों को तब करना चाहिए, जब 11 मां चंद्र दिवस उत्तर फालगुनी, उत्तराष्टा या उत्तर भादरपद के सेयोजन में हो, अंत में इस समारों को अपने जन नक्षत्र, जन नक्षत्र या श्रावन नक्षत्र के साथ जुड़ के दोरान यदि कोई गंगा में या मुना में या किसी अन्य पवित्र zast़olate में न है यदि कोई सर्वाचि भगवान, पूर्वजों, देवताओं की पुजा करता है और सामाण्य रूप से जीव वर जो कुछ भी दान में देता है वस्थाई रूप में लापकारी उपर बताए गए शुप समारोहों को करना चाहिए ग्रंट 27-28 नारद मुनी ने आगे कहा अब मैं उन स्थानों का वर्णन करूंगा जहां धार्मिक प्रदर्शन अच्छी तरह से किये जा सकते हैं कोई भी स्थान जहां वैशनव उपलब्ध है सभी शुप कारियों के लिए एक उत्कृष्ट स्थान है भगवान का सरवोचर व्यक्तित्व इस संपूर्न ब्रहमांदिय अभिव्यक्ति का आधार है इसके सभी गतिशील और गैर जीवों के साथ और मंदिर जहां भगवान के देवता स्थापित हैं वो सबसे पवित्र स्थान है इसके अलावा वेस्थान जहां विद्वान ब्रहमन तप शिक्षा और दया के माध्यम से वैदिक सिध्धान्तों का पालन करते हैं वे भी सबसे शुब और पवित्र है पार्ट उनतीस वास्तव में वेस्थान शुब हैं जहां भगवान कृष्न का मंदिर है जिसमें उनकी विद्वत पूजा की जाती है और वेस्थान भी जहां पुरानों में वर्नित पवित्र नदियों का प्रभा होता है पूरक वैदिक साहित्य वहाँ जो कुछ भी आध्यात्मिक किया जाता है वह निश्चित रूप से बहुत प्रभावी होता है ग्रंथ 30-33 पुषकर जैसी पवित्र जीले और वेस्थान जहां साधू लोग रहते हैं जैसे कुरुक शेत्र, गया, प्रया, पुलाश्रम, नमिशारण्य, फालगू नदी के किनारे, सेटुबंद, प्रभास्त, द्वारका, वार्नासी, मतुरा, पंपा, बद्री साराराम, वेस्थान जहां नंदा नदी बहती है वेस्थान जहां भगवान रामचंद्र और माता सीता ने आश्रे लिया था, जैसे चित्रक और पहारी क्शेत्र जिन्हें महिंद्र और मलाया के नाम से जाना जाता है, इन सभी को सबसे पवित्र और पवित्र माना जाता है इसी तरह भारत के बाहर के स्थान जहां क्रिशन भावनामरित आंदोलन के केंडर हैं और जहां राधा क्रिशन देवताओं की पूजा की जाती है उन सभी को जाना चाहिए और उनकी पूजा करनी चाहिए जो आध्यात्मिक रूप से उन्नत होना चाहते हैं जो आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ने का इरादा रखता है वह इन सभी स्थानों का दौरा कर सकता है और किसी अन्यस्थान पर किये गए समान गतिविधियों के परिनामों की तुलना में एक हजार गुना बहतर परिनाम प्राप्त करने के लिए अनुष्थान समारो कर स 35 हे राजा युदिष्थित देवताओं भगवान ब्रमा के चार पुत्रों सहित कई महान रिशी और संथ और मैस्वयम आपके राजसिय यग्य समारों में उपस्तित थे लेकिन जब यह सवाल था कि सबसे पहले किस व्यक्ति की पूजा की जानी चाहिए तो सभी ने फैसला किया भगवान कृष्ण सरवोच व्यक्ति 35 शंपूर्न ब्रमान्ड जो जीवों से भरा है एक पेड़ की तरह है जिसकी जब भगवान के सरवोच व्यक्तित्वर अच्योट कृष्ण है इसलिए केवल भगवान कृष्ण की पूजा करने से सभी जीवों की पूजा की जा सकती है पार्ट सेंटीस भगवान ने मनुश्य पशूप, पक्षी, संत और देवताओं के शरीर जैसे कई निवास स्थान बनाए है इन असंखे शारीरिक रूपों में भगवान जीव के साथ पर्मातमा के रूप में निवास करते हैं इस प्रकार उन्हें पुरुशावतार के रूप में जाना जाता है पार्ट 38 हे राजा युदिश्टिर्द प्रतेक शरीर में परमात्मा व्यक्ति की आत्मा को उसकी समझकी ख्षमता के अनुसार गुद्धी देता है इसलिए परमात्मा शरीर के भीतर प्रमुख है व्यक्ति के ग्यान तपस्या तपस्या आदी के तुलनात्मक विकास के अनुसार परमात्मा व्यक्तिगत आत्मा में प्रकट होता है पार्ट 49 मेरे प्रियराजा जब त्रेता युग की शुरुआत में महान संतो और संतो ने परस पर अनादरपूर्ण व्यवहार देखा तो मंदिर में देवता पूजा को सभी सामगरी के साथ पेश किया गया था पार्ट 49 कभी कभी एक नवजाद भक्त भगवान की पूजा के लिए सभी सामगरी प्रदान करता है और वह वास्तव में भगवान को देवता के रूप में पूजा करता है लेकिन क्योंकि वह भगवान विष्णु के अधिकृत भक्तों से इरश्या करता है भगवान उसकी भक्ती सेवा से कभी संतुष्ट नहीं होते हैं। भ्राहमन अपने उब्देश द्वारा अपने चरंकमलों की धूल से तीनों लोकों को पवित्र करते हैं। अपने उपर ब्राहमन हैं जो तपस्या और तपस्या से बहुत अधिक आकरशित होते हैं और जो पारिवारिक जीवन से सेवा निवरित होते हैं। उन्हें वानप्रस्त के नाम से जाना जाता है। अन्यब्राहमन वेदों का अध्यन करने और दूसरों को वेदों का अर्थ समझाने में बहुत रुची रखते हैं। ऐसे ब्राहमनों को ब्रमचारी कहा जाता है और फिर भी अन्यब्राहमन विभिन प्रकार के योग में रुची रखते हैं विशेश रूप से भक्ती योग और ग्यान योग। ऐसे ब्राहमन ज्यादातर सन्यासी होते हैं जो जीवन के त्यागी क्रम के सदस्य होते हैं। जहां तक का संबंध है, वेविविन प्रकार के धर्मग्रंथों में संलग्म रहते हैं, विशेश रूप से अपने पूरवजों को आहूती देने और अन्य ब्राहमनों को ऐसे यग्यों में लगे सामान को दान के रूप में देने में. आमतोर पर सन्यासियों, ब्राह्मनों को जीवन के त्यार क्रम में दान दिया जाता है यदि ऐसा सन्यासी उपलब्ध नहीं है तो परुपकारी कारियों में लगे ब्राह्मन ग्रहस्तों को दान दिया जाता है अपने पूरवजों को हवन करने का श्राध संसकार करने के लिए बहुत विस्तृत विवस्ता नहीं करनी चाहिए श्राध समारों के लिए सबसे अच्छी प्रक्रिया है भागवत प्रसाद भोजन के अवशेश जो पहले कृष्ण को अर्पित किये गए थे अपने सभी पूरवजों और रिष्टेदारों को वित्रित करना यह एक प्रथम श्रेणी का श्राध समारों बनाता है श्राध समारों में मास चड़ाने या मास खाने की कोई आवश्यक्ता नहीं है जानवरों की अनावश्यक हत्या से बचना चाहिए जो समाज के निम्न वर्ग में हैं वे जानवरों को मार कर बलिदान करना पसंद करते हैं लेकिन जो ग्यान में उन्नत हैं उन्हें ऐसी अनावश्यक हिंसा से बचना चाहिए भगवान विश्णू की पूजा में ब्राहमनों को अपने नियामक करतव्यों का पालन करना चाहिए जो लोग धार्मिक सिध्धानतों के ग्यान में उन्नत हैं उन्हें पांच प्रकार के अधर्म से बचना चाहिए जिन्हें विधर्म, परधर्म, धर्मभास, उपधर्म और चाल धर्म के नाम से जाना जाता है धार्मिक सिध्धानतों के अनुसार कार्य करना चाहिए जो उसकी समवैधनिक स्थिती के अनुकूल हो ऐसा नहीं है कि सभी को एक ही प्रकार के धर्म का पालन करना चाहिए, एक सामान में सिध्धान्त यह है कि एक गरीब व्यक्ति को आर्थिक विकास के लिए अनावर्शिक रूप से प्रयास नहीं करना चाहिए, जो ऐसे प्रयासों से परहेज करता है लेकिन जो भक्ती सेवा मे सनलगन है वो सबसे शुब है जो मन से संतुष्ट नहीं है उसे पतन की ओर गिरना ही होगा कामवासना क्रोध लोग भए विलाप व्रम भए भौतिक विशेयों पर अनावश्य बातचीत हिंसा भौतिक अस्तित्व के चार दुखों और तीम भौतिक गुनों पर विजय जिसे आध्यात्मिक गुरू में कोई आस्था नहीं है जो श्री कृष्ट के समान है उसे शास्त्र पढ़ने से कोई लाब नहीं मिल सकता है आध्यात्मिक गुरू को कभी एक साधारन मनुष्य नहीं मानना भले ही आध्यात्मिक गुरू के परिवार के सदस्य से उन्हें ऐ एक ग्रिहस्त को बहुत सावधान रहना चाहिए क्योंकि ग्रिहस्त भले ही इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने का प्रयास करे, परन्तु वो संबंधियों की संगती का शिकार हो जाता है और गिर जाता है। वो जो अपनी उल्टी खाता है, ऐसा व्यक्ती बेशर्म होता है। प्रिहस्त को कर्मकांडों का त्याग नहीं करना चाहिए और सन्यासी को समाज में नहीं रहना चाहिए। यदि कोई सन्यासी इंद्रियों से खशुब्ध है, तो वो रजोगुन और अग्यानता से धुखे बाज है। जब कोई परोपकारी और परोपकारी गतिविधियों को शुरू करके भलाई में भूमिका निभाता है, तो ऐसी गतिविधियां भक्ती सेवा के मार्ग में बाधा बन जाती है। भक्ती सेवा में आगे बढ़ने के लिए सबसे अच्छी प्रक्रिया जब कोई मोख्ष या मुक्ती का मार्ग लेता है, जिसे भगवत गीता में अर्चना मार्ग के रूप में वर्नित किया गया है, तो एक जन्म मरंग के चक्र से मुक्ती मिल सकती है। वे दिन दो मारगों का वर्नन पित्री आन और देव यान के रूप में करते हैं, जो लोग पित्री आन और देव यान के मार्ग का अनुसरन करते हैं, वे भॉतिक शरीर में रहते हुए भी कभी ब्रमित नहीं होते हैं। एक अद्वेतवादी दार्शनिक जो धीरे-धीरे इंद्रियों पर नियंत्रन विक्सित करता है, समझता है कि सभी विभिन आश्रमों का उद्देश्य जीवन की स्थिती, मोप्ष है। भक्तों की दया से आध्यात्मिक चेतना में सफल हो सकता है, या कोई भक्तों का अनादर करके आध्यात्मिक चेतना से गिर सकता है। इस संबंद में, नारद मुनी ने इतिहास का वर्नन किया कि वह कैसे गंधर्व राज्य से गिर गया था, कैसे वह एक शूद्र परिवार में पैदा हुआ था, और कैसे श्रेश्ट ब्राहमनों की सेवा करके वह भगवान ग्रम्हा के पुत्र बन गए और उनकी दिविस्थित विविन बन्षजों का वर्नन करते हुए श्रीमत भागवत्न के साथ में सर को समाप किया, पार एक नारद मुनी ने जारी रखा, मेरे प्रियर राजा कुछ ब्राहमनों को बहुत अधिक फलदाई गतिविधियों से जोड़ा जाता है, कुछ तपस्या और तपस्या से जु पालन करता है, इस तरह के एक उन्नत ब्राहमन की अनुपस्थिती में एक ब्राहमन को दान दिया जा सकता है जो फलदाई गतिविधियों कर्म कांट के आदी हो, पार तीन देवताओं को अरपन करने की अबधी के दोरान केवल दो ब्राहमनों को आमंत्रित करना चाहिए और पूरवजों को अरपन करते समय कोई तीन ब्राहमनों को आमंत्रित कर सकता है, या किसी भी मामले में केवल एक ब्राहमन ही परियाप्त होगा, भले ही व्यक्ति बहुत धन्वान हो, उसे अधिक ब्राहमनों को आमंत्रित करने या उन अफसरों पर विभिन महंगी पार्ट पांच जब किसी को उप्युक्त शुब समय और स्थान का अफसर मिलता है तो उसे फ्रेम से भगवान के परम व्यक्तित्व के देवता को घी से तैयार भोजन की पेशकश करनी चाहिए और फिर एक उप्युक्त व्यक्ति वैशनव या ब्राहमन को प्रसाद देना चा पार्ट साथ धार्मिक सिध्धानतों से पूरी तरह वाकिफ व्यक्ति को श्राध समारों में कभी भी मास अंडे या मचली जैसी कोई चीज नहीं देनी चाहिए और अगर कोई शत्रिय हो तो भी उसे खुद ऐसी चीजे नहीं खानी चाहिए जब सादूों को गी से बना प्युक भोजन दिया जाता है तो यह समारों पूर्वजों और सरवोच भगवान को प्रसंद करता है जो बलिदान के नाम पर जानवरों को मारने पर कभी प्रसंद नहीं होते हैं पार्ट आठ जो व्यक्ति श्रेष्ट धर्म में आगे बढ़ना चाहते हैं उन्हें सलाह दी जाती है कि वे अन्य जीवों से सभी इरश्या को त्याग दे चाहे वे शरीर, शब्द या मन के संबंद में हो इससे श्रेष्ट कोई धर्म नहीं है पार्ट नौ, आध्यात्मिक ज्यान की जागरिती के कारण, जो लोग यग्य के संबंद में बुद्धिमान हैं, जो वास्तव में धार्मिक सिध्धानतों के बारे में जानते हैं और जो भौतिक इच्छाओं से मुप्त हैं, वे आध्यात्मिक ज्यान की आग्या परम सत्य क ग्यान में स्वयम को नियंत्रित करते हैं, बेकर्म कांधी समारोहों की प्रक्रिया को छोड़ सकते हैं, पार्ट 10, यग्य में लगे हुए व्यक्ति को देखकर, बली के लिए बने जानवर अत्यंद भैवीद हैं, यह सोचकर, बलिदान का यह निर्दई करता, बलिदान के असानी से उपलब्ध भोजन के साथ दैनिक बलिदान और कुछ अफसरों के लिए खुशी से करना चाहिए, पार्ट 12, अधर्म की पांच शाखाएं हैं, जिन्हें उचित रूप से अधर्म, विदर्म के रूप में जाना जाता है, धार्मिक सिध्धान्द जिसके लिए एक धर्म का पालन करने से रोकते हैं, विदर्म कहलाते हैं, दूसरों द्वारा पेश किये गए धर्मिक सिध्धान्तों को पर धर्म कहा जाता है, जो मिथ्या अभिमान करता है और जो वेदों के सिध्धान्तों का विरोध करता है, उसके द्वारा बनाए गए एक नए प्रकार के धर्म को उपधर्म कहा जाता है और शब्दों की बाजीगरी से व्याख्या करना चल धर्म कहलाता है पार्ट 14 अपने जीवन के आदेश के निर्धारित कर्तव्यों की जान बूच कर उपेक्षा करने वाले व्यक्ति द्वारा निर्मित एक धोंग धर्मिक व्यवस्था को पाभास एक मन प्रतिविम्व या जूटी समानता कहा जाता है लेकिन अगर कोई अपने विशेश आश्रम या वर्ण के लिए निर्धारित कर्तव्यों का पालन करता है तो बे सभी भौतिक कष्टों को कम करने के लिए पर्याप्त क्यों नहीं है पार्ट 15 आदमी गरीब हो तो भी उसे अपनी आर्थिक स्थिती में सुधार करने का प्रयास केवल अपने शरीर और आतमा को एक साथ रखने के लिए या एक प्रसिद धर्मवादी बनने के लिए नहीं करना चाहिए जिस प्रकार एक महान अजगर एक स्थान पर पड़ा हुआ अपनी आजीविका के प्रयासना करते हुए शरीर और आतमा को बनाए रखने के लिए आवश्यप भोजन प्राप्त करता है जो इच्छाहीन है वह भी बिना प्रयास के अपनी आजीविका प्राप्त करता है पाठ सोलह जो संतुष्ट और संतुष्ट है और जो अपनी गतिविदियों को हर किसी क दिल में रहने वाले भगवान के परम व्यक्तित्व के साथ जोडता है वह अपनी आजीविका के लिए प्रयास किये बिना दिवे सुख प्राप्त करता है वासना और लोग से ग्रसित भौतिकवादी व्यक्ति के लिए ऐसा सुख कहा है और जो धन संचे की इच्छा से सभी दिशाओं में भटकता है पाठ सत्रा जिस व्यक्ति के पैरों में उप्युक्त जूते हों उसे कंकर काटों पर चलने पर भी कोई खत्रा नहीं होता उसके लिए सब कुछ शुब है इसी तरह जो हमेशा आत्मसंतुष्ट रहता है उसे कोई कश्ट नहीं होता है वास्तव मे वो हर जगह खुशी महसूस करता है पाठ 18 मेरे प्यारे राजा एक आत्मसंतुष्ट व्यक्ति केवल पीने के पानी से भी खुश रह सकता है हालांकि जो इंद्रियों द्वारा विशेश रूप से जीव और जन्नानगो द्वारा संचालित होता है उसे अपनी इंद्रियों को संतुष्ट करने के लिए घरेलु कुत्ते की स्थिती को स्विकार करना चाहिए पाठ 19 इंद्रियों के लालच के कारण आत्मसंतुष्ट न होने वाले भक्तिया ब्राहमन की आध्यात्मिक शक्ती शिक्षा तपस्या और प्रतिष्ठा कम हो जाती है और उसका ग्यान धीर प्रतिया से संतुष्ट होता है लेकिन जहां तक का सवाल है भले ही लालची व्यक्ती ने दुनिया की सभी दिशाओं को जीत लिया हो या दुनिया में सब कुछ भोग लिया हो फिर भी वो संतुष्ट नहीं होगा पार्ट 21 है राजा युदिश्टिर विभिन अनुभव वाले कई व्यक्ती, कई कानूनी सलाहकार, कई विद्वान और विद्वान सभाओं के अध्यक्ष बनने के योग्य कई व्यक्ती अपने पदू से संतुष्ट नहोंने के कारण नार किये जीवन में गिर जाते हैं पार्ट 22 संकल्प के साथ योजनाय बनाकर इंद्रियत्रिप्ती की वासनाओं का त्याग करना चाहिए पार्ट चौबीस अच्छे व्यवहार और इरश्या से मुक्ति से व्यक्ति को अन्य जीवों के कष्टों का प्रतिकार करना चाहिए समाधी में ध्यान द्वारा व्यक्ति को प्रोविडेंस के कारण कष्टों का प्रतिकार करना चाहिए और हट योग प्रानायाम आदी का अभ्यास करके शरीर और मन के कश्टों का प्रतिकार करना चाहिए डॉट इसी प्रकार सद्गुनों को विक्सित करके विशेश कर खाने के मामले में नींग पर विजय प्राप्त करनी चाहिए पार्ट पचीस अच्छाई की विधा विक्सित करके रजोगुन और अग्यान के गुनों पर विजय प्राप्त करनी चाहिए और तब व्यक्ति को शुधसत्व के मंच पर खुद को बढ़ावा देकर अच्छाई के तरीके से अलग हो जाना चाहिए यह सबस्वता ही हो सकता है यदि कोई व्यक्ति विश्वास और भक्ति के साथ आध्यात्मिक गुरू की सेवा में सनलगन हो इस प्रकार प्रकृती के गुनों के प्रभाव पर विजय प्राप्त की जा सकती है 25-26 आध्यात्मिक गुरू को सीधे सर्वोच भगवान माना जाना चाहिए क्योंकि वे आत्मग्यान के लिए दिव्य ग्यान देते हैं नतीजतन जो इस भवतिक धारना को बनाए रखता है कि आध्यात्मिक गुरू एक सामान्य इनसान है उसके लिए सबकुछ निराश है उनका ग्यानोदे और उनका वैदिक अध्यन और ग्यान हाथी के सनान के समान है पार 27 भगवान के सरवोच व्यक्तित्वप भगवान कृष्ण अन्य सभी जीवों और भौतिक प्रकृति के स्वामी है व्यास जैसे महान संतो द्वारा उनके चरंग कमलों की तलाश और पूजा की जाती है बहराल ऐसे मूर्ख हैं जो भगवान कृष्ण को एक साधारन इंसान मानते हैं पार्ट 28 कर्मकांड नियामक सिध्धान्त तपस्या और योग का अभ्यास सभी इंद्रियों और मन को नियंत्रित करने के लिए हैं पार्ट तीस, जो मन को जीतना चाहता है, उसे अपने परिवार का संग छोड़कर दूशित संगती से मुक्त एकांत स्थान में रहना चाहिए। शरीर और आत्मा को एक साथ बनाए रखने के लिए उसे जीवन की न्यूंतम आवशकताओं के लिए जितनी आवशकता हो उतनी भीक मांगनी चाहिए। पार्ट 31 मेरे प्रियराजा एक पवित्र और पवित्र तीरत स्थान में योग करने के लिए एक जगह का चैन करना चाहिए। जगह समतल होनी चाहिए और बहुत उची या नीची नहीं होनी चाहिए। वहाँ व्यक्ति को आराम से बैठना चाहिए, स्थिर और सुसजित होकर अपने शरीर को सीधा रखते हुए और इस प्रकार वैदिक प्रनव का जब करना शुरू करना चाहिए। ग्रंद 32-33 नाक की नोग पर लगातार घूरते हुए एक विद्वान योगी सांस लेने और छोड़ने को नियंतरित करने और फिर उन दोनों को रोकने के लिए तक्नीकी साधनों के माध्यम से सांस लेने के व्यायाम का अभ्यास करता है, जिसे पुर्क, कुम्भक और रेक क बहा जाता है, इस प्रकार योगी अपने मन को भौतिक आसक्तियों से प्रतिबंदित करता है और सभी मानसिक इच्छाओं को त्याग देता है, जैसे ही मन काम वासनाओं से पराजित होकर इंद्रियत्रिप्ती की भावना की और उनमुक होता है, योगी को तुरंट उसे वा आसनाओं से दूशित होती है, तो वो सभी गतिविद्यों में शांत और शांतिपूल हो जाती है, क्योंकि वो शाश्वत आनंदमय जीवन में स्थित होता है, एक बार उस मंच पर स्थित होने के बाद, कोई भौतिकवादी गतिविद्यों में वापस नहीं आता है, पिर ऐसी भौतिकवादी गतिविद्यों में लौट आता है, उसे वांत कहा जाता है, या वो जो अपनी उल्टी खाता है, वह वाकई एक बेशर्म इनसान है, पार्ट सेंटीस, सन्यासी जो पहले मानते हैं कि शरीर मृत्यू के अधीन है, जब यह मल्क कीड़े या राक में ब पहते हुए ब्रमचारी व्रतों का पालन नहीं करना, एक वानप्रस्त के लिए गांव में रहने और ऐसा करने के लिए ग्रिनित है सामाजिक क्रियाकलाप कहलाते हैं, या सन्यासी के लिए इंद्रियत्रिप्ति का आदी होना, जो इस तरह से कार्य करता है, उसे सबसे कम पा सरवोचा आत्मा को समझने के लिए है, भगवान के सरवोचा व्यक्तित्वक जो दोनों पालोकिक रूप से स्थित हैं, यदि उन्नत ग्यान द्वारा शुध होने पर दोनों को समझा जा सकता है, तो मूर्क, लालची व्यक्ति किस कारण से और किस के लिए बुद्धी रत चालक है, और चेतना, जो पूरे शरीर में फैलती है, इस भौतिक संसार में बंधन का कारण है, पार्ट बयालीस, शरीर के भीतर अभिने करने वाले दस प्रकार के वायू की तुलना रत के पहियों की तीलियों से की जाती है, और चक्र के उपर और नीचे को ही धर्म और अधर्म कहा जाता है, जीवन की शारीरिक अभधारना में जीव रत का स्वामी है, बैदिक मंत्र प्रनव धनुष है, शुदर जीव स्वयम तीर है, और लक्ष सरवोच है, ग्रंथ 43-44 वध अवस्था में, जीवन की धारनाएं कभी-कभी जुनून और अग्या प्रनाएं भी अच्छाई से दूशित हो जाती है, पार्ट 45 जब तक किसी को अपने विभिन अंगो और सामगरी के साथ एक भौतिक शरीर को स्वीकार करना होता है, जो पूरी तरह से किसी के नियंत्रन में नहीं होता है, तो उसके पास अपने वरिष्टों, अर्थात अप आध्यात्मिक गुरू के पूर्ववर्तियों के चरंग कमलों का होना चाहिए, उनकी दया से कोई ग्यान की तलवार को तेज कर सकता है, और भगवान की दया के सरवोच व्यक्तित्व की शक्ती से उपर वर्नित दुश्मनों पर विजय प्राप्त करनी चाहिए, इस तरह भ गोलों के रूप में कार्या करती हैं, और बुद्धी, चालक के रूप में कार्या करते हुए, दोनों भौतिक सिंदूशन से ग्रस्थ हैं, अंजाने में शरीर को लाते हैं, जो रत के रूप में कार्या करता है, इंद्रियत रिप्ति का मार्ग, जब कोई व्यक्ति फिर से विद्या के दुष्टों खाने, सोने और संभोव से आकरशित होता है। गोरों और रच्चालक को भौतिक अस्तित्व के अंधे अंधेरे कुए में पैंक दिया जाता है। और एक को फिर से बार-बार जन्द की खतरनाक और अत्यंद भयानक स्थिती में डाल दिया जाता है। मौत, 45-47 वेदों के अनुसार क्रिया दो प्रकार की होती है प्रवरिती और निवरिती। प्रवरिती गतिविद्यों में भौतिक वादी जीवन की निम्न से उच्च स्थिती में खुद को उपर उठाना शामिल है, जबकि निवरिती का अर्थ है भौतिक इच्छा की समाप प्रवरिती गतिविद्यों के माध्यम से व्यक्ति भौतिक उलजावों से ग्रस्थ होता है, लेकिन निवरिती गतिविद्यों से व्यक्ति शुध हो जाता है और शाश्वत आनन्मय जीवन का आनन्द लेने के योग्य हो जाता है। बैशनव देव की पूजा करना और बलिहरंग का समारोव करना जो सभी कतित रूप से जीवन का लक्षे बनाते हैं, साथ ही देवताओं के लिए मंदिर बनाना, विश्राम ग्रह और उध्यान बनाना, पानी के वित्रंग के लिए कुएं खोदना, वित्रंग के लिए बूद स दक्षिनम और अंतता चंद्रमा जैसे राज्यों को क्रमिक रूप से उच्छ ग्रह प्रनालियों में ले जाता है, फिर, हालां की, यग्य करने वाले फिरसे जड़ी बूटी, लता, सबजियां और खाद्यान बनने के लिए धर्टी पर उतरते हैं, इन्हें विबिन जीवो मध्यम से अपना जीवन प्राप्त करता है, जीवन के अंत तक शुद्धिकरन की अन्य प्रक्रियाएं भी होती हैं, जब अंतिम संसकार अंतिय एश्टी क्रिया किया जाता है, इस प्रकार एक योग्य ब्राहमन समय के साथ भौतिकवादी गतिविदियों और यग्यों में प्रुची नहीं लेता है लेकिन वह ग्यान की अगनी से प्रकाशित होने वाली कार्या इंद्रियों में पूर्म ग्यान में कामुग बलिदानों को प्रदान करता है। प्रकाशित किया जाना चाहिए। फिर जीव जो की वह सब कुछ है को ब्रहमत सर्वोच में रखा जाना चाहिए। यह बलिदान की प्रक्रिया है। इस कारण अवस्था के विनाश पर वह अपनी शुद्र अवस्था को प्राप्त करता है। इस तरह जीव दिव्य हो जाता है। पार्ट पच्पन आत्मसाक्षातकार के लिए उत्थान की यह क्रमिक प्रक्रिया उन लोगों के लिए है जो वास्तव में परमसत्य से अवगत है। इस पत पर बार बार जन्म लेने के बाद जिसे देव्यान के नाम से जाना जाता है व्यक्ति इंक्रमिक चरणों को प्राप्त करता है। जो व्यक्ति समस्थ भौतिक कामनाओं से पुनरता मुक्त है, स्वयम में स्थित होने के कारण उसे बार बार जन्म और मृतियू के मार्ग पर चलने की आवश्यक्ता नहीं है पार्च शपपन भौतिक शरीर में स्थित होते हुए भी जो पित्री यान और देव यान के रूप में जाने जाने वाले रास्तों से पूरी तरह वाकिफ है और जो वैदिक ग्यान के संदर्व में अपनी आँखें खोलता है वह इस भौतिक दुनिया में कभी भी ब्रमित नह होता है पार्च 57 वो जो आंतरिक और बाहिर रूप से सबकुछ और सभी जीवों के आदी और अंत में मौजूद है जो आनंद दायक है और हर चीज के भोगता के रूप में श्रेश्ट और निम्न सर्वोच सत्य है वह हमेशा ग्यान और ग्यान की वस्तू के रूप में अभ नवास्तविक अस्तित्व है तदनुसार 60 ग्यान द्वारा यह साबित करना की कोई वास्तविक्ता नहीं है अत्यंत कटिन होगा पार्ट 69 इस संसार में पांच तत्व हैं प्रित्वी जल अग्मी वायू और आकाश लेकिन शरीर उनका प्रतिविंब नहीं नहीं उनका सेयो जबना तो अलग हैं और नहीं समामेलित हैं ऐसे सभी सिध्धान्त निरर्थक हैं पार्ट 60 क्योंकि शरीर पांच तत्वों से बना है यह सूप्षम इंद्रियों की वस्तवों के बिना मौजूद नहीं हो सकता इसलिए एक चून की शरीर मिथ्या है इंद्रिय विशे भी स् अस्थाई होते हैं पार्ट 61 जब किसी पदार्थ और उसके भागों को अलग कर दिया जाता है तो एक और दूसरे के बीच समानता की स्वीकृति को भ्रम कहा जाता है सपने देखते समय व्यक्ति जागरत और नींग नामक अस्तित्व के बीच एक अलगाव पैदा करता है य पार्ट 63 जब कोई यह समझता है कि परिणाम और कारण एक है और वह द्वैत अंतता हसत्य है इस विचार की तरह की कपड़े के धागे कपड़े से ही अलग होते हैं व्यक्ति एक्ता की अब धारना तक पहुंचता है जिसे भवद्वैत कहा जाता है पार्ट 64 मेरे प्रिय युधिष्ठिर पार्ट जब कोई व्यक्ति अपने मन, वचन और शरीर से किये जाने वाले सभी कार्य सीधे भगवान की सेवा में समर्पित कर देता है तो व्यक्ति क्रियादवैत नामग गतिविद्यों की एक्ता तक पहुंच जाता है पार्ट 65 जब स्वयम अपनी पत्नी, अपने बच्चों, अपने रिष्टेदारों और अन्य सभी जीवों का अंतिम लक्षे और हित एक होता है तो इसे रिविद्वैत या रुची की एक्ता कहा जाता है पार्ट 66 सामान्य परिस्थितियों में, खत्रे की अनुपस्थिती में, हे राजा युदिष्ठिर एक व्यक्ति को अपने जीवन की स्थिती के अनुसार अपनी निर्धारित गतिविद्यों को उन चीजों, प्रयासों, प्रक्रिया और रहने की जगह के साथ करना चाहिए जो उसके लिए निशिद नहीं है, और किसी अन्य माध्यम से नहीं। प्रक्रान शत्रों पर विजय प्राप्त की और इस प्रकार आपने यग्य के लिए सामगरी एकत्र की। उनकी क्रिपा से आप भौतिक भागीदारी से मुप्त हो सकते हैं। मैं हत्रब था, हमेशा कामोत्ते जक इच्छाओं को महसूस कर रहा था। पाठ 72, नारद मुनी ने जारी रखा, उस उत्सव में आमंतरित होने के कारण, मैं भी शामिल हो गया, और महिलाओं से घिरे हुए, मैं संगीत में रूप से देवताओं की महिमा का गायन करने लगा। इस वज़े से प्रजापती, ब्रह्मान के मामलों के प्रभारी महान देवताओं ने मुझे इन शब्दों के साथ जबर्दस्ती शाप दिया, चूनकी तुमने अपराद किया है, आप तुरंत सौंदर्य से रहित शूद्र बन सकते हैं। 75, यदिपी मैंने एक दासी के गर्द से शूद्र के रूप में जन्म लिया, फिर भी मैं वैश्नवों की सेवा में लगा रहा जो वैदिक ज्यान में पारंगत थे। 75, भगवान के पवित्र नाम के जब की प्रक्रिया इतनी शक्तिशाली है कि इस जब से ग्रिहस्ट प्रिहस्ट भी त्यागी क्रम में व्यक्तियों द्वारा प्राप्त अंतिम परिनाम को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। 75, मेरे प्यारे महाराज युदिश्टिर, आप पांडव इस दुनिया में इतने भागिशाली हैं कि कई, कई महान संत, जो ब्रहमान के सभी ग्रहों को शुद्ध कर सकते हैं, सामान या अगंतुकों की तरह आपके घर आते हैं। इसके अलावा, भगवान क्रिश्ट आपके भाई की तरह आपके घर में आपके साथ गोपनिय रूप से रह रहे हैं। उन्हें भगवान के समझा जा सकता है। उन्हें भगवान जो अपने भगवान के अनुचर हैं और जिनकी पूजा मौन, भगती सेवा और भौतिक गतिविद्यों के निरोध द्वारा की जाती है, हम पर प्रसन हों। असी, नारद मुनी, क्रिश्न और महाराज युदिष्टिर द्वारा पूजे जा रहे थे, उन्हें विदा किया और चले गए। युदिष्टिर महाराज, यह सुनकर की क्रिश्न, उनके चचेरे भाई, भगवान के सर्वोच व्यक्तित्व हैं, आश्चर्य से भर गए। पाठ असी, इस ब्रमान के सभी ग्रहों पर, विबिन प्रकार के जीव, गतिमान और अचल, जिन में देवता, राक्षस और मनुश्य शामिल हैं, सभी महाराज दक्ष की बेटियों से उत्पन हुए थे। मैंने अब उनका और उनके विबिन राजवन्शों का वर्नन किया है।